Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is CS Payal Popli और मैं हूं आपकी Business Studies की टीचर, जानते ही होगे, ठीक है। बाकी मैं इंट्रोड्यूस कर दूं, इंट्रोड्यूस करने की ऐसी ज़रूरत तो नहीं है, एवरीबॉडी नोज that हमारे Magnet Brains पे हर एक सब्जेक्ट के लिए इंडिविजुअल फैकल्टी है, किसी किसी सब्जेक्ट के लिए तो दो दो फैकल्टीज है, बट अगर कॉमर्स की बात करूँ तो हम तीनों मिल के कॉमर्स पढ़ाते हैं, हमें अपने सब्जेक्ट्स की बिल्कुल अच्छे से जानकारी है। तो अगर आपको इन तीनों ही सब्जेक्ट में इकोनॉमिक्स, Business Studies और अकाउंट्स में कोई भी डाउट है तो आप Magnet Brains की वीडियोस देख सकते हैं। चलिए अब हम डिस्कस करते हैं कि इस पर्टिकुलर वीडियो में हम क्या करने वाले हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम class 12th के Chapter Staffing का कंप्लीट रिवीजन करने वाले हैं। One Shot Revision होता है ना कि पूरा चैप्टर एक ही गो में कंप्लीट कर दो, तो वो करने वाले हैं। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इस पूरे चैप्टर को मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूं। अगर आपने चैनल पे वीडियोस नहीं देखी हैं, जाके अभी देखिए। हर एक टॉपिक को एग्जाम्पल्स की मदद से इंटरेस्टिंग बनाते हुए मैंने सब कवर किया हुआ है। अब आप पूछेंगे मैम फिर ये वीडियो क्यों बन रही है, तो ये वीडियो आपके रिवीजन के लिए बन रही है। क्लासेस में भी तो ऐसे ही होता है नॉर्मल स्कूल्स में कि पहले आपको टीचर पूरा पूरा सब्जेक्ट पढ़ाती है और उसके बाद रिवीजन क्लासेस लगाती है, राइट। तो ये आपके रिवीजन लेक्चर्स हैं जिनको आप एक ही गो में देख सकते हो पूरे चैप्टर को समझने के लिए, बट डिटेल में समझना है जो कि ज़रूरी भी है तो आप वो वाली वीडियोस देखेंगे जो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। माइंड you, अगर आप सोच रहे हैं कि I am तो ओवर स्मार्ट, एक्स्ट्रा स्मार्ट हूं मैं, तो बस ये वीडियो देख के मेरा काम चल जाएगा, तो ऐसा नहीं है। बहुत सारी ऐसी कॉन्सेप्ट्स होती है, बहुत सारी ऐसी टर्म्स होती है जो नॉर्मल वीडियोस में कवर होती हैं लेकिन रिवीजन वाले वीडियोस में कवर नहीं होती, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आपको रिवाइज करवाना मेन हमारा गोल होता है, तो इसलिए उन वीडियोस को स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। पहले वो देखिएगा, फिर रिवीजन वाली वीडियो, और फिर मैं लास्ट मोमेंट पे पेपर से जस्ट पहले आपके लाऊंगी माइंड मैप्स, जिसमें मैं और क्रिस्प में आपको पूरा इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करूंगी, बट उसमें अभी टाइम है, पहले ये वाली वीडियोस फिनिश कर लीजिए। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं, अगर कोई भी डाउट होगा आपको तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। कमेंट्स कई बार मैं पर्सनली खुद भी चेक करती हूँ, सो आपके डाउट्स एंटरटेन हो जाएंगे। चलिए इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं हम इसी वर्ड Staffing से। Staffing का मतलब क्या होता है? हम सबको पता है मैनेजमेंट एक प्रोसेस है जिसमें बहुत सारे फंक्शंस आते हैं। मैनेजमेंट के फंक्शन स्टार्ट होते हैं प्लानिंग से, organising, staffing, directing, controlling. Planning और ऑर्गेनाइजिंग हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब हम आते हैं हमारे थर्ड वाले फंक्शन पे, that is Staffing. तो Staffing मैनेजमेंट का एक फंक्शन है, लेकिन इस फंक्शन में एग्जैक्टली होता क्या है, एक एग्जाम्पल लेती हूं मैं। <clears throat> इमेजिन कीजिए एक बहुत बड़ी मशीन है, ठीक है, एक बहुत बड़ी मशीन है, एक ऑर्गेनाइजेशन ने, एक कंपनी ने अपने लिए खरीदी है ताकि वो प्रोडक्शन कर सके। एक ऑर्गेनाइजेशन ने प्रोडक्शन के लिए अपने यहाँ पे एक बहुत बड़ी मशीनरी खरीदी है। पहला क्वेश्चन जो मैं आपसे पूछना चाहती हूं, क्या ये मशीनरी खुद ही चलने लगेगी? क्या ये मशीनरी आप खरीद के लाए हो, आपने ऑफिस में रख दी है, मतलब आपने फैक्ट्री में सेट कर दी है, क्या ये मशीनरी खुद ही चलने लग जाएगी? बताइए सोच के। बहुत ही नॉर्मल सा आंसर है, ऑब्वियसली नो। इसको चलाने के लिए कौन लगेगा? एक इंसान लगेगा। कौन लगेगा? एक इंसान लगेगा। इंसान उस मशीनरी को ऑन करके आएगा तब वो मशीनरी चालू होगी। माइट भी पूरा प्रोडक्शन उसी मशीनरी से हो जाए, माइट भी हर एक काम उसी मशीनरी से हो जाए और ह्यूमन इंटरवेंशन की जरूरत ना पड़े, लेकिन मशीन स्टार्ट करने के लिए तो ह्यूमन चाहिए रहेगा एंड सुपरविजन के लिए भी चाहिए रहता है। कितनी भी बड़ी कंपनी क्यों ना हो जाए, कितने से कितनी बड़ी कंपनी क्यों ना हो जाए, कितनी कैपिटल इंटेंसिव कंपनी क्यों ना हो जाए, लेकिन वहां पे भी लोगों की आवश्यकता होती है ताकि सुपरविजन हो सके। जब हम ऐसे सी शोज देखते हैं जिसमें फैक्ट्री मेड या how to make this, ऐसे शोज जो आते हैं उसमें पूरा पूरा वो फैक्ट्री का सीन दिखाते हैं, इतनी बड़ी बड़ी मशीनरी दिखाते हैं, लेकिन एट द सेम टाइम वहां पे खड़े हुए कुछ लोग भी दिखाते हैं जो देखते रहते हैं कि कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं हो रही है, कुछ गड़बड़ हो रही है तो उन्हें सॉर्ट करते हैं, सही प्रोडक्ट्स निकल रहे हैं, कोई एक दूसरे से मैच तो नहीं निकला हुआ, उसको निकाल के फिर साइड कर देते हैं। देखा होगा हमेशा ऐसे ही होता है। तो यहाँ पे ह्यूमन की रिक्वायरमेंट होती ही होती है, फर्स्ट थिंग। तो पहली चीज हमने जो कंक्लूड की है वो ये की है, किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की फंक्शनिंग के लिए ह्यूमन रिसोर्स लगता है। बाकी जितने भी रिसोर्सेज लगे हो, जब तक ह्यूमन रिसोर्स ना हो जो उन सारे रिसोर्सेज को इस्तेमाल करना जानता हो, कंपनी नहीं चल सकती। Now my second question is this कि चलिए बहुत बढ़िया, आपने मशीन लाई, आपने इंसान को रख लिया ऑपरेट करने के लिए, लेकिन आपने एक टेलर को रख लिया। आपका जो मैनेजर था ना जो पकड़ के लाया इसको, वो इतना, मतलब हम हम पंजाबी में बोलते हैं बोड़ा था, मतलब दिमाग नहीं था उसके पास, तो इतना बोड़ा था वह इंसान कि वो बोला कि टेलर भी तो मशीन चलाते हैं, मैं उठा लाया इनको, मतलब इनको ये भी मशीन चलानी आती होगी। अब आप सोच के बताइए मुझे, क्या टेलर ये वाली मशीन चला सकता है?
अगेन टेलिंग you, जो मैनेजर था जिसको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई थी कि एक इंसान आपको ढूंढ के लाना है जो इस मशीन को ऑपरेट करना जान सके या ऑपरेट कर सके, वो इंसान उठा लाया है एक टेलर को, क्योंकि उसने टेलर को मशीन पे काम करते हुए देखा और उसको लगा एक मशीन पे काम करना दूसरे मशीन पे काम करना बात तो सेम ही होती है, चलो इसी को ले चलते हैं। तो ऐसे करके वो ऑर्गेनाइजेशन उस टेलर को ले आया। अब आप मुझे बताइए, क्या ये टेलर जिसने फर्स्ट टाइम इतनी बड़ी मशीनरी देखी, पहले तो देखते ही उसकी आंखें ऐसे वो हो गई, चुंदिया गई कि यार ये क्या है, इतना बड़ा कुछ विशाल कुछ दिख रहा है। अब बताइए आप वो टेलर क्या मशीन को ऑपरेट कर पाएगा? आपको पता है भोपाल गैस ट्रेजेडी सुना ही होगा उसके बारे में, जहां पे गैस लीक हुआ था। क्या आपको जानकारी है वो किस चीज़ की वजह से हुआ था? वो इस चीज़ की वजह से हुआ था कि प्रॉपर कोई इंसान नहीं था जो मशीन को ऑपरेट कर सके। एक ऐसे ही कारीगर को उन्होंने बोल दिया, एक ऐसे ही लेबर वर्क वाले को बोल दिया कि बस मशीन को ऐसे खींचना वीचना ही तो करना है, मतलब हैंडल को इधर उधर ही तो करना है, और उसने वही चीज़ करी जिसके कारण पूरी ये ट्रेजेडी की शुरुआत हुई। सो, किसी भी नासिके इंसान को तुम ऐसा काम दे दोगे जो कि उसका है भी नहीं, जिसको उसने कभी किया भी नहीं है, तो क्या वो एफिशिएंटली वर्क कर पाएगा? Again the answer will be no. Tailor उस मशीन को चला ही नहीं पाएगा। सो, यहां से हमने सेकंड कंक्लूजन क्या किया कि सही इंसान ही सही काम को कर सकता है। अब अगर कंक्लूडिंग वे में मैं बोलूं फर्स्ट और सेकंड पॉइंट को ध्यान में रखते हुए, तो Staffing का मतलब है फर्स्ट ऑफ ऑल लोगों को ढूंढ के आना जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन में काम करके बाकी सारे रिसोर्सेज को यूटिलाइज करके कुछ प्रोडक्टिविटी डिलीवर करेंगे। सेकंड है कि आपको सही इंसान ही सही पोस्ट के लिए हायर करना है। तो hiring is one part and second part is right person should get the right task. So दोनों चीजें इंपॉर्टेंट हैं Staffing के लिए। तो यहाँ से I guess आपको सम, मतलब तो समझ आ ही गया होगा कि मैनेजमेंट में जो वर्ड होता है, ये जो फंक्शन होता है Staffing का, उसमें हम करते क्या हैं। उसमें हम लोगों की भर्ती करते हैं ऑर्गेनाइजेशन में एंड सही इंसान को सही जॉब, सही टास्क, सही काम देने का काम करते हैं। It's kind of an extended part of organising. Organising में हम क्या करते हैं, वर्क को डिवाइड करते हैं और एक एक इंसान को वो वर्क डिवाइड कर देते हैं। उस टाइम हम ध्यान रखते हैं ना कि भैया ये इंसान जो इस काम को ले रहा है वो ढंग से उसके करे, मतलब वो एक्सपर्ट हो वो काम करने के लिए, तभी हम उसको डिलीवर करेंगे एक, है ना। तो बस वही चीज़ है, उसी का ही एक्सटेंशन है हमारा Staffing. So it says Staffing consists of manpower planning, recruitment, selection, training, compensation, promotion and maintenance of managerial personnel. Managerial personnel को की प्लानिंग करना और Recruitment करना, सिलेक्शन करना, ट्रेनिंग करना, कॉम्पनसेशन करना, प्रमोशन करना और मेंटेनेंस करना, ये जितने भी वर्ड्स हैं जो शायद आपको अभी बहुत हैवी लग रहे हो वो आगे चल के हम पढ़ने वाले हैं, so don't worry.
Staffing involves finding the right person for the right job, having the right qualification, doing the right job at the right time. देख रहे हो कितने सारे राइट है, बस ये सारे के सारे राइट तुम्हें अपने पेपर में लिख के आना है। जब भी Staffing का कोई भी क्वेश्चन आएगा, Staffing का मतलब एक्सप्लेन करना होगा, ये लाइन एज इट इज चिपका देना, बहुत बढ़िया लाइन है। ये बोलते हैं राइट पर्सन मतलब सही इंसान, राइट जॉब कर रहा है, सही काम कर रहा है, जिसके पास सही क्वालिफिकेशंस है। सीए को पकड़ा दिया तुमने सीएस का काम, सीएस को पकड़ा दिया तुमने सीए का काम, क्या होगा? ब्लंडर होगा। Doing the right job at the right time, right job को कर रहा है राइट समय पे, तो इतने सारे राइट को इंक्लूड करके तुम्हारी डेफिनेशन बनेगी। एंड ये बेस्ट डेफिनेशन है जो मैं पिक कर सकती थी। इसके अलावा और भी बहुत सारे लोगों ने अलग अलग बातें बोली है Staffing के बारे में, but this is the one perfect definition for staffing. Then they say the right people can help you take your business to top, the wrong people can break your business. सही इंसान आपके बिजनेस को ऊपर ऊंचाइयों तक लेके जाएंगे और गलत लोग नीचे भी ले जाएंगे। टेलर को उठा के लाओगे मशीन चलाने के लिए तो वो क्या करेगा, कितना ही सोच पाएगा, बिजनेस को डुबाई देगा ना। बस वही चीज़ है, सही इंसान सही जगह आपको सही बुलंदियों पर ले जाता है और गलत इंसान आपको नीचाइयों पर भी लेके जा सकता है। इसलिए ये वाला फंक्शन मैनेजमेंट का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और बहुत ज़्यादा सोच समझ के भी करना पड़ता है। आप ऐसे ही किसी को उठा के कोई भी काम नहीं दे सकते हैं, ठीक है। तो Staffing का मतलब हमने यहाँ पे पढ़ लिया है। Now let's talk about the importance of staffing in an organisation. किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए Staffing फंक्शन परफॉर्म करना क्यों जरूरी होता है, यहाँ पे कुछ पॉइंट्स लिखे हुए हैं जिनको हाईलाइट किया हुआ है। पेपर में लिखने का आपका पैटर्न बिल्कुल सेम रहेगा, आपको ऐसे ही लिखना है कि पॉइंट्स लिखने हैं, उनको हाईलाइट करना है। अगर आपके पास ब्लैक पेन है तो ब्लैक पेन से लिख दीजिएगा, अगर ब्लैक पेन नहीं है तो ब्लू पेन से ही लिखते हुए उसको अंडरलाइन कर देना, थोड़ा सा हाईलाइटिंग इफेक्ट आ जाएगा। और साथ ही साथ आप चाहें तो इसका फ्लो चार्ट भी बना सकते हैं। चलिए एक एक करके सारे पॉइंट्स डिस्कस कर देते हैं, starting with finding competent personnel. देखिए फाइंडिंग कॉम्पिटेंट पर्सनल के लिए मैं एक एग्जांपल लेती हूँ। हम Magnet Brains में काम करते हैं तो Magnet Brains का एग्जांपल लेंगे। एंड अगर आप नहीं जानते, वैसे तो आप जानते होंगे प्रिंस सर को अपने, है ना, क्या पढ़ाते हैं, मैथ्स पढ़ाते हैं। तो मैं अपना और उनका एग्जाम्पल ले रही हूँ क्योंकि हम अगल बगल वाले स्टूडियोज में शूट करते हैं, तो let's take his example only. So maths के लिए Magnet Brains में किसको हायर किया हुआ है, प्रिंस सर को। और Business Studies के लिए यहाँ पे किसको हायर किया हुआ है, मुझे, that is Payal ma'am को। प्रिंस सर, सर की शक्ल ज़्यादा अच्छी बन गई है, it's okay, कोई बात नहीं। चलो ये हमेशा हंसते रहते हैं तो let's draw it this way. हमेशा खिलखिलाते रहते हैं, हमेशा, मतलब जब भी देख लो। और मैं ठीक है, मैं भी खुश ही रहती हूँ ज़्यादातर। तो अब ऐसा हुआ कि Magnet Brains ने जब हमें देखा तो उन्होंने बोला एक काम करो, प्रिंस सर को ना Business Studies में रखते हैं, थियरी सब्जेक्ट है, मज़ा आ जाएगा।
और मुझे वो मैथ्स पढ़ाने के लिए रख देते हैं। अब जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता मेरा मैथ्स के साथ एक्सपीरियंस कैसा रहा है तो मैं बता दूं बहुत ही बकवास रहा है। I never liked maths at all, कभी नहीं पसंद था मुझे। I am sorry if कोई ऐसा इंसान है जो मैथ्स प्रेमी है और ये वीडियो देख रहा है, उसे सुन के माइंड भी बुरा लग रहा होगा, but I can't help it, मुझे मैथ्स एक्चुअली कभी पसंद नहीं आया लाइफ में। और मुझे Magnet Brains ने मैथ्स पढ़ाने के लिए हायर कर लिया और प्रिंस सर को Business Studies पढ़ाने के लिए हायर कर लिया। सोच के देखो वैसे क्या होगा, इमेजिन करो थोड़ा सा, ब्लंडर ही होगा ना यार। ऑब्वियसली मैं मैथ्स जो मुझे खुद ही पसंद नहीं है वो पढ़ाने के लिए हायर की गई हूँ, तो मैं क्या करूंगी, मैं ब्लंडर्स करूंगी, मैं कुछ का कुछ पढ़ा दूंगी। नहीं वैसे ऐसा तो नहीं करूंगी, मतलब समझ तो आता था मुझे मैथ्स, बट स्टिल मतलब मूड नहीं होगा, मन नहीं होगा, तो उतना अच्छा डिलीवर भी नहीं करूंगी। तो इसीलिए ये बोलते हैं कि Staffing फंक्शन की इंपॉर्टेंस और ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि Staffing फंक्शन में हम इंश्योर करते हैं राइट इंसान राइट चीज़ के लिए हायर किया जाए एंड राइट इंसान राइट चीज़ के लिए हायर किया जाए। तो क्या समझे, फाइंडिंग कॉम्पिटेंट पर्सनल का मतलब है कि हर राइट टास्क के लिए राइट इंसान को ढूंढ के आना out of all the persons available, वही तो हमारा Staffing का काम है और हम वो कर भी पाते हैं, that's an importance. तो ये पॉइंट आप फीचर्स में भी लिख सकते हैं एज वेल एज इंपॉर्टेंस में भी लिख सकते हैं, हल्की फुल्की आपको एक्सप्लेनेशन थोड़ी सी डिफरेंट करनी पड़ेगी। चलिए सेकेंड हमारा पॉइंट था इम्प्रूव्स एफिशिएंसी। अब भाई देखो, फॉर से मैथ्स पढ़ाने के लिए और Business Studies पढ़ाने के लिए हम लोगों को दिन में पांच घंटे मिलते हैं कि पांच घंटे में आपको अपना लेक्चर डिलीवर करना है। अब Prince sir is pro in maths, I am pro in Business Studies. मैंने अपनी तारीफ की क्या? कोई बात नहीं, चलो चलता है इतना, है ना। तो I am pro in Business Studies. अब हम लोगों को यहाँ पे आके ज्यादा टाइम नहीं लगता लेक्चर डिलीवर करने में, बट अगर ये इंटरचेंज हो गया तो क्या होगा? तो प्रिंस सर यहाँ आएंगे, मुझसे दस कॉन्सेप्ट पूछेंगे, मैडम इसमें क्या होता है, मैडम इसमें क्या होता है, मैडम इसमें क्या होता है। मैं प्रिंस सर से पूछ रही हूँ कि सर मेरा आंसर मैच नहीं कर रहा, प्लीज थोड़ा बताओ ना कैसे करेंगे कैसे करेंगे। तो मैं प्रिपरेशन में इतना टाइम लग जाएगा। जिस टाइम में हमें डिलीवर करना था, we were we actually had to waste that time in preparation. तो क्या होगा, हमारी एफिशिएंसी ड्रॉप डाउन हो जाएगी, हमारी प्रोडक्टिविटी पाँच घंटे में माइट भी हम तीन घंटे का शूट कर सकते हैं, कुछ ज़्यादा बोल रहे बट स्टिल ठीक है, कोई बात नहीं। तो पाँच घंटे में माइट भी तीन घंटे का हम शूट कर सकते थे, लेकिन हमने सिर्फ एक ही घंटे का शूट किया क्योंकि हम उतने प्रोडक्टिव इस्तेमाल वो ही नहीं हो पाए। क्यों? क्योंकि हमें राइट टास्क नहीं मिला था राइट क्वालिफिकेशंस के अकॉर्डिंग। सो अगर आप सही इंसान को सही टास्क दे देते हो तो उसकी एफिशिएंसी भी कहीं ना कहीं इंप्रूव होती है, वो प्रो से प्रो प्रो होता है, हैं? फिर प्रो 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 होता है। अदरवाइज अगर आप गलत बंदे को हायर कर दोगे तो उसे तो प्रो बनने में ही पहले बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। थर्ड है growth and survival of organisation. आप मुझे बताइए, जब Magnet Brains शुरू हुआ था तो वो कहाँ था और आज की डेट में Magnet Brains कहाँ है? व्हाट, किसकी वजह से हुआ है? Thanks to whom?
The person जिसने हायर किया सही इंसान फॉर द सही सब्जेक्ट। मतलब यहाँ पे कहीं काइंड ऑफ हम बोल सकते हैं कि हर एक सब्जेक्ट के लिए जो फैकल्टी हायर की गई है वो बेस्ट है अपने काम में। अब वो बेस्ट है अपने काम में तभी तो वो इतनी ऑडियंस ला पाई है, तभी तो वो ऑडियंस को बाइंड कर पाई है, और बाइंड कर पाई है तभी तो Magnet Brains का नाम इतना ऊंचा हुआ। तो ग्रोथ समझ रहे हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन की कैसे डिपेंड करती है लोगों पे, कि सही इंसान अगर सही टास्क के लिए हायर कर लिया जाए तो वो इंसान इस तरह से प्रोड्यूस करेगा कि उसकी प्रोडक्टिविटी ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ में पार्टिसिपेट करेगी। माइट भी अभी आपको लग रहा हो कि मैं Magnet Brains की तारीफ पे तारीफ करे जा रही हूँ, लेकिन मैं आपको एक ऐसा एग्जाम्पल देने की कोशिश कर रही हूँ जिससे आप रिलेट कर पाए। Magnet Brains से जो जुड़े हुए बच्चे हैं उन्होंने उसकी सक्सेस स्टोरी देखी है अपने आंखों से, तो आप फील कर सकते हैं कि क्या हुआ हमारे साथ, राइट। तो वही चीज़ है कि अगर सही इंसान को आप सही टास्क दे दोगे तो उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, और प्रोडक्टिविटी बढ़ती है तो अल्टीमेटली उसका फायदा किसको पहुंचता है? ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन को पहुंचता है, क्योंकि वो ग्रो कर पाती है। Then है optimum utilization of human resources. भैया मेरी प्रोडक्टिविटी, मतलब मेरे पास पाँच घंटे थे, पाँच घंटे का मैं मतलब इतना एनर्जी लेके आती हूँ, ठीक है, प्रिंस सर भी पाँच घंटे की एनर्जी लेके आते हैं। अब पाँच घंटे की एनर्जी में हम अगर वही लेक्चर्स डिलीवर करें जो हमें पहले से आते हैं तो हम ज़्यादा प्रोड्यूस कर पाएंगे, राइट। हमारी जो टाइम की यूटिलाइजेशन होगी वो प्रॉपर होगी, हमारा जो प्रोडक्शन होगा वो मैक्सिमम होगा, टाइम वेस्टेज बहुत कम होगा। जैसे एक और एग्जाम्पल लूँ, अगर एक टेलर प्रो है तो वो कपड़े को इस्तेमाल करते वक्त इस तरह से करेगा कि बिल्कुल भी कपड़ा वेस्ट ना हो, करेगा कि नहीं करेगा? तो उसकी शक्तियों का सही सही इस्तेमाल होगा। और किसी भी इंसान की शक्तियों का सही इस्तेमाल करने का सिर्फ एक ही तरीका है, उसको सही काम दो। और जो हम Staffing में करते भी हैं कि हम सही इंसान को सही टास्क देते हैं सही टाइम पे करने के लिए। लास्ट है हमारा जॉब सेटिस्फैक्शन। ये बोलते हैं कि भैया देखो, अब मैं मैथ्स पढ़ा रही हूँ, दिन भर मैं क्रिप करती रहती हूँ कि यार अभी लेक्चर बनाना पड़ेगा, अरे यार नहीं हो रहा यार ये वो। अब ऐसी क्रिबिंग से क्या मैं सेटिस्फाइड दिख रही हूँ तुम्हें? नहीं दिख रही। बट वहीं पे अगर मुझे Business Studies का लेक्चर बनाने को मिले तो मैं बहुत एंथुजियास्टिक रहती हूँ। तो डिफरेंस कहाँ आता है? सेटिस्फैक्शन। भाई हमारी प्रोडक्टिविटी भी तो कहीं ना कहीं हमारे सेटिस्फैक्शन के बेसिस पे इन्फ्लुएंस होती है। अगर हम खुश ही नहीं हैं वो काम करने में जो हम कर रहे हैं, क्या हम सेटिस्फाइड हो पाएंगे? नहीं हो पाएंगे। सेटिस्फाइड नहीं हो पाएंगे तो क्या हम उतना अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे जितना हम कर सकते हैं? नहीं कर पाएंगे। मुझे मैथ्स के लेक्चर बनाने के लिए बोलोगे तो मैं तो भाई रोते गाते बनाऊंगी, और प्रिंस सर को अगर तुम Business Studies दे दोगे तो उनकी सारी शायरियाँ उड़ जाएंगी, है ना। तो वही चीज़ है कि सही इंसान को सही टाइम सही टास्क दो ताकि वो अच्छे से परफॉर्म कर पाए, जिससे ऑर्गेनाइजेशन का भी भला हो, जिससे उसकी खुद की एफिशिएंसी भी अच्छी रहे और जिससे ऑर्गेनाइजेशन के रिसोर्सेज का वेस्टेज भी ना हो और सही इंसान सही पोस्ट पे भी बैठा हो। और ये सारी चीज़ें इंश्योर करती है हमारी Staffing. आया समझ? अगर और ज़्यादा डिटेल में समझना है तो इन सारे मतलब सारे पॉइंट्स को एक एक करके हर किसी में एग्जाम्पल्स ऐड करके मैंने बनाई हुई है वीडियो, आप वो भी देख सकते हैं। अगेन I I am repeating कि मैं ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ रिविजन पर्पज से बना रही हूँ, इसलिए थोड़ा सा हल्के में मतलब ऊपर ऊपर से उड़ा रही हूँ, ठीक है। But I am covering everything, meaning समझ में आना चाहिए आपको। अगर वो नहीं आ रहा तो let me know in the comment section. चलिए नेक्स्ट हमारा कॉन्सेप्ट है HRM, human resource management versus staffing. दोनों में क्या डिफरेंस होता है, तो इनका डिफरेंस डिस्कस करने से पहले आप देखिए ये हमारा डायग्राम। ओके, तो जैसे कि आप ये डायग्राम देख सकते हैं, इसमें एक येलो पोर्शन है जिसमें HRM लिखा हुआ है और एक वाइट पोर्शन है जिसमें Staffing लिखा हुआ है, और Staffing वाला जो पोर्शन है वो येलो वाले के बीच में है। क्या समझे इससे? मतलब HRM एक बहुत बड़ी कॉन्सेप्ट है और उसके बीच में कहीं पे Staffing उसकी एक छोटी सी कॉन्सेप्ट है। तो यहां से हमें स्कोप पता चलता है। HRM का स्कोप वाइडर है और हमारे Staffing का स्कोप क्या है, नैरोअर है। HRM एक बहुत बड़ी चीज है जिसमें Staffing जैसी एक छोटी सी चीज की जाती है, that is included in HRM। तो देख रहे हो वेटेज समझ रहे हो, HRM हमेशा हैवी रहेगा और Staffing हमेशा लाइट रहेगा। रीजन बीइंग वो छोटा है और HRM वाली कॉन्सेप्ट बड़ी है। ना ये HRM वाली कॉन्सेप्ट है ही क्या, वही डिस्कस कर लेते हैं हम। हम लेते हैं इसके लिए एक एग्जाम्पल। एग्जाम्पल क्या है, एक्सप्लेनेशन ही देख लो। देखो पहले के जमाने में क्या होता था, छोटी छोटी ऑर्गेनाइजेशन होती थी, कभी महीने में साल में एक वैकेंसी निकलती थी, उसको बहुत ही इजीली मैनेजर हैंडल कर लेता था कि मैं देख लूंगा ये वैकेंसी कैसे फिल करनी है, या फिर किसी को कॉम्पनसेशन का देना है, प्रमोशन देना है, तो वो आराम से एक जना हैंडल कर लेता था, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशंस उतनी बड़ी हुआ नहीं करती थी। बट आहिस्ता आहिस्ता जब ऑर्गेनाइजेशंस बड़ी होने लगी, अब मैंने ये वाली ऑर्गेनाइजेशन ना बड़ी बना दी है, थोड़ा सा छोटा बनाती हूँ तभी मुझे दूसरे के लिए स्पेस मिलेगा। ऑर्गेनाइजेशन छोटी है, ठीक है, बट आहिस्ता आहिस्ता ऑर्गेनाइजेशंस बड़ी होने लगी, ज्यादा लोगों की रिक्वायरमेंट होने लगी।
ज्यादा काम एग्जिस्टेंस में आने लगे, ज्यादा लोगों का प्रमोशन देखना है, तो एक नन्ही सी जान क्या ही कर लेगी अकेले अकेले। समझ रहे हो कि पहले के जमाने में तो छोटी मोटी ऑर्गेनाइजेशन होती थी, कभी एक वैकेंसी निकलती थी, एम्प्लॉयमेंट का तो इतना कोई वो ही नहीं हुआ करता था, and as a result of it एक ही बंदा वो सारे तामझाम देख लेता था। लेकिन उसके बाद जब ऑर्गेनाइजेशन की ग्रोथ होने लगी, ऑर्गेनाइजेशन के साइजेस बढ़ने लगे, ऑर्गेनाइजेशन में ज़्यादा ह्यूमन रिसोर्स की मांग उठने लगी, तो एक इकलौते इंसान का सारे काम को मैनेज करना, देखना, जैसे कि हमने Staffing में भी देखा बहुत सारे काम होते हैं, राइट, तो सारे काम को देखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता था। तो डिसाइड हुआ कि क्यों ना ऑर्गेनाइजेशन में हम एक अलग से स्पेसिफिक डिपार्टमेंट बना दें, एक ऐसा डिपार्टमेंट जो सिर्फ और सिर्फ यही सब काम करेगा, ह्यूमन रिसोर्स की मैनेजमेंट का, ह्यूमंस को कैसे खुश रखना है, सेटिस्फाइड रखना है, कैसे हायर करना है, प्लेसमेंट कैसे होगी, सिलेक्शन कैसे होगा, सारी चीज़ें। सो एक अलग से डिपार्टमेंट बन गया, जैसे फाइनेंस डिपार्टमेंट होता है, मार्केटिंग डिपार्टमेंट होता है, ये डिपार्टमेंट होता है, वो डिपार्टमेंट होता है, वैसे ही एक डिपार्टमेंट बना दिया गया, जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसे हम बोलते हैं एच आर एम। सो इसको अगर मैं रिमूव करूँ तो दे से कि ऑर्गेनाइजेशन में अब एक अलग से हिस्सा बन गया है जो सिर्फ और सिर्फ ह्यूमन रिसोर्स के बारे में सोचता है, उनकी मैनेजमेंट के बारे में सोचता है, और इसी हिस्से को हम बोल देते हैं H R M, human resource management department. ये एक अलग से डिपार्टमेंट है और ये डिपार्टमेंट और बहुत सारे काम करने के अलावा और बहुत सारे काम करने के अलावा ये डिपार्टमेंट करता है Staffing, और बहुत सारे काम करने के अलावा ये डिपार्टमेंट करता है Staffing. ठीक है, so H R M is basically a department which sees बहुत सारी चीज़ें, कौन कौन सी चीज़ें हैं वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, और उसके साथ साथ Staffing भी उसका काइंड ऑफ एक पार्ट हो जाता है। और अगेन स्कोप समझिए, स्कोप एच आर एम का बहुत ज़्यादा है इन कंपैरिजन टू Staffing, क्योंकि एक अलग से डिपार्टमेंट होना और मैनेजमेंट का सिर्फ एक फंक्शन होना दोनों अलग चीज़ें हैं, मतलब दोनों का स्कोप ऑब्वियसली वैरी करता है। अब यहाँ पे आप थोड़ा सा भी कंफ्यूज मत होना, मैंने दो चीज़ें बोली हैं। मैंने बोला कि Staffing अपने आप में एक फंक्शन भी है मैनेजमेंट का, जैसे बाकी सारे फंक्शन है planning, organising, directing, staffing, and at the same time एक अलग से डिपार्टमेंट भी है जो Staffing के अलावा और भी बहुत सारी चीज़ों पे फोकस करता है, लेकिन Staffing भी उसका एक पार्ट है, उस, उसे हम बोलते हैं एच आर एम। तो इसके दो स्कोप हो जाते हैं, दो तरीके हो जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन में एग्जिस्ट करने के। और Staffing एक ऐसी चीज़ है जो कंटिन्यूसली चलती रहती है, हमेशा कभी ना कभी आपको you know अलग-अलग लोगों की ज़रूरत पड़ती रहेगी, टर्नओवर होगा, पुराने वाले बाहर जाएंगे, नए वाले आएंगे, प्रमोशन करना होगा, तो ये सारी चीज़ों में Staffing की रिक्वायरमेंट रहती है। So it's a continuous process. ये एक फीचर है जो कहीं और मेंशन नहीं था तो मैंने बीच में इन्वॉल्व कर दिया।
अब हम एचआरएम के बारे में थोड़ा सा और डिटेल में पढ़ लेते हैं। They say concerned with development and management of human resource in an organisation. ये डिपार्टमेंट एचआरएम वाला क्या क्या काम करता है, ये ह्यूमन रिसोर्स से रिलेटेड सारे काम करता है। उनकी डेवलपमेंट के बारे में सोचेगा, उनकी मैनेजमेंट के बारे में सोचेगा, वो कैसे खुश रहते हैं, सेटिस्फाइड है कि नहीं है, उनकी सेटिस्फैक्शन के लिए क्या किया जा सकता है, क्या नहीं किया जा सकता, ये सारे मुद्दे इनके खुद के होते हैं जिन पे ये डिसीजन लेते हैं। Human resource management is a broad concept, बहुत बड़ी कॉन्सेप्ट है Staffing के कंपैरिजन में तो बहुत ज्यादा बड़ी है। अब इसमें एक्टिविटीज क्या-क्या होती हैं उन पे बात करते हैं। ये बोलते हैं सर्चिंग फॉर क्वालिफाइड पर्सन, मतलब सही टास्क के लिए सही क्वालिफिकेशन वाला बंदा ढूंढ के लाना, ये इनका काम होता है। सेकेंड है analysing and collecting information about the jobs for preparing job descriptions. कोई भी काम में क्या-क्या इंक्लूड होगा, जैसे हमारे यहाँ पे क्या होता है, जब भी कोई टीचर की हायरिंग होती है तो पहले देखा जाता है Business Studies का टीचर, अच्छा Business Studies का टीचर क्या-क्या करेगा, ये ये बताएगा, ये ये बताना होगा, ये ये उसके वो होगी, फिर उसके बेसिस पे भी डिसाइड कि ये बंदा सही है कि नहीं है। तो एक जॉब में क्या-क्या काम होते हैं, जॉब डिस्क्रिप्शन जो होता है उसका वो प्रिपेयर करना, कैसे प्रिपेयर करते हैं, अलग-अलग जॉब्स को एनालाइज करके उसके बारे में डेटा कलेक्ट करके। Developing compensation and incentive plans, किसी भी पर्टिकुलर जॉब के लिए, किसी भी पर्टिकुलर पोस्ट के लिए कितना कॉम्पेंसेशन रखना चाहिए। कॉम्पेंसेशन बोले तो रेम्यूनरेशन, सैलरी, वेजेस, व्हाटएवर। मतलब अगर यह बोल रहे हैं कि इलेवन ट्वेल्थ कॉमर्स के लिए Business Studies का टीचर रखना है तो उसको कितनी पेमेंट मिलनी चाहिए, ये डिसाइड करना, ये प्लान करना भी इसी डिपार्टमेंट का काम होता है। Then this है training and development of employees. ये एक बार एम्प्लॉयज को हायर करके बात खत्म नहीं करते, ये उनकी ट्रेनिंग पे भी काम करते हैं, उनकी डेवलपमेंट पे भी काम करते हैं। फर्ज से कोई आउटडेटेड हो रहा है, नई टेक्नोलॉजी आ गई तो उसको नया सिखाना, कोई ऐसा इंसान है जिसने बाकी सारी चीज़ें सीखी हुई हैं, एक आधी फुल हल्की फुल्की चीज़ों से नहीं आती तो वो हल्की फुल्की चीज़ों से सिखाना, ये सारा का सारा एचआरएम डिपार्टमेंट का पार्ट होता है। Maintaining labour relation and union management relation, labour के साथ रिलेशनशिप, ह्यूमन मैनेजर्स के साथ रिलेशनशिप, मतलब सबके बीच में एक लिंक बनना कि ताकि कोई भी ऐसी मिसकम्युनिकेशन ना हो जिसकी वजह से लड़ाई हो, प्रोटेस्ट हो, कुछ भी ऐसा हो, तो लिंक का काम भी एचआरएम ही करता है। हैंडलिंग ग्रीवियंसेस एंड कंप्लेंट्स, जो, जो भी लोगों को कोई भी कंप्लेंट है, जो भी एम्प्लॉय को कोई भी कंप्लेंट है, कोई भी ग्रीवियंस है, उनके सारे ग्रीवियंस सुनता है, रिड्रेसल के बारे में सोचता है, उनकी कंप्लेंट्स को एंटरटेन करता है। अगेन कौन? HRM. Providing for social security and welfare of employees. ये सिर्फ एम्प्लॉयज़ को कॉम्पनसेशन के बारे में, मतलब कॉम्पनसेशन देने के बारे में नहीं सोचता कि भैया उनको सही मतलब सैलरी क्या पे करें, बल्कि उनके सोशल वेलफेयर के बारे में भी सोचता है। तो ये वे बियॉन्ड सोचता है Staffing के, ठीक है। इसमें और बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। मैंने आपको बोला ना, यहाँ पे ये ह्यूमंस को सेटिस्फाई करने के बारे में सोचते हैं, और ह्यूमन सेटिस्फाई कब होंगे? जब वो सिक्योर्ड फील करेंगे in all the ways.
Then last है defending the company in lawsuits and avoiding legal complications. Lawsuits में कंपनी को डिफेंड करना, ऑब्वियसली कौन से मैटर, ह्यूमन रिसोर्स से रिलेटेड मैटर्स। ये नहीं कि कोई भी मैटर उठ के ये हम-, हमारे वो बन के जा रहे हैं, what we call it, lawyer बन के जा रहे हैं, no that's not the case. Human resource से रिलेटेड जो भी केसेस होते हैं वो सारे एंटरटेन करते हैं, बिकॉज पूरी जानकारी इन्हीं के पास होती है। सो ये इनकी कुछ एक्टिविटीज़ हैं, किसकी, एच आर एम की। चलिए अब हम पढ़ते हैं हमारे Staffing प्रोसेस के बारे में। एच आर एम के बारे में हमने ऑलरेडी जान लिया है कि क्या होता है, Staffing से इसका रिलेशनशिप क्या होता है, उसकी कॉन्सेप्ट वाइडर है, उसकी कॉन्सेप्ट क्या है, नैरोअर है। विद that अगर आपको स्पेसिफिकली डिफरेंसेस देखने हैं एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से कि भैया एग्जाम में हमारे पास बहुत सारे पॉइंट्स होने चाहिए, तो उसके लिए एक इंडिविजुअल वीडियो बनी हुई है, प्लीज़ आप वो देख सकते हैं। यहाँ पे जितना एक्सप्लेनेशन रिवीजन के लिए रिक्वायर्ड था मैंने आपको दे दिया है। चलिए ये सारी चीज़ें ऐसे ही हैं, मेन आ जाते हैं हम इस डायग्राम पे। ये है पूरी Staffing प्रोसेस, मतलब ये पूरा सर्कल Staffing प्रोसेस के हर एक स्टेप से मिलके बना है, जिसकी शुरुआत होती है एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट से, फिर recruitment, selection, placement and orientation, training and development, performance appraisal, promotion and career planning, compensation. ठीक है, तो ये सारे स्टेप्स के बारे में वन बाय वन हम पढ़ेंगे। बिल्कुल हल्के में अगर मैं किसी मतलब इसको पूरा बताऊं तो देखिए, सबसे पहले तो हम ये देखेंगे ना कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में क्या वैकेंसी है, क्या हमारे को अलग से लोगों की आवश्यकता है, तो उसमें हम करेंगे एस्टिमेटिंग मैन पावर रिक्वायरमेंट, मतलब हम ऑलरेडी अपने यहाँ पे कितने लोग काम कर रहे हैं, काम कितना है, उन सब बेसिस पे डिसाइड करेंगे whether we need more man power और नॉट। तो मैन पावर की रिक्वायरमेंट पूरी एस्टिमेट होगी हमारे फर्स्ट स्टेप में। फिर हमने कंक्लूड किया कि हाँ यार अपन को ना तीन लोग और लगेंगे अगर हमें अच्छे से वर्क करना है तो। तो तीन लोग हमने डिसाइड कर लिए। अब चलाएंगे हम इनकी Recruitment प्रोसेस। बोले तो लोगों को बताना कि भैया हमारे यहाँ पे वैकेंसी निकली है, आप आइए अप्लाई कीजिए, अलग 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 तरीकों से। ठीक है, तो Recruitment में लोग बाग आएंगे हमारे पास, हमारे यहाँ पे you know जो भी प्रोसेस होगी उन सबको पूरा करेंगे। फिर फाइनली उन लोगों में से हम कोई इंसान तीन जो हमारे को चाहिए वो सेलेक्ट करेंगे। अच्छा, जितना इजीली मैं बोल रही हूँ ना कि मैन पावर रिक्वायरमेंट तय करेंगे, उसके बाद Recruitment प्रोसेस कर लेंगे, फिर सिलेक्शन कर लेंगे, इतना इजी होता नहीं है। Recruitment अपने आप में एक बहुत बड़ा स्टेप है और इसके बारे में भी डिटेल में हम पढ़ने वाले हैं। सिलेक्शन अपने आप में एक पूरा प्रोसेस है, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो इतने हल्के में नहीं होता कि लोग आए, आपने देखा, आपने पसंद किया और उसके बाद रख लिया, नहीं।
बहुत सारी चीज़ें लगती हैं, बट एस्टिमेट कर लेना कितने लोग चाहिए, उसके बाद ऑफर देना, उन्हें तरीका बताना कैसे अप्लाई करना है, आएंगे वो आपके यहाँ पे, आप उनका टेस्ट वेस्ट लोगे, उनमें से सेलेक्ट करोगे आप लोगों को, और उसके बाद जो सिलेक्टेड लोग हैं उनको आप कंफर्टेबल करोगे अपने ऑर्गेनाइजेशन के अकॉर्डिंग। मैंने तीन लोगों को हायर कर लिया, अब मैंने बोला कल से आ जाना, वो कल आए, मैं खुद छुट्टी पे थी, कोई इंसान उन्हें जानता ही नहीं है, कोई इंसान उन्हें एंटरटेन ही नहीं कर रहा, वो बेचारे पूरा दिन यूं से यूं घूम रहे हैं, कैसा लगेगा? तो मेरा फर्ज बनता है ना कि जब मैं तीन नए लोग को हायर कर रही हूँ तो मैं उन्हें लाऊं और सबसे इंट्रोड्यूस करूँ कि देखिए ये तीन लोग हमारे यहाँ पे आए हैं नए, ये ये काम करेंगे, ये ये काम करेंगे, सारे कोलीग से उनको मिलवाऊंगे कि भैया तुम्हारे साथ और एडिशन हो रहा है, मिलो इनसे। जैसे स्कूल में होता है, नया स्टूडेंट आता है तो टीचर कैसे करती है, hey you are new come here, और उसके बाद पूछती है कि कहाँ से आए हो, कैसे हो, सब फ्रेंड्स को हेलो बोलो, ये करो वो करो, थोड़ी बहुत दोस्ती करा देती हैं, तुम उसके साथ जाके बैठ जाओ, इसकी हेल्प कर देना, नोट्स दे देना, ये कर देना, वो कर देना। ये क्या है, उसको थोड़ा सा कंफर्टेबल बनाना एक नए एनवायरनमेंट के लिए। तो वो प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन, मतलब दूसरों के साथ उसको थोड़ा सा इंट्रोड्यूस कर देना, ओरिएंटेशन का पार्ट होता है, और उसको कंफर्टेबल करना किसी जॉब पे, वो उसका प्लेसमेंट कहलाया जाता है। उसके बाद अगर मान लो तुम्हें लगता है कि कहीं कहीं वो थोड़ा बहुत ऑफ द ट्रैक है, या फिर कहीं कहीं तुम्हें लग रहा है कि उसको थोड़े से you know finishing touch की ज़रूरत है, या फिर पुराने वाले थोड़े से आउटडेटेड हो गए हैं, उनको थोड़ा सा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से अपग्रेड करना है, तो उस सिनेरियो में हम उनकी ट्रेनिंग और डेवलपमेंट पे फोकस करते हैं। इसमें सेमिनार्स रखे जाते हैं और भी बहुत सारे तरीके हैं जिनसे हम लोगों को थोड़ा सा you know नई चीज़ों के बारे में बताते हैं, थोड़ा सा उन्हें ट्रेन करते हैं ताकि वो और बेटर वे में परफॉर्म कर सके। ये ना सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन के लिए अच्छा होता है बल्कि उन लोगों के लिए भी अच्छा होता है। कैसे भाई, मैंने किसी ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किया, फर्स्ट से मैंने Magnet Brains ही ज्वाइन किया बीएसटी टीचर बन के। अभी तक मुझे सिर्फ बोर्ड पे पढ़ाने की आदत थी, इन्होंने मुझे सिखाया नहीं यार ये स्मार्ट बोर्ड भी होता है, इस पे ऐसे करते हैं वैसे करते हैं। अब देखो इनका तो भला हो गया कि स्मार्ट बोर्ड पे ज़्यादा बढ़िया वीडियो बनती है, and at the same time मेरा भी तो भला हुआ, मुझे स्मार्ट बोर्ड ऑपरेट करना आ गया, हुआ ना। तो यहाँ पे डुअल वे में क्या होगी, डेवलपमेंट होगी, ऑर्गेनाइजेशन की भी होगी, लोगों की भी होगी। एंड उसके बाद परफॉर्मेंस अप्रेजल, हम देखते हैं कि भैया इंसान किस तरह से परफॉर्म कर रहा है, क्या उसकी परफॉर्मेंस अप टू मार्क है कि नहीं है। जैसे यहाँ पे क्या होता है, हमेशा एनालिसिस होते हैं कि भैया कौन सा टीचर कैसे परफॉर्म कर रहा है, कहीं कोई टीचर का परफॉर्मेंस डाउन तो नहीं जा रहा, अगर जा रहा है तो थोड़ा सा उसको पुश देना, थोड़ा सा उसे बताना कि हाँ फीडबैक दे के करेक्ट करना कि ये ये चीज़ों में थोड़ा थोड़ा करेक्शन कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है, परफॉर्मेंस सही रहता है। तो एनालिसिस ज़रूरी है किसी भी इंसान के ऑर्गेनाइजेशन में जो काम करें उनके परफॉर्मेंस को बेहतरीन बनाने के लिए।
परफॉर्मेंस अप्रेजल हो गया, प्रमोशन देना उन्हें, हाँ इतने साल हो गए तुम अब लायक हो गए, अब तुम्हें थोड़ी और बड़ी पोस्ट पे जाना चाहिए, तो उसको प्रमोट करना, करियर प्लानिंग कराना, मतलब उसकी you know उसकी लाइफ में उसके करियर में एक पुश देना उसको काइंड ऑफ होता है। फिर उसके बाद कॉम्पेंसेशन। कॉम्पेंसेशन बोले तो यहाँ पे कोई आपको वो नहीं दे रहा कि डिस्प्यूट हो रहा है तो कॉम्पेंसेशन मिल रहा है, नहीं, जो आपने काम किया है उसके बदले में you are getting reward, rewarded. ये कॉम्पेंसेशन आपका रेम्यूनरेशन हो सकता है, इंसेंटिव्स हो सकता है, वेजेस हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। सो, पूरा साइकिल समझ में आया कि सबसे पहले तो हम देखते हैं हमारे ऑर्गेनाइजेशन में कितने लोगों की आवश्यकता है, फिर उसके बाद हम लोगों को इनवाइट करते हैं कि आइए, फिर जो इनवाइटेड होते हैं उनमें से हम मतलब टेस्ट करके एनालाइज करके सेलेक्ट करते हैं, फिर हम उन्हें बाकी लोगों से क्या करते हैं, इंट्रोड्यूस करते हैं, उनको थोड़ा सा कंफर्टेबल बनाते हैं, उसके बाद हम उन्हें ट्रेन करते हैं, उनकी डेवलपमेंट करवाते हैं, उसके बाद हम उनके परफॉर्मेंस पे नज़र रखते हैं, सुपरविजन रखते हैं, एनालाइज करते हैं, उसके बाद हम उनका प्रमोशन करते हैं जब हमें लगता है कि हाँ ये भैया बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है और बहुत साल हो गए उसको ये काम करते करते। और कॉम्पेंसेशन मतलब उसको सही रिवॉर्ड देना उसके काम के बदले में, ताकि वो हमेशा मोटिवेटेड रहे। अगर मुझे बढ़िया काम करने के थोड़े से पैसे मिल रहे होंगे तो मैं नहीं करूँगी वो काम, कोई भी नहीं करेगा, राइट। तो कॉम्पेंसेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भैया सही इंसान को सही पैसे मिलने चाहिए ताकि वो सही काम कर सके, क्योंकि अगर इंसान की क्षमता है फिर भी तुम उसे कम पैसे दे के उसकी पूरी क्षमता को यूटिलाइज ही नहीं कर पा रहे तो क्या ही कर लोगे तुम, है ना। तो Staffing प्रोसेस ऐसे होती है। मैं अब एक एक करके इनके अंदर जो इंडिविजुअल स्टेप्स हैं उनसे आपको इंट्रोड्यूस करा देती हूँ। First we'll start with estimation of required personnel और मैन पावर। ये प्रोसेस का फर्स्ट पार्ट है, इसमें ये बोलते हैं, ओके, सो इसमें हम देखते हैं the number of persons and kind of persons. अच्छा हाँ, यहाँ पे ना दो मेन बात है, ध्यान दीजिएगा। और जितना भी मैं बता रही हूँ, देखिए आप नॉर्मल वीडियोस को जितना सीरियसली लेते हैं ना, उससे कहीं ज़्यादा सीरियसली आप रिवीजन वीडियोस को लिया कीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैं आपको मेन मेन कीवर्ड्स पे फोकस करके बताती हूँ कि ये तो भैया ऐसी चीज़ है जिसको आप स्किप कर ही नहीं सकते। नॉर्मल वीडियोस में तो मैं आपको सब बताती हूँ, ये भी लिखो, ये भी लिखो, ये भी लिखो, लेकिन जब रिवीजन करा रही होती हूँ तो मैं उतना ही कंटेंट लेती हूँ जितना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपके आंसर में होना। तो यहाँ पे मैं जो भी लाइन बोलती हूँ, जो भी कीवर्ड बोलती हूँ, उसको थोड़ा सा सीरियसली ले लिया करो। यहाँ मैंने बोला the number of persons and the kind of persons, दो चीजें, कितने लोग लगेंगे और किस तरह के लगेंगे, दोनों आपको एस्टिमेट करने पड़ते हैं। इसके लिए हम दो स्टेप्स करते हैं, जिसमें फर्स्ट स्टेप है वर्क लोड एनालिसिस और सेकेंड स्टेप है वर्क फोर्स एनालिसिस। दोनों सुनने में थोड़े से सिमिलर लगते हैं लेकिन काम इन दोनों में डिफरेंट होता है।
वर्कलोड में हम देखते हैं कि हमारे पास कौन-कौन से तरह का काम है, किस-किस काम के लिए हमें लोगों की आवश्यकता है। तो बेसिकली असेसमेंट करते हैं हम कि भैया कौन-कौन सी पोस्ट हमारी, कौन-कौन सी जॉब्स हमारी वेकेंट हैं अभी फिलहाल के लिए, ठीक है, और उसमें किस नेचर का काम लगेगा। तो यहाँ पे वर्क पे ज़्यादा फोकस किया जाता है, टाइप ऑफ वर्क पे ज़्यादा फोकस किया जाता है। वेयर एज वर्क फोर्स में हम ये देखते हैं कि भैया ऑलरेडी कितने लोग हमारे यहाँ पे काम कर रहे हैं, मतलब और मतलब यहाँ पे पर्सन्स पे फोकस किया जाएगा कि वर्क फोर्स कितनी है। वर्कलोड में काम पे फोकस रहेगा, टाइप ऑफ काम पे फोकस रहेगा, वर्कफोर्स में हम लोगों पे फोकस करेंगे। तो दोनों चीजें एनालाइज करने के बाद हमें एटलीस्ट ये पता चल जाएगा कि क्या हमारे यहाँ पे रिक्वायर्ड नंबर ऑफ स्टाफ है भी कि नहीं है, ओवर Staffing की दिक्कत तो नहीं है, अंडर Staffing की दिक्कत तो नहीं है, प्रॉपरली स्टाफ्ड है कि नहीं है। So this says reveals whether an organisation understaffed, overstaffed, optimally staffed. अब तीनों ही सिनेरियो में आप क्या करेंगे, जब भैया आपके यहाँ पे ओवर Staffing है तो आप क्या करते हैं, आप ले आउट करते हैं, निकालते हैं लोगों को। आपने सुना होगा जब भी कैश क्रंच वगैरह कुछ भी होता है तो ऑर्गेनाइजेशन फट से लोगों को लात मार के बाहर निकालती है कि चलो चलो निकलो निकलो, ले ऑफ कर रहे हैं हम तुम्हें। क्या होता है ये? ये होता है कि भैया अभी हमें क्योंकि बहुत कम कैश में एडजस्ट करना है तो हम मेन मेन लोगों को ही रखेंगे, you people are extra kind of. वैसे वो एक अलग ही कॉन्सेप्ट होगी ले ऑफ वाली। बस मैं आपको ये बता दूं कि अगर मान लीजिए आपके ऑर्गेनाइजेशन में रिक्वायर्ड नंबर से ज़्यादा लोग अगर काम कर रहे हैं, then in that scenario आप जो एक्स्ट्रा लोग हैं उनको बाहर निकाल देते हैं। और अंडर स्टाफ्ड हैं तो ऑब्वियसली आप क्या करेंगे, जितने भी अंडर Staffing है मतलब जितने भी लोग कम हैं उनको आप हायर करके लाएंगे। तो अंडर स्टाफ में हायरिंग होती है, ओवर स्टाफ में बाहर निकाला जाता है। ऑप्टिमली स्टाफ्ड है तो, तो कुछ करने की जरूरत ही नहीं, आपका कोई काम ही नहीं बनता है फिर तो। Two steps analysis helps in determining whether there is an overstaffing or understaffing in the organization. Based on this, the staffing process is carried out. Overstaffing, understaffing और optimally staffed है कि नहीं है ये चेक करने के बाद हम staffing process को आगे लेके जाते हैं। For example, in a situation of understaffing, additional personnel will be required. जो मैंने अभी आपको बताया, बस सेम चीज़ ही रिपीट कर रहे हैं ये। अच्छा, मैं ना थोड़ा सा साइड हो रही हूँ so that you people can take screenshot of this. ये मुझे बहुत अच्छा लगा नोट्स, नोट्स पर्सपेक्टिव से कि बहुत प्रॉपरली लिखा हुआ है, देख लीजिए आप एक बार, ठीक है। चलिए अब हम आ जाते हैं हमारे सेकेंड स्टेप पे, that is Recruitment. ये बोलते हैं, यहाँ पे भी मैंने ऑलरेडी अंडरलाइन किया हुआ है, फोकस रखिएगा इन वर्ड्स पे। Refers to searching for prospective candidates and convincing them to apply for the job vacancies. सबसे पहले तो सही इंसान पे निगाहें बिठाना, उसके बाद उसको यहाँ पे आने के लिए बोलना, मतलब सही इंसान पे निशाना लगाना, आइडेंटिफाई करना उसको कि भैया मेरे को मेरे पोस्ट के लिए यही इंसान लगेगा, उसके बाद उसको ऐसे ऑप्शन देना कि वो उसका दिल ललचाए और वो रह ही ना पाए आपके ऑर्गेनाइजेशन में आए बिना। तो कन्विंस करना एज वेल एज आइडेंटिफाई करना दोनों ही Recruitment में होता है। It says for the recruitment process internal sources और एक्सटर्नल सोर्सेज। Recruitment के लिए दो सोर्सेज होते हैं, इंटरनल एक्सटर्नल। इंटरनल बोले तो हमारे ऑर्गेनाइजेशन में ही कोई ऐसा इंसान था छुपा रुस्तम जो वो काम कर सकता था, तो उसको स्पॉट करना। जैसे मैं आपको बोलूँ, अब मैं आपको यहाँ पे किसका एग्जाम्पल दूँ, okay so okay so <laughs> Magnet Brains को थोड़ी सी मैं अपनी तारीफ कर रही हूँ, एडजस्ट कर लेना, ठीक है। सो Magnet Brains को अब चाहिए था DIY टीचर, मतलब जो do it yourself projects बना सके, ठीक है। तो अब उन्होंने बोला कि यार नए लोग तो मिल नहीं रहे हैं और हमारा इतना बजट भी नहीं है कि हम नए लोगों को हायर करें। वैसे तो एमबी का बहुत बजट है, बट स्टिल ऐसा मान लेते हैं कि उनका बजट नहीं है और वो चाह रहे हैं कि ऑर्गेनाइजेशन के ही कोई बीच में ऐसा इंसान हो जो DIY प्रोजेक्ट्स बना पाए। फिर एक दिन उन्होंने पायल मैम का पेज देखा इंस्टाग्राम का, and they were so impressed, they were like अरे कितनी टैलेंटेड टीचर है यार, इन्हीं से DIY प्रोजेक्ट्स बनवाते हैं, ये तो बहुत आराम से बना लेगी, आर्ट इनकी बड़ी अच्छी है, ठीक है। सो वो मेरे पास आए, उन्होंने बोला मैम DIY प्रोजेक्ट बनाओगे? मैंने बोला अरे बिल्कुल शौक से बनाऊँगी, मुझे तो बड़ा पसंद है। तो यहाँ पे क्या हुआ, क्या Magnet Brains बाहर गया ऑर्गेनाइजेशन के DIY टीचर को ढूँढने के लिए? नहीं, उन्होंने अंदर ही स्पॉट कर लिया। तो यहाँ पे वैकेंसी कैसे फिल हुई है? यहाँ पे वैकेंसी इंटरनल सोर्स से फिल हुई है। आपकी ऑर्गेनाइजेशन में ऑलरेडी कोई इंसान काम कर रहा था, उसे तुमने एक एडिशनल काम या फिर दूसरा काम दे दिया, ठीक है। हो सकता है तब तक मेरा Business Studies का you know सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाए तो वो मेरे को कंप्लीटली DIY में डाल दे, या हो सकता है वो मुझे 50-50 बोले कि हफ्ते में दो दिन उस पर काम करना, बाकी दिन उस पर काम करना। तो इस तरह से वैरी कर सकती हैं चीज़ें। और एक्सटर्नल बोले तो उन्होंने बोला कि हमें कोई कराटे वाला टीचर चाहिए। अब कराटे तो किसी को आते नहीं थे यहाँ पे, आई एम नॉट श्योर कि आते हैं किसी को नहीं आते। सत्यम सर को आते हैं क्या, पता नहीं, ठीक है, पूछ लेना उनसे एक बार जाके। सो कराटे टीचर कोई था नहीं, तो अब तो इनको बाय डिफॉल्ट कहाँ जाना पड़ेगा, बाहर जाना पड़ेगा और बाहर से कोई कराटे टीचर ढूंढ के लाना पड़ेगा, ठीक है। तो जब आप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से ही वैकेंसी फिल करने के बारे में सोचते हैं, that is called internal source, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से आया है वो इंसान। और जब आप बाहर से वो वैकेंसी फिल करने के बारे में सोचते हैं, that is called external source, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन के बाहर से आपने उसको जुगाड़ा है। With this process, a pool of prospective candidates is created and then forms the basis of further selecting suitable candidates. इससे एक पूल बन जाता है, सेलेक्ट मतलब कुछ ऐसे बढ़िया कैंडिडेट्स का, उसके बाद उनका सिलेक्शन होता है। मतलब यहाँ तक सिर्फ अभी क्या हो रहा है, यहाँ तक सिर्फ अभी हम कैंडिडेट्स देख रहे हैं, उनको स्पॉट कर रहे हैं, ठीक है। एट द सेम टाइम उन्हें कन्विंस कर रहे हैं कि आप अप्लाई करो, अभी सिलेक्शन नहीं हुआ है। उन्होंने देखा कि ऑर्गेनाइजेशन में कौन-कौन है DIY टीचर, मेरा नाम आया, फिर किसी और का भी आ गया, मैं किसी और का नाम नहीं लेना चाहती, क्यों लो यार मेरा DIY अच्छा है, तो चलो कोई बात नहीं, किसी और का नाम भी आ गया। फिर बाद में उन्होंने फाइनलाइज किया, नहीं मैडम पायल मैम को रखना चाहिए। वो फाइनलाइजेशन कहाँ होगी, वो सिलेक्शन में होगी, ठीक है। तो they say the process of choosing from the among the pool of the prospective job, मतलब जितने लोग आपने सेलेक्ट किए थे उनमें से एक राइट इंसान को चुनना, वो क्या कहलाया जाता है, सिलेक्शन कहलाया जाता है। तो जितने भी लोग आपने लाए हैं, मतलब जो भी इंटरव्यू देने आए हैं, जो भी आपके पास आए हैं कन्विंस होके आपकी बात सुन के, अब उनमें से आप एक बेस्ट वन सेलेक्ट करोगे जो आपकी पोस्ट के लिए सबसे बढ़िया रहेगा, एक्सपर्ट रहेगा, प्रो रहेगा। Selection में they say process of choosing from among the pool of the prospective job candidates developed at the stage of recruitment. Objectives of selection क्या होते हैं? Organization gets the best among the available options, enhances the self-esteem and prestige of the selected candidate. एक तो ऑर्गेनाइजेशन को बेस्ट इंसान मिलेगा जो कि उनके काम के लिए सबसे बेहतरीन होगा, and at the same time candidate का थोड़ा सेल्फ एस्टीम बढ़ेगा कि देखो इतने सारे लोगों में से सिर्फ मेरा सिलेक्शन हुआ है, मतलब मेरे में कोई ऐसी खास बात है, तो वो परफॉर्म भी वैसे ही करेगा। जब आपके ऊपर प्रेशर आ जाता है ना कि यू आर दी बेस्ट, तो आपको परफॉर्म भी वैसा ही करना पड़ता है। हाँ, कई बार परफॉर्मेंस प्रेशर में भी आ जाते हैं कुछ लोग, लेकिन जब आपको एक जिम्मेदारी मिलती है तो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑब्लिगेशन भी क्रिएट होती है साथ में, तो वो फिर उसी के अकॉर्डिंग वर्क करते हैं, तो मोटिवेशन की अलग से ज़रूरत नहीं पड़ती, बाय डिफ़ॉल्ट ही मोटिवेशन आ जाता है उनके अंदर। चलिए नेक्स्ट है हमारा the procedure comprises series of test and interviews. Selection में टेस्ट एंड इंटरव्यूज होते हैं, मतलब एक पूरी सीरीज होती है कि पहले उनसे ये टेस्ट करवाएँगे, फिजिकल टेस्ट होगा उनका, you know, रिटन टेस्ट होगा, जीडीज रखे जाएँगे, ग्रुप डिस्कशंस रखे जाएँगे। जैसे मतलब ऐसे मानिए कॉलेज में एडमिशन आजकल जैसे होता है कि पहले आपसे टेस्ट लेते हैं, आपके पुराने मार्क्स देखते हैं, आपका जीडी में परफॉर्मेंस देखते हैं, आप कितने यू नो एक्स्ट्रा कैलिबर रखते हैं, वो सारी चीज़ें एनालाइज करते हैं, उसके बेसिस में आपको रखा जाता है ऑर्गेनाइजेशन में या एंट्री मिलती है। बिल्कुल वैसे ही आपके अलग अलग किस्म के टेस्ट होंगे जिसके बेसिस पे डिसाइड किया जाएगा क्या आप फिट हैं उस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए। इंटरव्यूज होंगे, आपसे मुंह जुबानी क्वेश्चन आंसर का राउंड चलेगा, एंड then they decide कि भैया हाँ ये इंसान बिल्कुल कैपेबल है, बिल्कुल बढ़िया है इस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए। Candidates who are able to successfully clear the process are selected. जो क्लियरली अच्छे से मतलब पूरी प्रोसेस को निपटा डालते हैं उनको ही सेलेक्ट किया जाता है। Emphasis must be laid on a rigorous selection process that most competent candidate. ये बोलते हैं जो सिलेक्शन प्रोसेस है ना, थोड़ा सा उसको डिफिकल्ट रखना चाहिए, मतलब हाई लेवल का क्वेश्चन पेपर सेट करो, उसके बाद हाई लेवल के इंटरव्यू में क्वेश्चंस पूछो, जीडी का लेवल हाई करो। इससे क्या होगा, जो सबसे बेहतरीन होगा ना वही उन्हें पास कर पाएगा, आलतू फालतू लोग उसे पास नहीं कर पाएँगे, और जो बेहतरीन होगा वही आपके ऑर्गेनाइजेशन में फाइनली आ पाएगा। A person who successfully undergoes the interview and passes the test is given the employment contract. जो सब पास कर लेता है, सब क्लियर कर लेता है, उसको क्या मिलता है, कॉन्ट्रैक्ट मिल जाता है एम्प्लॉयमेंट का। नेक्स्ट है आपका प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन।
बट उससे पहले मैं पुराने वाले स्टेप्स सारे आपको याद दिला दूँ। फर्स्ट स्टेप एस्टिमेशन, चलो यार एंड में करेंगे, रिवीजन वाला काम एंड में करेंगे, लास्ट में एक मिनट में पूरा रिवीजन करा दूंगी। प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन में ये बोलते हैं placement refers to occupying of the post by the candidate which has been selected for. Okay, आपने जिसको जिस पोस्ट के लिए रखा है उसको फाइनली उस चेयर पे बिठाना, उसकी प्लेसमेंट कहलाई जाती है। फर्स्ट से मैं बोलती हूँ कि मार्केटिंग टीम के बंदा रखा, मार्केटिंग टीम के लिए आपने एक बंदा हायर किया है तो मार्केटिंग टीम में जाके उसको उसकी रिस्पेक्टिव प्लेस पे बिठाना, दैट्स कॉल्ड प्लेसमेंट। एंड उसके बाद ओरिएंटेशन में बेसिकली आप उसे इंट्रोड्यूस करते हैं बाकी सारे एम्प्लॉय से, कोलीग से, सीनियर से, जूनियर से, उसके बारे में बताते हैं। Like I tell you when I went for articleship, CS में आर्टिकलशिप होती है, अगर नहीं पता तो बता देती हूँ मैं आपको। तो उसमें जब मैं गई थी एक ऑफिस में कि मुझे आर्टिकलशिप करनी है और मेरा सिलेक्शन हो गया था आफ्टर इंटरव्यू और उन्होंने सर्टिफिकेट वगैरह देखे, तो उसके बाद वो क्या करते हैं, उनका ये ट्रेंड है कि वो ना जो उनकी रिसेप्शनिस्ट थी ना उसको बोलते थे कि इसको लेके जाओ सारे ऑफिस, मतलब सारे कैबिन्स में सबसे इंट्रोड्यूस करवा के आओ। तो वो बेसिकली फर्म जहाँ से मैंने आर्टिकलशिप की है वहाँ पे तीन सीए थे, एक हमारे वाले सीएस सर थे, देन अकाउंट्स वाले थे, फिर वैट और जीएसटी देखने वाले लोग थे और बाकी के इंटर्न्स थे और बेसिक दो तीन स्टाफ था एम्प्लॉयज़ में। तो मुझे सबसे पहले एक कैबिन में लेके गया जाया गया, फिर वहाँ पे उन्हें इंट्रोड्यूस किया गया कि ये वो हैं, ये वो हैं, फिर मेरी थोड़ी बहुत बातचीत हुई उनसे, फिर उसके बाद मुझे सेकंड कैबिन में लेके गया जाया गया, फिर उनसे मेरी थोड़ी बहुत बातचीत हुई, फिर मुझे नॉर्मल स्टाफ से इंट्रोड्यूस किया गया, फिर नॉर्मल बच्चों से जो ऑलरेडी इंटर्नशिप कर रहे थे उनसे इंट्रोड्यूस किया गया। तो ऐसे पूरी मतलब वो होता है ना एक शादी के बाद मुंह दिखाई होती है, तो ऐसी ही मुंह दिखाई होती है ओरिएंटेशन में कि भैया ये देख लो, ये नई बंदी आ गई है, नई बहू आ गई है फैमिली में, देख लो इसका चेहरा उठा के और गिफ्ट विफ्ट दे दो। तो बाकी सारे आपको अप, मतलब आप बाकी सबसे क्या करते हैं, अपने आप को इंट्रोड्यूस करते हैं। फिर ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, ये बोलते हैं training is concern with upgradation of the knowledge and skills of the employee. देखो जब तक किसी को जॉब नहीं मिलती है तब तक वो पढ़ाई करता है, पढ़ाई करता है तो वो अपडेटेड रहता है। जैसे मान लो मेरे को अभी तक जॉब नहीं मिली थी तो मैं हर रोज पढ़ रही थी, कुछ ना कुछ नया पढ़ रही थी ताकि मुझे बढ़िया सी जॉब मिल जाती। बट एक दिन जॉब मिल जाती है, हम जॉब में इतना ज़्यादा बिजी हो जाते हैं कि हम नेक्स्ट अपडेशन कर ही नहीं पाते अपनी चीज़ों में, बहुत बार नहीं हो पाता। तो ऐसे में आप आउटडेटेड ना हो जाएं, इसलिए आपको क्या किया जाता है, ट्रेनिंग्स प्रोवाइड की जाती है ताकि आजकल जो चीज़ें चल रही हैं, लेटेस्ट में जो ट्रेंड्स आए हैं, लेटेस्ट में जो चीज़ें चल रही हैं, उनसे आपको अवगत कराया जा सके, उनसे आपको रूबरू कराया जा सके, ठीक है। और development is the process of learning and growth that skills. Development में वो फोकस करते हैं कि आपकी कॉम्पिटेंसीज बढ़ जाएं, जिससे आप और बेहतर you know एम्प्लॉय बन सके और बेहतरीन वे में परफॉर्म कर सके। तो ट्रेनिंग में आपको नई चीज़ें सिखाई जाती हैं, नए स्किल्स सिखाए जाते हैं, अपग्रेडेशन किया जाता है आपके पुराने स्किल्स का, एंड डेवलपमेंट में आपकी ओवरऑल कॉम्पिटेंसीज को बढ़ाया जाता है, जिससे आप करियर वाइज और बेटर बन सकते हैं।
Then आता है हमारा performance appraisal. It says performance appraisal refers to the evaluation of the performance of employees against some standards. पहले से बेंचमार्क सेट होते हैं कि भैया इतना देखना है, ये परफॉर्म इतना अच्छा कर पा रहा है कि नहीं कर पा रहा है, और उसके बाद सारे लोगों का परफॉर्मेंस एनालाइज किया जाता है कि किसने बेहतर परफॉर्म किया है। कुछ इस बेंचमार्क को पार कर जाते हैं मतलब वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एम्प्लॉयज़ हैं, कुछ इस बेंचमार्क पे ही अटक जाते हैं मतलब वो भी अच्छे एम्प्लॉयज़ हैं। जो इसके नीचे आ जाते हैं फिर उनको थोड़ा सा पुश दिया जाता है कि भैया थोड़ा बढ़िया कर लो, तुम तो स्टैंडर्ड तक ही नहीं पहुँच पा रहे हो, थोड़ा और अच्छा करो, थोड़ा बेहतरीन करो। जैसे फॉर से मैं Magnet Brains में इन्होंने बोला कि हर एक टीचर के एक लाख व्यूज होने चाहिए एक मंथ में, ठीक है। तो this is the standard that they have set, ऐसा कुछ है नहीं, मैं बस एग्जांपल दे रही हूँ। तो उन्होंने बोला एक लाख व्यूज होने चाहिए हर टीचर के, तो ये स्टैंडर्ड हमने सेट कर दिया। जिन्होंने एक लाख से ज़्यादा परफॉर्म करके दिखाया तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है, जिन्होंने एक लाख परफॉर्म कर दिया चलो भैया तुम भी पॉइंट्स पे पास हो गए हो। लेकिन जो उससे नीचे आए जिनके साठ हज़ार, चालीस हज़ार, पचास हज़ार व्यूज होंगे, फिर उनको बोला जाएगा ना भैया कुछ बढ़िया करो, कुछ अलग करो, बच्चों को इम्प्रेस करो, वही चीज़ है। Superiors prepare a feedback report based on the performance appraisal. Superiors जो होते हैं, जो बड़े लोग होते हैं, वो नीचे वाले सारे लोगों का परफॉर्मेंस अप्रेजल के बेसिस पे एक रिपोर्ट बनाते हैं कि कौन सा बच्चा कैसा परफॉर्म कर रहा है, कौन सा बंदा कैसा परफॉर्म कर रहा है ऑर्गेनाइजेशन में। Then आता है प्रमोशन एंड करियर प्लानिंग। जो ये परफॉर्मेंस अप्रेजल होती है ना, काइंड ऑफ इसे बेंचमार्क सेट करके प्रमोशन दिया जाता है। जो इंसान बहुत बढ़िया परफॉर्म कर रहा है ऑब्वियसली आप उसे प्रमोट करने के बारे में सोचेंगे ना। तो it says promotion refers to placement of an employee at the higher job position with higher responsibilities, facilities, status and pay. जो अच्छा परफॉर्म कर रहा है उसे और बढ़िया लेवल पे रखो ताकि उसकी पेमेंट भी बढ़ी बढ़ जाए, ताकि उसका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी बढ़ जाए, ताकि उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी बढ़ जाए, उसका स्टेटस भी बढ़ जाए और उसको मिलने वाली फैसिलिटीज भी बढ़ जाए। Promotion is on the basis of feedback report of the employees. जैसे कि मैंने आपको ऊपर ही मेंशन किया कि परफॉर्मेंस प्रमोशन परफॉर्मेंस अप्रेजल पे बेस्ड होता है, प्रमोशन परफॉर्मेंस अप्रेजल पे बेस्ड होता है। So as a result of which यहाँ पे जो फीडबैक दे रहे हैं सुपीरियर्स, उसके बेसिस पे we will decide किसी इंसान को प्रमोट करना है कि नहीं करना है, ठीक है। जैसे स्कूल में होता है, आपने फोर्थ क्लास पार कर ली तो आपका रिपोर्ट कार्ड बनता है और उसी के बेसिस पे डिसाइड होता है इस बच्चे को फिफ्थ में भेजना है या दोबारा से फोर्थ में ही बिठाना है। और कुछ बच्चे तो ऐसे होते हैं जिनको दोबारा से थर्ड में बिठा दिया जाता है कि भैया तुम तो बिल्कुल ही ऐसे हो, तुम तो चलो पहले थर्ड दोबारा से करके आओ, उसके बाद तुम्हें फोर्थ में आना है। तो प्रमोशन और डिमोशन सारा आपका रिपोर्ट देख के तय होता है, जैसे स्कूल में होता है वैसे ही ऑफिस में होता है। चलिए नेक्स्ट है compensation. Compensation refers to the price paid for the job and includes pay, rewards and other incentives and the indirect payments which the which are given to the employees. Compensation में ये बोलते हैं कि भैया एक इंसान जब काम करता है ऑब्वियसली वो किस एक्सपेक्टेशन में काम करता है कि महीने के एंड में पैसा मिलेगा, जेब में आएगा आपका पैसा। तो वो पैसा किस तरह से होगा, वो आपकी पेमेंट होएगी, सैलरी होएगी, वेजेस होंगे, या फिर आपको मिलने वाले इंसेंटिव्स होंगे, जो एक्स्ट्रा आपने मेहनत की है, जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपकी परफॉर्मेंस रही है, उसके बेसिस पे आपको कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा दिया जा रहा है। That's what we call incentives. तो इनडायरेक्ट वे में आपको पेड हॉलीडेज दे दी गई कि चलो दस दिन घूम के आओ जहाँ पे घूम के आना है, या फिर आपको स्पॉन्सर्ड पैकेजेस दे दिए गए फॉरेन टूर्स के, ऐसे मानो एमबी वाले किसी दिन खुश हो गए और उन्होंने बोला जाओ यूरोप घूम के आओ, ग्रीस घूम के आओ, यार मज़ा आ जाएगा, स्वाद आ जाएगा। ये आइडिया देना चाहिए वैसे उन लोगों को, तुम बच्चों को देना चाहिए ये आइडिया उनको कि टीचर्स को कुछ ना कुछ स्पॉन्सर्स ऐसे लेके जाओ, है ना, बढ़िया रहेगा। डायरेक्ट पेमेंट्स वेजेस और सैलरीज के रूप में होती है, पैसे के रूप में होती है। Indirect payments medical facilities, insurance etcetera, या फिर स्पॉन्सर्ड पैकेजेस बाहर के, मतलब टूर्स वगैरह, या फिर uh, जो मैंने दूसरा बताया था कि आप लोगों को कौन सा बताया था मैं भूल ही गई हूँ, एनीवेज जो भी था समझ में आ गया ना। तो ये सारे इनडायरेक्ट पेमेंट हुए जिसमें पैसा इन्वॉल्व नहीं होता लेकिन कोई ना कोई फैसिलिटी मिलती है, लेकिन डायरेक्ट पेमेंट में आपको डायरेक्टली पैसा मिलता है, ठीक है। Direct financial payments time based, performance based. Okay, पैसे की जब बात करते हैं तो ये बोलते हैं परफॉर्मेंस ना दो तरह से एनालाइज की जाती है, टाइम बेस्ड पेमेंट होती है और एक परफॉर्मेंस बेस्ड होती है। टाइम बेस्ड बोले तो आपको हर रोज इस ऑफिस में आके बैठना है नौ से पाँच, अगर आप पूरे महीने नौ से पाँच इस ऑफिस में आके बैठते रहे तो आपको महीने के एंड में सैलरी मिल जाएगी। तो ये क्या हुआ, टाइम बेस्ड हुआ कि आपको नौ से पाँच बैठना ही था। सेकंड होता है परफॉर्मेंस बेस्ड कि आपको दिन के सौ टी शर्ट बनाने ही बनाने हैं तभी आपको पेमेंट मिलेगी। अगर आपने दिन के सौ टी शर्ट नहीं बनाए, उससे कम बनाए तो आपकी पेमेंट कट जाएगी। तो यहाँ पे आपकी परफॉर्मेंस बेस्ड आपको पेमेंट मिल रही है। क्या समझे, पहले में टाइम इन्वॉल्व था कि इतने से इतने घंटे तुम्हें यहाँ पे रहना ही रहना है, चाहे उसमें तुम कुछ भी करो, जिसमें अक्सर लोग झक मारते हैं बट बैठते हैं कि भैया क्यों, टाइम बेस्ड है हमारा। दूसरा होता है परफॉर्मेंस बेस्ड कि भैया तुम्हें इतने से इतने टाइम में इतना तो डिलीवर करना ही है, मतलब इतना परफॉर्म करके जाना ही है, तो वहाँ पे आपके पीसेस चेक किए जाते हैं। तो इस तरह से दो तरह की पेमेंट सिस्टम होती है। एंड देन आ जाता है हमारा नेक्स्ट वो, दैट इज Recruitment. मुझे पता है मैं Recruitment आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, लेकिन मैंने आपको बताया था Recruitment कोई हल्की फुल्की बात नहीं है, इसमें अपने आप में बहुत कुछ समाया हुआ है। सो क्या क्या समाया हुआ है वो हम जानेंगे अब यहाँ पे, ठीक है। ऐसा मानिए हम हाफ पोर्शन Staffing Chapter का कंप्लीट कर चुके हैं, हाफ भी क्या सिक्सटी परसेंट कंप्लीट कर चुके हैं, सिर्फ फोर्टी परसेंट रहता है, जल्दी से देख लो। चलो ये क्या बोलते हैं, It says recruitment is the process of searching for prospective candidate and convincing them to apply for job. दो चीजें हैं, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, इन दोनों चीजों पे आपको थोड़ा सा फोकस रखना है कि सर्च करना और कन्विंस करना दोनों ही Recruitment का काम होता है। ये बोलते हैं Recruitment में जनरली ये एक्टिविटीज इन्वॉल्व होती हैं, कौन-कौन सी हैं, identification of different sources of labour supply, कहाँ कहाँ से हमें लोग मिल सकते हैं, मतलब किस किस तरीके से कहाँ कहाँ से लोगों की अवेलेबिलिटी हमारे सामने हो सकती है। जैसे इंटरनल सोर्स है, एक्सटर्नल सोर्स है, ये दो अलग अलग सोर्सेज है जहाँ से लोगों की पूर्ति हो सकती है, तो वो आइडेंटिफाई करना।
Assessment of their validity, choosing most suitable source, inviting application from the prospective. Okay, जो आपने सोर्सेज चुने हैं, फर्स्ट से इंटरनल और एक्सटर्नल सोर्सेज दो आपने चुन लिए हैं, आइडेंटिफाई कर लिए हैं फर्स्ट स्टेप में। नाउ यहाँ पे आप एनालाइज करोगे कि किसके क्या प्रोज हैं, किसके क्या कॉन्स हैं। उसके बाद उनमें से एक सोर्स सेलेक्ट कर लोगे। फर्स्ट से आपको लगा कि इंटरनल से बात नहीं बनेगी, आप उनको एक्सटर्नली चूज करना पड़ेगा। ये आपने असेसमेंट के बेसिस पे डिसाइड किया जो आपने यहाँ पे की थी। फिर आपने सोर्स चुन लिया कि एक्सटर्नल से ही करेंगे, उसके बाद आप वैकेंसी के लिए एडवर्टीजमेंट दे दोगे एक्सटर्नल सोर्स वालों को कि भैया आ जाओ अप्लाई करो। क्या समझे? Recruitment में सबसे पहले आप सोर्सेज देखते हो कहाँ कहाँ से लोग आ सकते हैं। सोर्सेज में डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज होते हैं, उन सारे सोर्सेज को आप एनालाइज करोगे, असेस करोगे, उनमें से बेस्ट वाला सेलेक्ट करोगे जो भी सबसे बढ़िया रहेगा आपकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए। जो सबसे बढ़िया रहेगा आपकी ऑर्गेनाइजेशन के लिए वो सोर्स सेलेक्ट करके आप उस सोर्स के थ्रू वैकेंसी फिल करने की कोशिश करेंगे। तो ये सारी एक्टिविटीज इन्वॉल्व होती है। मैं थोड़ा सा साइड हो जाती हूँ। Take screenshot of this. Identification of different sources of labor supply, assessment of their validity, choosing most suitable source or sources, inviting application from prospective candidates for vacancies. यहाँ पे सोर्स सोर्सेज इसलिए लिखा है क्योंकि समटाइम्स ऐसे होता है कि हमारे पास चार वैकेंसी है जिसमें हमें लगता है एक हमारे इंटरनल से पूरी हो जाएगी, तीन हमारी एक्सटर्नल से पूरी होंगी। तो यहाँ पे हमने एक सोर्स को नहीं बल्कि दो सोर्सेज को सेलेक्ट किया है जिससे हम अपनी वैकेंसीज को फुल फिल करना चाहते हैं। ये बोलते हैं इंपॉर्टेंट सोर्सेज ऑफ Recruitment क्या है, इंटरनल सोर्सेज, एक्सटर्नल सोर्सेज। मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूं कि जब वैकेंसी हम ऑर्गेनाइजेशन के विदिन से फुलफिल करते हैं तो उसे हम बोलते हैं इंटरनल सोर्स, और जब हम वैकेंसी बाहर वाले से फुलफिल करते हैं तो उसको हम बोलते हैं एक्सटर्नल सोर्स। कहने का मतलब ये है कि ऑर्गेनाइजेशन के बीच से ही आपने कोई ऐसा हीरा चुन के निकाला जो इस काम को पूरा करने के लिए सही है, तो वह इंटरनल सोर्स का हिस्सा होगा। इंटरनल बोले तो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से ही आया है। वेयर एज जब आप बाहर से किसी इंसान को ढूंढ के लाते हैं वो पर्टिकुलर जॉब करने के लिए, तो वो एक्सटर्नल सोर्स कहलाया जाता है because वो ऑर्गेनाइजेशन के बाहर का हिस्सा है। ये है आपकी ऑर्गेनाइजेशन, अंदर है तो इंटरनल, बाहर से आया तो एक्सटर्नल, ठीक है। तो दो सोर्सेज हैं आपके पास, इंटरनल में बहुत सारे होते हैं, एक्सटर्नल में भी बहुत सारे होते हैं। ऑप्शंस कौन कौन से हैं वो हम बात करेंगे, पहले ये पढ़ लेते हैं। Job vacancies are filled from within the organisation. Within the organisation job vacancy fill हो रही है तो इंटरनल कहलाया जाएगा। एग्जाम्पल में इन्होंने लिखा हुआ है ट्रांसफर्स एंड प्रमोशंस। एंड जब आप बाहर से करके आते हैं तो वो एक्सटर्नल कहलाते हैं। इसमें डायरेक्ट Recruitment आता है, कैजुअल कॉलर्स आता है, एडवर्टीजमेंट आता है, एक्सेट्रा भी लिखा हुआ है। That means इसके अलावा भी चीजें होती हैं।
पहले इंटरनल को डिटेल में समझते हैं। इंटरनल के बारे में दोबारा से उन्होंने सेम चीज़ लिखी है कि जब आप विद इन द ऑर्गेनाइजेशन अपनी वैकेंसी को फिल करने के बारे में सोचते हैं, now this with in इतनी बार आ चुका है तो आपको क्लियर होना हो जाना चाहिए कि ये क्या है, हमारा की वर्ड है, ठीक है। अगर आपको लग रहा है मेरा पेस बहुत ज़्यादा जा रहा है, मेरी स्पीड बहुत ज़्यादा जा रही है, just mention in the comment section so that मैं नेक्स्ट वीडियो में इंश्योर करूँ कि मैं आराम से बोल रही हूँ। कोई टॉपिक नहीं समझ में आ रहा तो प्लीज़ उसे डिटेल वाली वीडियो में जाके देख लीजिए। ये रिविजन पर्सपेक्टिव से है और अगर आप फर्स्ट टाइम यही देखेंगे तो माइट भी आपको लगेगा बहुत you know ऊपर से जा रहा है या फिर you know इतना ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं किया हुआ है, क्योंकि मैं बहुत हल्का फुल्का ही एक्सप्लेन करती हूँ रिविजन वाली वीडियो में, उतना जितना I expect कि रिविजन के लिए परफेक्ट है, ठीक है। बट अगेन आवाज़ का देख लेना, अगर तुम्हें लग रहा है बहुत ज़्यादा स्पीड तेज़ जा रही है, mention in the comment section, तो मैं अगले वाले वीडियो में थोड़ा आहिस्ता आहिस्ता बोलूँगी। ट्रांसफ़र फर्स्ट है ट्रांसफ़र। ट्रांसफ़र का मतलब क्या हुआ, चलो इसको एग्जाम्पल से समझाती हूँ। ऐसे बोलो कि हमारे ऑफिस में एक टीम थी जो थी एसईओ टीम और दूसरी टीम थी कंटेंट टीम। एक टीम कंटेंट बनाती थी, एक टीम एसईओ करती थी, थी दोनों ही एक ही ऑर्गेनाइजेशन में। अब हुआ कुछ ऐसे कि एसईओ टीम में लोग कम पड़ रहे थे और कंटेंट टीम में बहुत सारे लोग थे। कंटेंट टीम में बहुत सारे लोग थे, एसईओ टीम में लोग कम पड़ रहे थे। अब एक ऑप्शन ये था कि बाहर से एक एसईओ टीम में इंसर्ट करते और कंटेंट टीम में से एक को निकाल देते, एक को निकाला दूसरे को रख लिया। बट ऐसे में ये होता है जब भी हम ऑर्गेनाइजेशन से किसी को भी निकालते हैं तो वो एक नेगेटिव फीडबैक छोड़ के जाता है पूरे ऑर्गेनाइजेशन के लिए, उसकी गुडविल भी नीचे आ सकती है। जैसे कि मैं बोलूँ, हम सारे टीचर्स काम कर रहे थे, हम में से एक टीचर को निकाल दिया बाहर जस्ट because extra teacher हो रहा था, तो ऐसे में हम सब टीचर्स के अंदर एक सेंस ऑफ इनसिक्योरिटी आ जाएगी कि what if कल हमारा नंबर लग गया, तो हम सब हमेशा डर के काम करेंगे तो बेटर वे में परफॉर्म नहीं कर पाएंगे। वही चीज़ होगी अगर हम कंटेंट वालों में से एक को निकाल देंगे, वो सोचेंगे यार कल हमारा भी नंबर लग सकता है, इस ऑर्गेनाइजेशन का तो सगा होने की कोई ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे एसईओ टीम में बाहर से लाएंगे तो चलो ठीक है, हो सकता है एक्सपर्ट आए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दूसरा तरीका क्या है, दूसरा तरीका ये है कि कंटेंट वाले को एसईओ में डालो, थोड़ी सी ट्रेनिंग दे दो उसको और उस चीज़ में मतलब उस बंदे को यहाँ पे इस्तेमाल कर लो। तो आपने क्या किया, एक दूसरे डिपार्टमेंट के इंसान को अपने डिपार्टमेंट में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। कैसे? उसका ट्रांसफ़र करा के, एक डिपार्टमेंट से उठा के उसको दूसरे डिपार्टमेंट में हमने डाल दिया। This is called transfer. मतलब जब आप हॉरिजॉन्टल मूवमेंट कराते हैं। यहाँ पे अगर आप देखो तो वर्टिकल मूवमेंट नहीं हुई कि एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन पे आया, नहीं, हॉरिजॉन्टल मूवमेंट हुई है। ये अलग डिपार्टमेंट था, ये अलग डिपार्टमेंट था, यहाँ से निकाल के इसको यहाँ कर दिया, तो एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में डाल दिया, that will be called as what, transfer, and this will be called as a horizontal movement. अगर प्रमोशन हुआ होता तो हमने इस लेवल से निकाल के उसको इस लेवल पे डाला होता, तो इसे हम बोलते हैं वर्टिकल मूवमेंट हुई है। बट क्योंकि एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन, मतलब एक लाइन से उसी लाइन में दूसरे काम में उसको डाल दिया गया, तो ये हॉरिजॉन्टल कहलाई जाएगी। सो यहाँ पे एसईओ वाला हमने कंटेंट टीम से ही ले लिया, और अगेन क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर से ही आपने इस इंसान को उठाया तो ये इंटरनल सोर्स कहलाया जाएगा। It says employees are shifted from one job to another, one department to another when needed, uh, and shift to another. Okay, जब भी जरूरत पड़ती है एक डिपार्टमेंट से दूसरे डिपार्टमेंट में लोगों को अक्सर ट्रांसफर कर दिया जाता है। There is no significant change in the responsibility. Responsibility में एज सच कुछ चेंज नहीं होता, ऑलमोस्ट जॉब पोजीशन सेम ही होती हैं, सारे काम सेम होते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी सेम होती है एंड सैलरी भी सेम ही होती है, तो इतना कोई खास डिफरेंस नहीं आता है, बस एक प्लेसमेंट से दूसरी प्लेसमेंट में चले गए। और इसे हॉरिजॉन्टल प्रोसेस बोला जाता है एम्प्लॉयज़ की मूवमेंट का। क्यों? क्योंकि दोनों एक ही उस पे थे, जगह पे थे, बस यहाँ से उठा के यहाँ कर दिया है, अलग-अलग जगह नहीं किया है। ट्रांसफर हुआ ये, प्रमोशन बिल्कुल उसका उल्टा हो जाता है कि भैया आपने सीढ़ियाँ चढ़वा दी किसी इंसान को, तो यहाँ पे आप वर्टिकल मूवमेंट करा रहे हैं। पहले वो जूनियर था, अब वो सीनियर हो गया है, फिर वो सुपर सीनियर हो जाएगा। तो इस तरह से एक पड़ाव से दूसरे पड़ाव, दूसरे पड़ाव से तीसरे पड़ाव, तीसरे से चौथे पे। जैसे एक होता है डिप्यूटी मैनेजर, फिर वो बन जाता है मैनेजर, फिर वो बन जाता है सुपर मैनेजर या फिर कुछ भी मैनेजर, चेयर मैनेजर, और कौन सा मैनेजर होता है, ओके uh, मुझे अभी कोई याद नहीं आ रहा सच, बट आपने क्या किया, एक पोस्ट से उससे बड़े वाले पोस्ट पे पहुंचाया, फिर उससे बड़े वाले पोस्ट पे, फिर उससे बड़े वाले पोस्ट पे, फिर उससे बड़े वाले पोस्ट पे। तो यहाँ पे आपके उसकी पोजीशंस को चेंज कर रहे हो, पोजीशंस को बढ़ावा दे रहे हो, तो ऐसे में उसकी मूवमेंट किस तरह की होगी, वर्टिकल मूवमेंट होगी। So it says job vacancies in higher positions are filled by promoting employees from lower level job positions. जब ऊपर वाली वैकेंसीज आती हैं, फॉर से यहाँ पे जो काम कर रहा था वो रिटायर हो गया, तो नेक्स्ट उसके नीचे जो भी होगा उसको इसकी पोजीशन पे बिठाएंगे ना, क्योंकि वो पोस्ट तो अब खाली हो गई, अब नया बंदा थोड़ी ना उसके लिए हायर करोगे। आप क्या करोगे, आप ये वाली पोजीशन को, क्योंकि वो रिटायरमेंट ले चुका है इंसान, तो इसको फिल करोगे इस वाली पोजीशन से। Promoted employees are offered greater responsibilities. यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है क्योंकि आप एक पोस्ट से दूसरे पोस्ट पे गए हो जो उससे बड़ी है। अभी तक मैं सिर्फ एक नॉर्मल टीचर थी, अब मुझे एचओडी बना दिया गया है, तो ऐसे में नॉर्मल टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज कम होती है, लेकिन एक एचओडी की रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा होती है क्योंकि उसको पूरा डिपार्टमेंट संभालना होता है। फर्ज से अभी तक मैं कॉमर्स की एक टीचर थी, अब मैं एचओडी बन गई हूँ कॉमर्स स्ट्रीम की, तो मुझे कितनी सारी चीज़ें संभालनी पड़ेंगी, मेरे रोल बढ़ेंगे, मेरी सैलरी बढ़ेगी, तो ऐसे में आपकी सैलरी भी बढ़ती है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बढ़ती हैं, आपके काम भी बढ़ते हैं और आपकी पोजीशन भी बढ़ती है। और इस मूवमेंट को हम वर्टिकल मूवमेंट बोलते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ पे खत्म होता है हमारा internal source of recruitment. Now let's talk about the external source of recruitment. यहाँ पे लिखा हुआ है जहाँ job vacancies outside the organisation से फिल होती हैं उसे हम बोलते हैं एक्सटर्नल फोर्स सोर्स। और फर्स्ट उसमें आता है डायरेक्ट Recruitment. अब ये डायरेक्ट Recruitment में क्या बोलते हैं? डायरेक्ट Recruitment थोड़ा सा नाम से ही समझ में आ जाता है कि डायरेक्टली यहाँ पे Recruitment की प्रोसेस स्टार्ट होती है। कैसे होती है? एक ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गेनाइजेशन अपने ऑर्गेनाइजेशन के बाहर नोटिस बोर्ड पे एक नोटिस चिपकाता है कि हमारे यहाँ पे इस इस पोस्ट की वैकेंसी है, हमारे यहाँ पे इतने लोगों की वैकेंसी है, अगर आपको लगता है आप सही हैं तो इंटरव्यू इस इस डेट को रखा गया है, आपको बस आना है। तो यहाँ पे डायरेक्टली ऑर्गेनाइजेशन नोटिस के थ्रू लोगों को इन्फॉर्म कर रहा है अपनी ऑर्गेनाइजेशन के बाहर के नोटिस के थ्रू। तो क्या होगा, जो भी लोग होंगे जिनको लगेगा कि हाँ यार अपन को वो करना चाहिए, यहाँ पे अप्लाई करना चाहिए, वो कर देंगे। जिनके रिश्तेदार होंगे वो एक दूसरे को इन्फॉर्म कर देंगे और इसके थ्रू मतलब पूरी की पूरी, uh, you know recruitment process चलेगी। So they say an organisation places a notice on the notice board specifying the details about job vacancies such as number of vacancies, required qualifications of the candidate, date of interview. ये सारी बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन की डेट, uh, कब है इंटरव्यू की, कौन कौन सी वैकेंसी है, क्या क्वालिफिकेशन हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कैंडिडेट से, वो सारा का सारा नोटिस पे छाप दिया जाता है और उसे लगा दिया जाता है नोटिस बोर्ड पे। Interested candidates read this information and attend the interview. Selection of these candidate is done on the spot. मतलब उसी टाइम आएँगे वो इंटरव्यू देने के लिए, उसी टाइम आप देखोगे आपको ठीक लगेंगे तो उसी टाइम उनकी भर्ती हो जाएगी, that's it. But ये चीज है कि this practice is undertaken specially for unskilled and semi skilled workers. ये प्रैक्टिस अनस्किल्ड और सेमी स्किल्ड वर्कर्स के लिए की जाती है। हाईली स्किल्ड के लिए आप ऐसे नहीं कर सकते और हाईली स्किल्ड इतने आसानी से you know जाते भी नहीं हैं। आप सोचो आपको कंपनी का सीईओ हायर करना है और आप ऐसे ही नोटिस बोर्ड पे चिपका रहे हो, तो अब सीईओ पोस्ट वाले लोग जो होते हैं वो ऐसे थोड़े ना नोटिस पे देख के और ज-, चले जाते हैं कि हाँ यार हमें सीईओ रख लो। वो बहुत बड़ी पोस्ट हो जाती है, बहुत स्किल वाले काम हो जाते हैं। तो यूजुअली जो अनस्किल्ड या फिर सेमी स्किल्ड वाले वर्क होते हैं उनमें ये टाइप की Recruitment चलती है और अच्छी तरह परफॉर्म करती है। सो डायरेक्ट Recruitment में कुछ नहीं है, बस नोटिस लगा होता है। नेक्स्ट हम आते हैं कैजुअल कॉलर्स। अच्छा ये भी लिखा हुआ है, these workers are paid remuneration on daily wage basis, this is an inexpensive method of recruitment. Plus point इसका ये है खर्चा नहीं होता, मतलब आपने नोटिस चिपकाया, नोटिस प्रिंट करने में कितना ही खर्चा हो जाएगा, बहुत कम खर्चा होएगा। So as a result of which आपका खर्चा थोड़ा सा बच जाता है, बहुत ही इनएक्सपेंसिव वे होता है ये रिक्रूट करने का। और यहाँ पे वर्कर्स को पेमेंट, अ, जो रेम्यूनरेशन मिलती है, रेम्यूनरेशन का मतलब होता है जो आपने काम किया है उसका आपको जो रिवॉर्ड मिल रहा है, जो उसका रिटर्न मिल रहा है। फर्स्ट में अगर मैं जॉब कर रही हूँ तो मुझे सैलरी मिल रही है, कोई डेली वेज वर्कर है तो उसको वेजेस मिल रही हैं, वो रेम्यूनरेशन कहलाई जाती है। तो यहाँ पे यूजुअली डेली बेसिस पे ही रेम्यूनरेशन दी जाती है।
Casual callers में ये बोलते हैं recruitment is from a list of application from the job seekers maintained along with their contact information. Okay, मैंने किसी कंपनी में अप्लाई किया, ठीक है, और मेरे साथ दस और लोगों ने किया, उनमें से सिर्फ एक को क्या हुआ, कंपनी ने सिलेक्ट कर लिया, बाकी नौ के नौ रह गए। टोटल दस लोगों ने अप्लाई किया एक कंपनी में, कंपनी ने एक को सिलेक्ट किया, बाकी नौ तो रह गए। लेकिन कंपनी ने इन सब के जो रिज्यूमे सीवी थे ना वो इकट्ठे करके रख लिए। उन्होंने बोला what if कल हमें और ज़रूरत पड़े तो इनके को, इन्हीं को कांटेक्ट कर लेंगे हम। जैसे Magnet Brains में सौ लोग अपने यहाँ पे डेमो देने आते हैं, ठीक है, तो Magnet Brains अगर एक को हायर करता है तो बाकी सबकी डिटेलिंग रख लेता है कि what if कल और किसी टीचर की वैकेंसी हो जाए। तो ऐसे में जो ये मेंटेन किया है आपने रिज्यूमे, इसको आप कहीं ना कहीं लिख लेते हो स्क्रीनिंग करके, और उसके बाद आप जब you know आपके यहाँ पे नई वैकेंसी निकलती है तो आप मैच करते हो कि कोई ऐसा कैंडिडेट है जिसका सीवी मैच कर रहा हो हमारी रिक्वायरमेंट से, if yes तो हम उसे कॉल कर देते हैं और उसे पूछते हैं कि भैया आज भी तू अनएम्प्लॉयड है क्या, अगर है तो हमारे यहाँ पे आ जा, हमारे यहाँ पे वैकेंसी निकली है तेरे पोस्ट के लिए। सो इस तरह से वर्क चलता है कैजुअल कॉलर्स में। It is cheap source of recruiting as compare to other sources. Again ये भी थोड़ा सा चीप पड़ता है, क्यों? क्योंकि आप अलग से मेहनत नहीं कर रहे, एडवर्टीजमेंट नहीं दे रहे, अलग से आप बुला नहीं रहे हो कॉल कॉल करके। यहाँ पे आपने पुराना जो डाटाबेस था आपके पास, डेटाबेस जो रखा हुआ था पुराने सीवीज का, उन्हीं को इस्तेमाल किया है, which is kind of cheap only. So इस वाले में कैजुअल कॉलर में आप अलग से कुछ नहीं करते, जो पुराने जॉब सीकर्स होते हैं जो आपके पास आ चुके थे कभी ना कभी अपना सीवी लेके, जिनको आपने उस टाइम पे सेलेक्ट नहीं किया था, उनको आप रख लेते हो साइड में, उन सीवीज को आप रख लेते हो साइड में, उन रेज्यूमेस को आप साइड में रख लेते हो, और बाद में जब आपके यहाँ पे नेक्स्ट वैकेंसी आती है तब आप उन्हें हायर करने के बारे में सोचते हो। बट यहाँ एक नेगेटिव पॉइंट है जो मैं ऐड करना चाहती हूँ, वो नेगेटिव पॉइंट ये है कि जिस इंसान को आपने पहले जॉब नहीं दी, जिस इंसान को आप पहले रिजेक्ट कर चुके हो, माइट भी आपको वो सेकंड टाइम उतना खिल के लगे भी नहीं। एज इन मैं बोलूँ कि फॉर से Magnet Brains में Business Studies की वैकेंसी थी, ठीक है, दस टीचर्स ने यहाँ पे डेमो दिया, ओके, एक टीचर सेलेक्ट हो गया, बाकी नौ नहीं हुए। अब Business Studies की एक और वैकेंसी निकली है, अरे जो लोग सेलेक्ट ही नहीं हुए थे पिछली बार उनको कैसे तुम दोबारा बुला सकते हो? थोड़ा सा हो जाता है ना, मतलब यूँ हो जाता है कि एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी, काइंड ऑफ, राइट। तो अगर आपके पास और ऑप्शन होते हैं तो आप दूसरे ऑप्शन प्रेफर करते हो इंस्टेड ऑफ कैजुअल कॉलर्स। हाँ, कभी आपके पास ऑप्शन ही ना रहे तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हो, बट मैं बता रही हूँ कभी भी ना वह इंसान फिर खुश नहीं रहता उस इंसान से, कहीं ना कहीं कोई ना कोई कमी पेशी लगती रहती है। बट अगेन एक और चीज़ हो जाती है कि नेवर बी टू जजमेंटल, मतलब एक ही बारे में मिलके आप कैसे किसी को इतना ज़्यादा जज कर सकते हो। माइट भी वो जब स्टार्ट करे आपके यहाँ पे आके पढ़ाना या जो भी करना, तो आपको उसकी आहिस्ता आहिस्ता परफॉर्मेंस अच्छी लगने लगी, वो भी हो सकता है। So anything can happen, but this was one such negative point which was attached to this point. Now let's talk about advertisement. Advertisement बोले तो क्या, न्यूज़पेपर में छापना, हमारे यहाँ पे वैकेंसी है, या फिर ट्रेड जर्नल्स में छापना, जैसे बड़े बड़े बिजनेसमैन होते हैं, ये लोग न्यूज़पेपर कम पढ़ते हैं, जर्नल्स पढ़ते हैं, जिसमें पूरे मैगजीन की फॉर्म में रहते हैं। बेसिकली जो तुम्हारे घर में गृह लक्ष्मी वगैरह आती होगी ना, वैसे ही बिजनेस के लिए अलग से आती है, थोड़ी रिप्यूटेड आती है, फॉर्ब्स और ये सब चीज़ें, तो उसमें वो वैकेंसी डाल देते हैं। तो अब ये बड़े बड़े लोग जो उससे पढ़ते हैं वो पढ़ते हैं वहाँ से और फिर अप्लाई कर देते हैं। और आपने न्यूज़पेपर का तो सुना ही होगा, आप खुद ही न्यूज़पेपर खोल के देखना, एक पूरा कॉलम होता है वैकेंसीज का। वो अलग बात होती है, आज आजकल उनमें ना इतने फर्जी वाले वैकेंसी वाले होते हैं, अप्लाई कीजिए थाउजेंड रुपीज़, टाइपिंग जॉब, ये जॉब वो जॉब, मतलब कभी उन पर कॉल कर दो गलती से तो तुम, मैंने कभी नहीं किया, लेकिन मेरी एक सीनियर थी, she was working with me in the same organisation जहाँ से मैंने इंटर्नशिप की है, तो वो मेरी जस्ट सीनियर थी, तो वो मुझे बताती थी, उसने ना मतलब उन उनने सॉरी उनने ना मतलब बहुत सारी जगह अप्लाई किया था, मतलब बहुत सारे इंटरव्यूज़ दिए, थाउजेंड प्लस इंटरव्यूज़ दे चुकी हैं वो अभी लाइफ में। आज वो अच्छी गवर्नमेंट जॉब में है, मतलब काम कर रही हैं वहाँ पे, बट उससे पहले उनको एक्सपीरियंस बहुत है, बहुत इंटरव्यूज़, बहुत जगह अप्लाई करना। तो वो हमें बताती थी कि कैसे न्यूज़पेपर वाले मतलब जो ये एड्स होते हैं कितने फ़र्जी होते हैं, कहाँ कहाँ उनने अप्लाई किया था, क्या क्या उनके एक्सपीरियंसेस रहे थे, और मैक्सिमम उनके एक्सपीरियंसेस कोई ज़्यादा अच्छे नहीं रहे थे। बट हाँ, समटाइम्स हो सकता है दीज थिंग्स वर्क, तो एडवर्टीजमेंट एक अच्छा तरीका है। इसमें एक पॉजिटिव पॉइंट ये है कि भैया भर भर के रिस्पॉन्सेज आते हैं, मतलब आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं कि भैया इनमें से कोई भी आप चुन सकते हो। और नेगेटिव पॉइंट ये है कि भर भर के आपको रिस्पॉन्सेज आते हैं। क्या समझे? मतलब वही पॉइंट तुम्हारा पॉजिटिव में भी आएगा, वही पॉइंट तुम्हारा नेगेटिव में भी आएगा। पॉजिटिव में ऐसा आएगा कि तुम्हें भर भर के ऑप्शंस आएंगे, रिस्पॉन्सेज आएंगे, तो तुम्हारे को इतनी सारी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी कि भैया इनमें से कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं हम। चॉइस मेकिंग आपके पास, मतलब आपके पास डिसीजन लेने के लिए बहुत सारी चॉइसेस होंगी, लेकिन एट द सेम टाइम कितना टाइम वेस्ट हो जाएगा। छोटी सी पोस्ट थी, तीस हज़ार की एक पोस्ट थी, उसके लिए दस हज़ार एप्लीकेशन आ गए। तुम तो बैठे रहोगे, मतलब एक दो महीने तो तुम्हें ये सॉर्टिंग अनसॉर्टिंग करने में ही लग जाएंगे, राइट। तो बहुत ज़्यादा मतलब कभी-कभी वो हो जाता है कि रिस्पॉन्सेस भर भर के आ जाते हैं, फ्लडिंग हो जाती है, जिससे आप इरिटेट हो जाते हो। तो दोनों में मतलब दोनों पॉइंट, मतलब ये पॉइंट एक पॉइंट दोनों उसमें लिख सकते हैं, पॉजिटिव में भी लिख सकते हैं, नेगेटिव में भी लिख सकते हैं, ठीक है। देन है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज। गवर्नमेंट बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंजेस चलाती हैं, वो भी एक अच्छा तरीका होता है you know vacancies fill करने का। जैसे जैसे employment exchanges serve as a link between job seekers and employers. ये जॉब सीकर्स और जॉब एम्प्लॉयर्स के बीच में एक लिंक का काम करती है, मिलाने का काम करती है कि तुम्हें तुम्हारे यहाँ पे वैकेंसी है, अच्छा तुम्हें जॉब चाहिए, चलो मिलवाते हैं तुम्हें। तो ऐसा काम ये करती हैं, ठीक है। Exchanges are generally run by government. ये बोल रहे हैं कि एक्सचेंजेस जनरली गवर्नमेंट द्वारा रन की जाती हैं, जैसे कि मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ। And are use for recruitment of unskilled and skilled job positions, दोनों के लिए इस्तेमाल होती है, अनस्किल्ड और स्किल्ड दोनों ही जॉब्स के लिए, वैकेंसीज के लिए आप इस पर्टिकुलर ऑप्शन पर रिलाई कर सकते हो। Many a times records of the employment exchange are not updated and candidates.
अच्छा, यहाँ पे एक नेगेटिव पॉइंट ये लिखा हुआ है कि बहुत बार ऐसा होता है कि इनके जो भाई गवर्नमेंट का है तो समवट समझ ही जाओ कि आपको रिकॉर्ड अपडेटेड इतने ज़्यादा नहीं मिल पाएंगे, जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी वो एक बार करते हैं उसके बाद उसे सालों साल चलाते हैं। आप खोल के देखना गवर्नमेंट का कोई भी रिकॉर्ड अगर मतलब लेटेस्ट में बना है, आजकल में कभी बना है तो वो अपडेटेड होगा, लेकिन अगर वो बहुत पहले कभी बना था तो उसमें अपडेशन तो बिल्कुल नहीं होगी, वो पुराने वाले रिकॉर्ड को ही छाप रहे होंगे। 2011 का है तो 11 का ही चलता रहा है, चलता जा रहा है, चलता जा रहा है, और वो उसे ट्रीट करते हैं कि नॉर्मल है ये। ऐसे ही बहुत सारी बुक्स भी होती हैं, पुराने पुराने सेंसस की इन्फॉर्मेशन देते हैं, अपडेशन करती ही नहीं है। सेम चीज़ यहाँ पे हो जाती है कि बहुत पुराने पुराने लोग जो आज के आज की डेट में कहीं जॉब ज्वाइन भी कर चुके होंगे, उनको 10 बार प्रमोशन भी मिल गए होंगे, उनका नाम भी जॉब सीकर्स वाली लिस्ट में होगा। तो ऐसा रहता है। Many a times records of the employment exchange are not updated and this and that. Okay, same thing. Placement agencies. अच्छा, placement agencies क्या होती हैं? ये middleman होती हैं। ये क्या करती हैं? ये बोलती हैं, ये ऐसे लोगों से कांटेक्ट मेंटेन करती हैं जिनकी ऑर्गेनाइजेशन में यूजुअली वैकेंसीज निकलती हैं, और ऐसे लोगों से कांटेक्ट मेंटेन करती हैं जिनको यूजुअली जॉब की ज़रूरत होती है। तो ये इनको बोलती है अच्छा तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन में इस पोस्ट के लिए वैकेंसी निकली है, वो खुद आके इनको इन्फॉर्म करते हैं, ठीक है तुम्हें बंदा मैं ढूंढ के ला के देता हूँ, ठीक है। और फिर यहाँ पे जितने भी जॉब सीकर्स होंगे, अच्छा तुम इंटरेस्टेड हो, तुम इंटरेस्टेड हो, तुम इंटरेस्टेड हो, वो पूछते हैं उनसे, और जो भी हाँ मैच हो जाए बस मिलवाने का काम कर देते हैं। उनकी बस एक शर्त रहती है बहुत ही प्यारी सी, वो ये रहती है कि तुम अपनी फर्स्ट दो सैलरीज मेरी जेब में डालोगे। अगर मैंने तुम्हारी जॉब लगवाई है तो तुम अपनी फर्स्ट दो सैलरीज मुझे दोगे। सबकी अपनी अलग अलग टर्म्स होती हैं, किसी की होती है फर्स्ट मंथ की सैलरी, किसी की होती है हाफ मंथ की सैलरी मुझे दोगे। तो हर किसी का अलग अलग वो रहता है। नई प्लेसमेंट एजेंसी है तो वो यूजुअली बहुत कम में मान जाती है, पुरानी प्लेसमेंट एजेंसी है तो वो बहुत ज़्यादा लेती है। और इधर इनको बोलती है ऑर्गेनाइजेशन तुम्हें ये जॉब सीकर हमने दिलवाया है, so as a result of which तुम्हें हमें पे करना पड़ेगा कमीशन और what ever, like एक मंथ की जितनी तुम उसे पे कर रहे हो उतनी मेरे को भी दो, ऐसा। तो इनकी कमाई वहां से होती है। जैसे बैंक वाले नहीं होते जिनके पास सेविंग्स होती है, उनका पैसा लेके किनको देते हैं, जिनको लोन की आवश्यकता होती है, वैसे ही ये प्लेसमेंट एजेंसीज वाले होते हैं कि भैया तुम्हें और मतलब तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन में वैकेंसी हुई है, तुम्हें लड़का चाहिए लड़की चाहिए, ठीक है हम तुम्हें ढूंढ के ला के देते हैं। जस्ट लाइक मैरिज ब्यूरोज मिलवाने का काम करते हैं बस। मैरिज ब्यूरोज भी क्या करते हैं, मतलब मैं बताऊँ पुराने ज़माने में तो क्या होता था, मैरिज ब्यूरोज आजकल कमीशन लेते हैं, लेकिन पुराने ज़माने में जो इंसान शादी करवाता था ना उसको यूजुअली रिंग मिलता था, सूट मिलता था या कुछ ना कुछ बढ़िया मिलता था। तो इस लालच में भी बहुत सारे लोग रिश्ते करवाया करते थे। वैसे ही प्लेसमेंट एजेंसीज भी अपना खर्चा ऐसे ही वो करती है कि वो रिश्ता जुड़वाती है किसका, जॉब प्रोवाइडर का जॉब सीकर से।
ठीक है, तो they say placement agencies are professionals, match personal demand and supply, they have a database of large number of job seekers which is compiled. Okay, इनका डेटाबेस बहुत बड़ा होता है, क्यों? क्योंकि जितने भी जॉब सीकर्स होते हैं वो खुद जाके अप्लाई करते हैं, प्लेसमेंट एजेंसीज को बोलते हैं कि भैया हमें जॉब की आवश्यकता है, प्लीज़ हमारे लिए कोई जॉब ढूंढिए। और बहुत बार तो ऐसे होता है रैंडमली लोग उठ के आते हैं और उनको रैंडम ऐसे दो दिन के अंदर अंदर जॉब मिल जाती है, क्योंकि ऑलरेडी इनकी यहाँ पे वैकेंसी थी, मतलब इनके यहाँ पे लिखा हुआ था कि इस चीज़ की वैकेंसी और वो इंसान ऐसे ही भटक रहा था, उसका डायरेक्टली मैच नहीं हो पाया, तो ये मतलब मिडल मैन बन के मैच कराने की कोशिश करते हैं। It helps to recruit all kinds of persons and in return a nominal fees is charged for the service provided to. Nominal fees तो ये एवं ही लिख रहे हैं, बहुत बढ़िया बढ़िया फीस चार्ज करते हैं ये अगर अच्छे लेवल की प्लेसमेंट एजेंसी होती है तो। Then next है कैंपस Recruitment. ये आप जान लीजिए क्योंकि आपके काम आ सकता है खुद ही। देखो अब बच्चा पढ़ रहा है, हो गया उसका इलेवेंथ हो गया, 12th हो गया, फिर ग्रेजुएशन हो गया, तो कई बच्चे ग्रेजुएशन के बाद ही जॉब करना पसंद करते हैं। तो ग्रेजुएशन के जो एंड उनका ईयर चल रहा होता है ना, उस टाइम पे बहुत सारी कंपनीज आपके खुद के कॉलेज में आती हैं और आपसे पूछते हैं कि आपको जॉब करना है। आप उनके इंटरव्यूज में बैठते हो, आप उनके टेस्ट लिखते हो और अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो उसी टाइम आपको हायर कर लिया जाता है। मतलब बेसिकली कॉलेज के अंदर अंदर पढ़ते पढ़ते ही, अरे मैं ऐसा क्यों एग्जाम्पल दे रही हूँ, आप वो देखा आपने थ्री इडियट्स देखी होगी, उसमें वो जो दोनों लड़के थे, मतलब एक ने तो बाद में वो फोटोग्राफी वाला चीज चुन लिया, लेकिन एक वो जो लास्ट लड़का था जो एक बार छत से नीचे भी गिरा था, उसको कहाँ से जॉब मिलेगी थी? उसको कैंपस प्लेसमेंट से जॉब मिली थी। उसके कैंपस में वो तीन जजेस आए थे जिन्होंने बैठ के उसका इंटरव्यू लिया था, उससे पूछा था कि इतना कॉन्फिडेंस क्यों दिखा रहे हो, वो कर लो, तो वो बोलता कॉन्फिडेंस बड़ा मुश्किल से आया है, अब मैं नहीं जाने दूंगा इसको, and blah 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 stuff. और finally he got the job कि कितनी सैलरी लोगे। You remember that scene? हाँ, बहुत सारे मीम्स बन चुके हैं, उसे आपको याद ही होगा वो सीन। तो उस टाइम पे वो कैंपस प्लेसमेंट ही तो चल रही थी उसकी, कि कॉलेज में आपके कंपनी से लोग आते हैं, आपका इंटरव्यू लेते हैं और उसी टाइम हायर करके आपको चले जाते हैं। ये बेस्ट तरीका होता है, क्यों? क्योंकि आपके सामने वो बंदा आ रहा है जिसने अभी अभी नई नई कॉन्सेप्ट्स पढ़ी हैं, जिसकी इंफॉर्मेशन बिल्कुल अपडेटेड है, जिसने अभी अभी सब कुछ नया नया सीखा है। हाँ, एक नेगेटिव पॉइंट ये अटैच हो जाता है कि जितनी अपडेटेड नॉलेज है उतना ही प्रैक्टिकल एक्सपोजर कम है, उतना ही एक्सपीरियंस कम है। कम है क्या? बिल्कुल जीरो है। ऐसे मानिए कैंपस प्लेसमेंट से जिन लोगों का सिलेक्शन होता है, मतलब वो जीरो एक्सपीरियंस के साथ आपकी ऑर्गेनाइजेशन में आ रहा है, तो उनको संभालने का, उनको सिखाने का, उनको ट्रेन करने का एक एक्स्ट्रा बर्डन आपके सर पे आ जाता है। बट ज़्यादातर कंपनीज ऐसा करती हैं, बहुत सारी कंपनीज कैंपस प्लेसमेंट से ही अपनी वैकेंसीज को फिल करने की कोशिश करती हैं। समटाइम्स पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद भी कैंपस प्लेसमेंट्स होते हैं, क्योंकि कुछ बच्चे पोस्ट ग्रेजुएशन के बाद जॉब करना चाहते हैं। हमारे जैसा इंस्टीट्यूट है सी ए सी एस वाला, अब सी एस के लिए आई सी एस आई, ठीक है, तो आई सी एस आई क्या करता है कि हर साल प्लेसमेंट का ऑप्शन देता है। मुंबई में प्लेसमेंट की पूरी एक वो लगती है कि अलग-अलग कंपनीज आ रही हैं, आप वहाँ पे जाके अपना नाम और लिखवा सकते हो, इंटरव्यू दे सकते हो, और अगर आपका क्लियर हो गया वही हाथ की हाथ आपको जॉब मिल जाएगी, वो कंपनी आपको साथ लेके चली जाएगी एज सी एस। तो इस तरह से कैंपस Recruitment एक बहुत अच्छा ऑप्शन होता है और ज़्यादातर ऑर्गेनाइजेशन आजकल इस पर फोकस करते हैं। बल्कि जो कॉलेजेस होते हैं ना वो अपना प्रमोशन किस तरह से करते हैं कि हमारे यहाँ पे हंड्रेड परसेंट कैंपस प्लेसमेंट होता है, गारंटीड कैंपस प्लेसमेंट होता है, ताकि लोग लालच में आए उनके पास कि भैया <clears throat> तुम मतलब तुम हमें जॉब दिलवाओगे पढ़ा पढ़ते ही, तो चलो हम तुम्हारे पास ही आते हैं। तो ये एक मार्केटिंग का भी तरीका बन गया है कॉलेजेस के लिए। चलिए, recruitment of fresh graduates directly from colleges and universities is now a popular source of recruitment. Mostly big organization hire from colleges and various organize engineering and management institutions. ज़्यादातर जो मैंने कैंपस प्लेसमेंट्स देखे हैं ना, वैसे आजकल तो हर कोई ऑफर करता है, लेकिन ज़्यादातर जो मैंने देखी है वो इंजीनियरिंग में ही देखी है और मैनेजमेंट में ही देखी है। एमबीए स्टूडेंट्स वगैरह, मेरी खुद की फ्रेंड का कैंपस प्लेसमेंट हुआ था, मतलब वो एमबीए कर रही थी फाइनेंस से, और सेकेंड ईयर में उनके यहाँ पे फाइनल एग्जाम होने से पहले ही बहुत सारी कंपनीज आई थी जिसमें उसका एडमिशन हुआ था आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल, तो उसमें she got directly placed, क्यों? वो इंटरव्यू क्लियर करके। और इंजीनियर्स तो मेरे मैक्सिमम जितने इंजीनियर फ्रेंड्स हैं सबके सब कैंपस प्लेसमेंट से ही सेटल हुए हैं अपनी लाइफ में। चलिए नेक्स्ट है रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉय। जैसे कि आजकल एमबी में चल रहा है, वो बोलते हैं टीचर आपका कोई दोस्त है जो हमारे यहाँ की वैकेंसी फिल कर दे। तो ये क्या हुआ, ये आप अपने ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय से रिकमेंडेशन मांग रहे हैं कि भैया कोई तुम्हारा मतलब सगा वगा हो तो उसको ले आओ। जैसे I tell you, जिनके साथ मैं ऑफिस में थी साथ में, तो एक लड़का लड़की थे, they became couple, ठीक है। तो लड़का बिकेम सीए और उसका बैंगलोर में प्लेसमेंट हो गया। वो बैंगलोर में अच्छी खासी जॉब कर रहा था, but obviously long distance relationship, you understand. तो क्या हुआ, एक दिन उसके ऑफिस में किसी ने उससे बोला कि यार अब I can't take the name वरना मारेगा मुझे। तो उसने मतलब मिस्टर एक्स फर्स्ट है, मिस्टर एक्स को बोला कि मिस्टर एक्स हमारे यहाँ पे ना एक वैकेंसी निकल रही है, कोई जान पहचान में है क्या? क्योंकि यूजुअली होता ही है एम्प्लॉयज़ के फिट, मतलब उनके बहुत सारे कोलीग्स वगैरह होते हैं जिनके साथ आप पहले काम कर रहे थे, या स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जो आपके फ्रेंड्स हो जिनको सेम काम आता हो। तो उससे बोला कि कोई जान पहचान वाला है क्या जो ये काम संभाल ले। उसने फट से कॉल किया इसको, ये भोपाल में बैठी, इसको बोला कि आ, देख वैकेंसी निकली है ऐसे, मैंने यहाँ पे जल्दी से अपना रेज्यूमे बना और मुझे भेज दे, मैं आगे बात करता हूँ। तो उसने बात करी, ठीक है, तो रेज्यूमे देखते फिर उन्होंने टेलीफोनिक इंटरव्यू लिया, फिर उसके बाद उनको वो पसंद आ गई, फिर उन्होंने डायरेक्टली भोपाल से उसे बैंगलोर बुला लिया और they both started living in Bangalore now. मतलब अच्छी खासी जॉब चल रही है और अब तो फाइनली उनकी शादी भी हो गई है। सो बेसिकली कैसे होता है कि आपने अपने ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय से रिकमेंडेशन मांगा, वो अपने रिश्तेदार विश्तेदार को या फिर जो भी उनके फ्रेंड्स व्रेंड्स होते हैं उनको लेके आते हैं, और अगर वो कंपनी वालों को पसंद आ जाते हैं तो उनको जॉब मिल जाती है।
So it says application from friends and relatives of current employees proved to be a beneficial source of recruitment. It is considered good and relevant source of recruitment as the background of the candidate is already known. ये बोलते हैं एक अच्छा तरीका है क्योंकि एक एम्प्लॉय आपके यहाँ पे ऑलरेडी काम कर रहा है, आपने उसको देखा हुआ है वो कितना अच्छा है। फर्स्ट से मैं यहाँ पे काम कर रही हूँ Business Studies का वो एजुकेटर बन के, तो अब मेरे को यहाँ पे देखा हुआ है एमबी ने सबने, अब उन्होंने बोला पायल मैडम तो बड़ी अच्छी है, तो ये जिसको भी लेके आएंगे वो भी बड़ा अच्छा होगा, क्योंकि अगर वो पायल मैम का फ्रेंड है तो वो तो ऑब्वियसली बाउंड टू हैपन कि अच्छा ही होगा, और अगर वो फैमिली से है तो, तो फिर और ही बढ़िया होगा, राइट। तो ऐसे में आपको क्योंकि ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय का बैकग्राउंड पता है या आप उसको अच्छी तरह पहचानते हैं, तो आप सामने वाले के लिए भी श्योरिटी ले सकते हैं कि हाँ भाई अगर उससे रिलेटेड है तो ये भी उतना ही अच्छा हो। बट एक यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट ये हो जाता है कि ये देखो भाई वो उसका दोस्त वो उसी ऑर्गेनाइजेशन में आ गया, तो आधा टाइम तो ये घुसफुस फुसफुस ही करते रहेंगे, गॉसिप ही करते रहेंगे, ऑफिस वालों की बुराइयाँ ही करते रहेंगे, तो हो सकता है काम थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, उसके लिए प्रॉपर फिर सुपरविजन लगेगी, ये चीज़ हो जाती है। जैसे मैंने अपने फ्रेंड्स का एग्जाम्पल दिया, उनका क्या हुआ, दे बिकम पेयर, राइट। अब वो एज हस्बैंड वाइफ उस ऑर्गेनाइजेशन में काम करें, तो हस्बैंड वाइफ हो सकता है मैक्सिमम टाइम वो इधर उधर कैफे वैफे में बैठ के निभा दे, तो वो सारी चीज़ें होने की पॉसिबिलिटी हो जाती है when you hire people from recommendation thing, ठीक है। बट, uh, ऑब्वियसली हर एक चीज़ का प्रो है तो कौन भी होगा ये होगा। लेबर कॉन्ट्रैक्टर्स, अच्छा बहुत सारे ऐसे कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं जो लेबर्स को अपने अंडर रखते हैं। जैसे आप देखें फॉर से हमारे ऑर्गन मतलब हमारी कॉलोनी में आजकल पेंट हो रहा है, पूरी कॉलोनी में पेंट हो रहा है, तो उसका क्या किया है, ठेका दिया गया है एक कॉन्ट्रैक्टर को, उसने अपने अंडर सौ लेबर रखी हुई है, ठीक है। अब जब भी उसको कॉन्ट्रैक्ट मिलता है वो उस लेबर को भेज देता है, तो लेबर को डायरेक्टली किसी के सामने जाके एम्प्लॉयमेंट मांगने की जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्ट मतलब कॉन्ट्रैक्टर जो है वो मिडलमैन का काम करते हुए डायरेक्टली उनको काम दिलवा देता है हर एक जगह का। तो लेबर कॉन्ट्रैक्टर में यही आता है, labour contractor maintain close contact with labourers and can provide a workforce at a short notice. आपको रोड ठीक करवानी है, घर का रेनोवेशन कराना है, तो इन सब में हम ठेकेदार को ही बुलाते हैं, इनको हिंदी में बोला जाता है ठेकेदार। तो ये कॉन्ट्रैक्टर बेसिकली लेबर को पहले से ही अपने अंडर रखते हैं, उनको पता होता है ये ये लोग मेरे अंडर काम करें, तो जहाँ पे जितनी लेबर की रिक्वायरमेंट होगी फट से भेज देते हैं। लाइक माई चाचू is a contractor, वो क्या करते हैं एयरटेल और बीएसएनएल की जो ये अंडरलाइन वायरिंग होती है ना वो करवाते हैं, तो उनके अंडर इतने सारे एम्प्लॉयज़ मतलब इतने सारे लेबर वाले हैं, तो जैसे ही कोई कॉन्ट्रैक्ट मिलता है तो वो फट से उनको वहाँ पे लगा देते हैं। और यूँ भी नहीं होता कि सारी लेबर को आपको एक साथ भेजनी है, आपके अंडर लेबर है तो जहाँ पे जितनी लेबर की रिक्वायरमेंट होगी उतना आप भेजेंगे। कहीं दस लोग लगेंगे तो दस लोग यहाँ चले जाओ, बीस लोग वहाँ चले जाओ, तीस वहाँ चले जाओ, ऐसा रहता है यहाँ का सिस्टम।
Generally semi skilled और low skilled labour is hired through contractor. Obviously जो सेमी स्किल्ड या फिर लो स्किल्ड होते हैं, अनस्किल्ड होते हैं, उन लोगों की हायरिंग इस तरह से होती है। Labour contractors are employees of an organisation. Labour will leave if the contractor himself leaves the organisation. Okay, basically बोल रहे हैं कि भैया ये लेबर आपकी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर के थ्रू आती है, तो अगर कॉन्ट्रैक्टर चला गया तो लेबर भी चली जाएगी, ऐसे मान के रखो। आप डायरेक्टली लेबर के साथ कोई कांटेक्ट नहीं कर रहे, you need to understand आपके बीच में एक मिडलमैन है, अगर वो मिडलमैन पिक्चर से बाहर चला जाता है तो लेबर भी साथ ही साथ बाहर जाएगी। ऐसा नहीं है कि लेबर रुक जाएगी और कॉन्ट्रैक्टर चला गया, ऐसा नहीं होता, साथ चलता है उनका सिस्टम। Then ninth है हमारा एडवर्टीजमेंट ऑन टीवी। ये बहुत कम लोगों को करते हुए देखा है मैंने, लेकिन टीवी पे आप एडवर्टीजमेंट दे रहे हो कि हमारे यहाँ पे वैकेंसी है, किसी को ज्वाइन करना हो तो कर लो, बहुत ज़्यादा खर्चा आ जाएगा वैसे इसमें। Vacant posts are advertised on television. Complete details including requirement, eligibility, last date, etc. are displayed in advertisement. Usually advertisement, uh, news channels के उसमें होती है, वैसे बहुत ही कम देखी है मैंने ऑनेस्टली, मतलब टीवी सीरियल्स के बीच में तो कहाँ ही वो वैकेंसी का वो देंगे, बट न्यूज़ चैनल्स पे जो एडवर्टीजमेंट चलती रहती है साइड में न्यूज़ के, उन सब में आप दे सकते हो, जिसमें आप पूरी इन्फॉर्मेशन मेंशन कर देते हो कि कौन चाहिए, किस पोस्ट के लिए चाहिए, क्या क्वालिफिकेशंस आप एक्सपेक्ट कर रहे हो, कितना रेमुनरेशन आप पेमेंट पे देने करने वाले हो। मतलब यूजुअली ये एग्जैक्ट अमाउंट नहीं बताते, एक रेंज बता देते हैं। फिर है वेब पब्लिशिंग। आज की डेट का बेस्ट तरीका इंटरनेट। इंटरनेट पे पोस्ट कर दो, ये ये वैकेंसी है। लाइक आप फेसबुक देखो, फेसबुक पे there is this column जिसमें आप जॉब्स, जॉब्स वाला कॉलम होता है, कभी देखना, मतलब देखा ही होगा। तो उसमें क्या होता है, उसमें आप बहुत सारी, मतलब आप अपनी तरफ से एडवर्टीजमेंट दे सकते हो कि हमारे यहाँ पे वैकेंसी है। मैंने खुद भी बहुत बार दिया है इंटर्न्स विंटर्न्स के लिए। तो उसमें क्या होता है, आपको फेसबुक के थ्रू ही डीएम्स में ही मैसेजेस आ जाते हैं कि we want to apply, that's our CV. Option भी होते हैं बहुत सारे ऑटोमेटेड कि सीवी अपलोड करो, ये करो, वो करो। तो इंटरनेट के थ्रू भी, बहुत सारी वेबसाइट के थ्रू भी आप ये काम कर सकते हो, फेसबुक इंस्टाग्राम के थ्रू भी आप कर सकते हो। आप इंस्टाग्राम पे देखो आजकल स्पॉन्सर्ड एड चल रही होती है, we are hiring, we are hiring, कभी देखना, नोटिस करना, मुझे दिन में दस बार दिखती है ऐसी ads. Job seekers post their relevant details along with their updated resume on the website. Okay, जो भी जॉब सीकर होता है जिसको दिखता है कि हाँ यार ये अच्छी वैकेंसी है, तो वो क्लिक करके उसी के थ्रू एनरोल करने लग जाता है। तो इस तरह से हमारे सारे एक्सटर्नल सोर्सेज ऑफ Recruitment यहाँ पे ख़त्म होते हैं। कौन-कौन से थे? दस हैं टोटल। फर्स्ट हमारा है डायरेक्ट Recruitment, जिसमें आप ऑर्गेनाइजेशन के बाहर ही नोटिस लगा देते हो, जिसको देख के लोग बाग इंटरव्यू वाले दिन आ जाते हैं। कैजुअल कॉलर मतलब पुराने वाले लोग जिनको उस टाइम पे आपने सेलेक्ट नहीं किया था, उनका रेज्यूमे रख लिया था, तो आप उनको दोबारा कॉल करके बुला रहे हो। एडवर्टीजमेंट में, न्यूज़पेपर में या फिर जर्नल्स में, ट्रेड जर्नल्स में आप, अ, पूरी इन्फॉर्मेशन देते हो कि यहाँ पे ये वैकेंसी है। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज, गवर्नमेंट द्वारा रन की हुई एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज जो कि जॉब सीकर्स और जॉब प्रोवाइडर्स को मिलाने का काम करते हैं। प्लेसमेंट एजेंसीज प्राइवेट होती हैं, ये भी यही काम करते हैं कि जॉब सीकर्स को जॉब प्रोवाइडर से मिलवाने का काम करती है। कैंपस Recruitment मतलब कॉलेज में जाके ग्रेजुएट्स जो लास्ट ईयर में है उनको तुम हायर करने की कोशिश करते हो। रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉयज़ मतलब ऑलरेडी एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ को तुम बोल रहे हो कि रिकमेंड कर भैया कोई है तेरे जान पहचान वाला तो। लेबर कॉन्ट्रैक्टर बोले तो एक कॉन्ट्रैक्टर जिसने अपने अंडर लेबर रखी हुई है, तो आपको अगर अपने यहाँ पे लेबर लगवानी है तो आप डायरेक्ट कॉन्ट्रैक्टर को बोलते हैं, वो लेके आ जाता है। एडवर्टीजमेंट ऑन टीवी, टीवी के ऊपर एडवर्टीजमेंट देते हैं ये कि ये ये वैकेंसी है इस इस पोस्ट के लिए, ये ये करना है, ये क्वालिफिकेशन है। वेब पब्लिशिंग बोले तो इंटरनेट के थ्रू जब आप वैकेंसी फिल करने के बारे में सोचते हैं तो वह वेब पब्लिशिंग, पब्लिशिंग कहलाई जाती है। That's it. चलिए अब हम पढ़ते हैं merits and demerits of internal sources. मतलब हमने ये तो जान लिया इंटरनल सोर्सेज कौन-कौन से होते हैं, एक्सटर्नल सोर्सेज क्या-क्या होते हैं, लेकिन इनके प्रोज एंड कॉन्स भी तो जानना ज़रूरी है, इनके मेरिट्स और डीमेरिट्स भी तो जानना ज़रूरी है। काफ़ी हद तक मैंने बीच में ही आपको एक्सप्लेन कर दिया था किसी भी पॉइंट का प्लस और माइनस, लेकिन यहाँ पे इंटरनल सोर्स ओवरऑल का माइनस और प्लस पढ़ेंगे। तो ये मेरिट्स पहले पढ़ते हैं, फिर हम पढ़ेंगे डीमेरिट्स। देखिए क्या बोलते हैं ये। देखिए मेरिट्स में फर्स्ट पॉइंट है promotion of one will lead to a chain of promotion which actually inspires employees to work with commitment. अच्छा चलो, मैं एक टीचर हूँ, ठीक है, अभी सब्जेक्ट्स की बात नहीं करते, मैं एमबी की एक टीचर हूँ। मैंने थोड़ा बढ़िया काम किया, एमबी ने बोला नहीं पायल मैम को तो प्रमोशन देना बनता है, तो उन्होंने मुझे प्रमोशन दे दिया। अब जो बाकी टीचर्स हैं वो भी तो सोचेंगे ना यार पायल मैम को प्रमोशन मिला, शायद हम भी अच्छा काम करें तो हमें भी प्रमोशन मिल जाए, है ना। वैसे यहाँ पे सारे टीचर्स बहुत अच्छा काम करते हैं। This is one just example जिसमें मैं अपनी खुद की तारीफ करती रहती हूँ, मेरी आदत है, राइट। सो, अगर एक को प्रमोशन मिलेगा, दूसरे लोगों को इंस्पिरेशन मिलेगी कि यार अगर हम भी अच्छा काम करके दिखाएँगे तो हमें भी प्रमोशन मिलेगा, जिससे क्या होगा, ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन का भला होगा। कैसे होगा कि भैया बाकी सारे लोग पूरे एनर्जी के साथ काम कर रहे हैं, सब बढ़िया चल रहा है, तो ऑर्गेनाइजेशन तो खुश होगी ही होगी ना। सेकेंड बोलते हैं filling jobs internally is cheaper than hiring fresh candidates from outside. मैंने अभी आपको एक्सटर्नल सोर्स से किस किस तरह से हायरिंग हो सकती है उसके बारे में बताया। आपने नोटिस किया होगा हर किसी में थोड़ा ना थोड़ा खर्चा तो आता ही है, आता ही है, राइट। तो ऐसे में ये वाला इंटरनल सोर्स कितना ज़्यादा सस्ता पड़ेगा आपको, क्योंकि आप ऑर्गेनाइजेशन के ही एक बंदे को इधर से उधर कर रहे हो और अपनी जॉब वैकेंसी फिल करवा रहे हो। कोई खर्चा आया, कोई एडवर्टीजमेंट दी तुमने, कहीं तुमने इंटरनेट पे या टीवी पे डाला, नहीं डाला, तुमने कॉन्ट्रैक्टर को हायर किया, प्लेसमेंट एजेंसीज को बोला, नहीं बोला, तुमने डायरेक्टली ऑर्गेनाइजेशन के अंदर के इंसान को ही इस्तेमाल किया है। सो ऐसे में ये तुम्हें थोड़ा सा चीप पड़ता है। Candidates are already known to the organization and uh, evaluation of candidates can be done accurately and easily. भैया जो बंदा है कभी भी कोई ऑर्गेनाइजेशन को नया नया ज्वाइन करता है तो उसको थोड़ा सा टाइम लगता है सेट होने में। मतलब अगर आप एक्सपेक्ट करो वो ज्वाइन करते ही एकदम काम करना शुरू कर दे, वो भी प्रो वे में, तो दैट्स नॉट पॉसिबल। कोई भी नया इंसान आएगा उसको थोड़ा जेलअप होने में, अपने आप को अडेप्ट करवाने में ऑर्गेनाइजेशन में टाइम लगता है। बट यहाँ ये फैसिलिटी है क्योंकि वो तुम्हारे यहाँ का पुराना ही इंसान है तो उसे जेलअप होने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि वो तो ऑलरेडी जेल्ड अप है, राइट? और वो ऑलरेडी अडेप्ट अडेप्ट कर चुका है तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन से, तो उसको एक्स्ट्रा कोई टाइम नहीं लगने वाला। इसके बाद नेक्स्ट मेरिट है Internal transfers help prepare a person for higher positions. Employees are already familiar with the working pattern of an organization and no induction training की आवश्यकता नहीं पड़ी पड़ती, क्योंकि उसको पहले से ही पता है कि भैया क्या क्या हो रहा है ऑर्गेनाइजेशन में। और ये भी होता है कि ऑर्गेनाइजेशन के लिए तो अच्छा है ही है कि इंटरनली चीप तरीके से आपने वैकेंसी फिल कर ली है, कैंडिडेट के लिए भी अच्छा है क्योंकि अभी तक मैं दूसरे डिपार्टमेंट में काम कर रही थी, मैं वहाँ की चीज़ें सीख रही थी, अब मुझे इस डिपार्टमेंट में ट्रांसफ़र कर दिया गया, अब मैं यहाँ की चीज़ें सीखूंगी। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो मेरी नॉलेज लेवल बढ़ रही है, मैंने एक डिपार्टमेंट का नहीं बल्कि दो डिपार्टमेंट्स का काम साथ में सीख लिया है। ऐसे बोलिए कि अभी मैं सिर्फ यहाँ पे Business Studies पढ़ा रही हूँ, कल मुझे यहाँ पे कुछ और भी पढ़ाने का मौका मिल जाता है, तो मेरे को दो चीज़ें एक साथ सीखने का मौका मिला, मतलब दो चीज़ें एक साथ पढ़ाने का मौका मिला, मेरी खुद की नॉलेज लेवल भी बढ़ेगी, मेरी खुद का एक्सपीरियंस भी बढ़ेगा, बहुत सारी चीज़ें होंगी, तो पर्सनल ग्रोथ भी होती है एम्प्लॉयज़ की। देन है shifting workforce from surplus departments to departments having shortage of workforce. जिस डिपार्टमेंट में ज़्यादा लोग हैं वहाँ से उठा के एक इंसान को उस डिपार्टमेंट में डालना जहाँ पे कम लोग हैं, ये भी तो एक प्लस पॉइंट ही हो गया। कैसे हो गया कि भैया देखो, जहाँ पे ओवर Staffing थी, मतलब ज़्यादा लोग काम कर रहे थे डिपार्टमेंट में, उतने रिक्वायर्ड नहीं थे, वो भी ठीक करना था आपको। ऐसा तो है नहीं आप ऐसा होने देते चलते रहने देते, एफिशिएंसी लोगों की चल कम हो जाती, तो ऐसे में आपको एक इंसान को तो निकालना ही था वहाँ से। अब उसको निकाल के जॉब से बाहर निकालना आपकी कंपनी के लिए थोड़ा सा नेगेटिव हो सकता था, क्योंकि किसी भी कंप मतलब कोई भी कंपनी अगर कभी भी अपने एम्प्लॉयज़ को ऐसे ही बिना मतलब के बाहर निकाल देते जस्ट बिकॉज उनके यहाँ पे ओवर Staffing हो गई है, तो वो कंपनी के नाम पे थोड़ा सा धब्बा लग जाता है, थोड़ा सा उसकी गुडविल पे काम मतलब यू नो पॉइंट उठ जाते हैं। सो बेसिकली आपने यहाँ पे वो पॉइंट उठने से रोक लिया क्योंकि आपने वहां से उठा के उसको दूसरे डिपार्टमेंट में डाल दिया जहाँ पे कमी थी लोगों की, ठीक है। फिर अब इंटरनल के आई गेस मेरिट्स सारे कंप्लीट हो गए हैं, पांच मेरिट्स हैं। Now let's talk about the demerits. मैं इधर आ जाती हूँ ताकि आप और आसानी से देख सकें। Scope for induction of fresh talent is reduced. भैया देखो, पुराने घिसे पिटे इंसान को तुम ऑर्गेनाइजेशन में दूसरे काम पे रख रहे हो, इससे क्या हो रहा है, जो फ्रेश टैलेंट तुम्हारे यहाँ पे आ सकता था वो आने से रुक गया। अब जब हम एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करते रहते हैं ना ओवर द टाइम, तो ये ना ह्यूमन टेंडेंसी है कि हम ना एक टाइम के बाद थोड़े से लिथार्जिक, थोड़े से यूज टू, थोड़े से रिलैक्स ऐसे हो जाते हैं। लेकिन कोई नया इंसान आता है तो वो एनर्जी से फिल आता है, तो वो खुद तो आएगा एनर्जी के साथ filled and at the same time वो दूसरे लोगों को भी एनर्जी देगा, क्योंकि अगर एक बहुत एनर्जेटिक होकर काम करे तो बाकी सबको भी एनर्जी आती है। ऐसा होता है, मैं कभी आऊँ ना ऑर्गेनाइजेशन में, मतलब मैं जब एंट्री करती हूँ तो मैं यूजुअली लंच टाइम के थोड़े से देर पहले करती हूँ, तो ना कई बार उन लोगों के मूड से मेरा मूड इन्फ्लुएंस हो जाता है। जब मैं देखती हूँ बहुत एनर्जी के साथ लोग बाग बैठे हुए हैं तो मैं भी हाय हे हाय ये करते हुए आती हूँ और मैं फिर लहराते लहराते अपना लेक्चर बहुत आराम से ईजिली रिकॉर्ड कर लेती हूँ। लेकिन जब मैं आती हूँ और सारे डल बैठे हैं, कोई हाय हेलो नहीं है, यूँ एकदम बिल्कुल ही होता है, तो मैं कैबिन तक आते आते मेरे को इतनी बुरी हालत हो जाती है, मैं खुद ही इतना मतलब एनर-, लो एनर्जी वाली हो जाती हूँ। तो बहुत इन्फ्लुएंस पहुंचता है वाइब्स से। कोई इंसान कैसी वाइब्स दे रहा है, कोई एनर्जी वाली वाइब्स दे रहा है तो आपके अंदर भी एनर्जी आ जाती है। तो फ्रेश टैलेंट नहीं आ पाता अगर इंटरनल सोर्स से हम क्या करते हैं, Recruitment करते हैं, तो जिस, जिसकी वजह से एनर्जी समटाइम्स लो हो जाती है लोगों की और उतना अपडेटेड इन्फॉर्मेशन वाला इंसान नहीं रहता। टाइम बाउंड प्रमोशंस में मेक एम्प्लॉयज लेथार्जिक। अच्छा भाई, कई कई जगह ना यूं होता है कि तीन साल बाद आपको प्रमोशन मिलेगा, हर तीन साल बाद आपको प्रमोशन मिलेगा। जैसे बैंक्स होते हैं, बैंक्स में ये प्रॉब्लम वो चलती है कि भैया हर तीन साल में एक इंसान को प्रमोशन मिलेगा, वो अपनी पोजीशन से ऊपर वाली पोजीशन पे आएगा, नीचे वाला उसकी पोजीशन पे आएगा। इससे क्या होगा, जब आपको पता है कि हर तीन साल में मिलता ही है प्रमोशन, तो क्यों मेहनत करनी है। एक होता है कि भैया परफॉर्मेंस बेस्ड प्रमोशन मिल रहा है कि आपकी परफॉर्मेंस अच्छी जा रही है तभी आपको प्रमोशन मिलेगा। एक होता है कि भैया क्योंकि तुम इस ऑर्गेनाइजेशन में इतने सालों से हो इसलिए तुम्हें प्रमोशन मिलता जा रहा है, तो ऐसे में वो इंसान कभी भी एनर्जी से फिल्ड नहीं रहेगा, वो थोड़ा लेथार्जिक हो जाएगा, यार कुछ भी करे प्रमोशन तो अपन को मिलना ही मिलना है, तो वो एटीट्यूड आ जाता है इंसान में। Then है new organisation always need to go beyond internal sources. अच्छा भैया इंटरनल सोर्स तो तभी पॉसिबल है ना जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन ऑलरेडी एग्जिस्टिंग होएगी। What if तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन कल खुली हुई है, मतलब कल खुली है, जब तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन ही कल खुली है तो तुम्हें प्रमोशन, ट्रांसफर ये वाले ऑप्शन है ही कहाँ तुम्हारे पास, तुम्हें तो नए इंसान हायर करने पड़ेंगे ना। तो नई ऑर्गेनाइजेशन के लिए इंटरनल सोर्स बिल्कुल भी आप नहीं बैठता, लॉजिक ही नहीं बनाता because. चलिए नेक्स्ट है हमारे मेरिट, सॉरी नेक्स्ट डीमेरिट है हमारा, since everyone is already well familiar with the skills and knowledge of others there is very less scope of competition. क्योंकि पहले से ही सबको सबकी स्किल्स और उसके बारे में पता रहता है इंटरनल में, तो फिर कंपटीशन वाला वो नहीं आता। कंपटीशन में जैसे मैंने आपको फर्स्ट पॉइंट बोला था कि एनर्जी, नया बंदा आया तो वो नई एनर्जी लेके आया, तो उसको देख के उससे कम्पीट करना आप शुरू करेंगे तो आपके अंदर भी एनर्जी आ जाएगी। जब कोई नया टीचर आए, फर्स्ट से मैं बोलती हूँ किसी एक सब्जेक्ट का, और वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, बहुत एनर्जी से परफॉर्म कर रहा है, उसकी लगातार तारीफ हो रही है, तो ऐसे में बाकी सब भी तो सोचेंगे ना यार ये, ये तो हमें टक्कर देने आया, अब हमें भी उतना करना पड़ेगा, होता है ना, बस वही चीज़ है। Then too many transfers reduce productivity due to change in pattern, workflow and non-familiarity with the type of work allotted. जब हम ज़रूरत से ज़्यादा ट्रांसफ़र कर दे तो प्रोडक्टिविटी डिक्लाइन हो जाती है। मतलब ऐसे मानो दो महीने तुमने एक इंसान को एक डिपार्टमेंट में रखा, उसके बाद तीन महीने दूसरे डिपार्टमेंट में रखा, उसके बाद चार महीने तुमने दूसरे डिपार्टमेंट में रखा। वो बेचारा बोलेगा यार क्या मेरे को फुटबॉल समझ रहे हो क्या, यहाँ से भी मार रहे हो, वहाँ से भी मार रहे हो, वहाँ से भी मार रहे हो, क्या दिक्कत है तुम्हारी। तो वो इंसान की प्रोडक्टिविटी आहिस्ता आहिस्ता डिक्लाइन होने लग जाएगी। और माइट भी हो सकता है फ्रीक्वेंटली अगर तुम उसका ट्रांसफर करो तो वो एक जगह का ही अच्छे से नहीं सीख पाया, दूसरी जगह का भी नहीं अच्छे से सीख पाया, तो तीसरी जगह क्या ही कर लेगा। होता है ना, जब आप फ्रीक्वेंटली एक से दूसरे में उसका ट्रांसफर करते जा रहे हो, वो एक जगह का अच्छे से नहीं सीख पा रहा, तो ओवरऑल उसकी ग्रोथ कैसे होगी। हमने इसे पॉजिटिव पॉइंट कब बताया था, जब वो हर जगह का अच्छे से सीख पाया है, उसके बाद वो ओवरऑल ग्रो कर रहा है। लेकिन वो अगर कहीं पे भी अच्छे से सीख नहीं पाएगा, उसको प्रॉपर टाइम नहीं मिलेगा सीखने का, तो ऑब्वियसली वो ओवरऑल ग्रो भी नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो that's also a negative point. चलिए now let's talk about the merits and demerits of external sources. पहले अगेन हम मेरिट्स के बारे में बात करेंगे, फिर हम डीमेरिट्स पे जंप करेंगे। मेरिट्स में फर्स्ट ये बोलते हैं helps in filing, finding qualified and trained personnel. मतलब देखो, अगर तुम्हें ट्रांसफर और प्रमोशन करना पड़े तो कभी-कभी हो सकता है वो इंसान उतना ज़्यादा बढ़िया नहीं था, बट तुम्हें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा कि यार ट्रांसफ़र ही कर सकते हैं, अभी एक्सटर्नल सोर्स से नहीं हायर कर सकते। तो वहाँ पे तुमने ऐसी अपॉर्चुनिटी खो दी जो शायद तुम्हें मतलब और बढ़िया इंसान दिलवा सकती थी। एक्सटर्नल का फर्स्ट पॉइंट यही हो जाता है पॉजिटिव में कि भैया यहाँ पे तुम्हें एक तो फ्रेश टैलेंट मिलता है, जो तुम्हें चाहिए, जो तुम एक्सपेक्ट कर रहे हो, जो पोस्ट के बारे में तुम, जिसके बारे में तुम वे-, मतलब जिस वे-, जिस पो-, जिस वेकेंट पोस्ट के लिए तुम लोग ढूंढ रहे हो, उसमें क्या क्वालिफिकेशन तुम एक्सपेक्ट कर रहे हो, एग्जैक्टली तुम्हें वही मिलने का स्कोप होता है। तो ये एक तरीके से बे-, बेटर वे है। वाइडर चॉइस फॉर सिलेक्शन, बहुत चॉइस मिल जाती है। अब इंटरनल फिल करना है तो दस एम्प्लॉयज है, दस में से ही चुनना पड़ेगा, लेकिन एक्सटर्नल से करें तो भैया दुनिया में तो कितने सारे लोग हैं, माइट भी कितने भी आ जाए तुम्हारे दर पे मांगते हुए क्या एम्प्लॉयमेंट। तो वाइडर चॉइस मिल जाते हैं, बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। Brings fresh talent in the organisation, बिल्कुल नया नया फ्रेश टैलेंट तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन में आ सकता है। जैसे कैंपस प्लेसमेंट में से बिल्कुल ग्रेजुएशन किया अभी उस इंसान ने, अभी सब कुछ नया नया सीखा, वही तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन में आ गए, सोच लो। ओके, इसमें बस उतने ही थे मेरिट्स और डीमेरिट्स, मतलब तीन तीन ही है। Let's talk about demerits. Dissatisfaction among existing staff as it reduces chances of promotion of existing staff. अब भाई देखो, मेरे ऊपर एक इंसान था, ठीक है, अब उसने रिटायरमेंट ले ली और मैं एक्सपेक्ट कर रही थी उसकी पोस्ट मुझे मिलेगी, मेरा प्रमोशन होगा, लेकिन आपने उठा के किसी बाहर वाले को लाके वहां पे रख दिया। मेरे को कैसा लगेगा ना, मुझे लगेगा क्या है ये, मेरा प्रमोशन खा गया ये इंसान। तो ऐसे में ऑलरेडी एग्जिस्टिंग जो एम्प्लॉयज होते हैं, जो प्रमोशन एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, जो खुद की ग्रोथ एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं, उनको थोड़ा सा नेगेटिव फील आने लग जाता है। Costly process as money is spent on advertisement of job vacancy and further processing application. थोड़ा सा कॉस्टली पड़ता है ऑब्वियसली, इंटरनल में तो कोई कॉस्ट ही नहीं आ रही थी, बट एक्सटर्नल में एडवर्टीजमेंट दोगे, तुम ये करोगे वो करोगे, तो थोड़ा तो कॉस्टली पड़ेगा ही यार तुम्हें।
Lengthy process और time is consumed in notifying. Okay, hire करने में थोड़ा सा टाइम लगता है। What if तुम्हें कल ही चाहिए, कल ही चाहिए तुम्हें नए, मतलब इस पोस्ट पे कोई ना कोई बैठा हुआ, तो ऐसे में फिर ये तो बहुत टाइम टेकिंग प्रोसेस होती है ना। पहले तुम जॉब एप्लीकेशन डालो, मतलब वो करोगे, लोगों को बताओगे वैकेंसी के बारे में, फिर वो अप्लाई करेंगे, फिर उनमें से सेलेक्ट करोगे, तो काफ़ी लेंदी पड़ जाता है। लेंदी पड़ता है, कॉस्टली पड़ता है, and at the same time dissatisfaction फैलाता है लोगों के बीच में जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग है। पॉजिटिव में फ्रेश टैलेंट आता है, ज़्यादा चॉइसेस मिलती हैं और आप राइट, मतलब राइट क्वालिफिकेशन के साथ जो इंसान है उसको हायर कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारा Recruitment वाला सेक्शन यहाँ पे ख़त्म होता है। मैं आपको बता दूं इसी एक वीडियो में हमने क्या-क्या पढ़ा है। इसी एक वीडियो में हमने Staffing के बारे में पढ़ा है, Staffing के इंपॉर्टेंस के बारे में पढ़ा है, Staffing प्रोसेस और Staffing और HRM में क्या डिफरेंस है वो पढ़ा है। उसके बाद सेकंड सेक्शन में हमने Recruitment के बारे में पढ़ा है, इंटरनल सोर्स, एक्सटर्नल सोर्स, उसके मेरिट्स डीमेरिट्स टाइप्स के बारे में पढ़ा है। एंड अब हम इसका थर्ड पार्ट शुरू करने वाले हैं, that is selection. मतलब Recruitment और सिलेक्शन कुछ अलग नहीं है, Staffing प्रोसेस का ही एक हिस्सा है। Staffing में एक स्टेप आता है Recruitment का, सिलेक्शन का, उन्हीं में ही बहुत सारी डिटेलिंग थी, वो सारी चीज़ें हम पढ़ के आए हैं। एंड अगेन टेलिंग यू, अगर आपको थोड़ा सा फास्ट लग रहा है मेरा pace, do let me know in the comment section. I am just making you people revise this chapter क्योंकि ऑलरेडी मैंने ये चैप्टर पढ़ाया हुआ है। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आप पहले प्लीज़ वो Staffing चैप्टर का जो वीडियोस हैं ऑलरेडी एग्जिस्टिंग उन्हें देखिए, उसके बाद इस पे आइएगा, क्योंकि वहाँ मैंने बहुत डिटेल में हर एक चीज़ को एक्सप्लेन किया है। यहाँ मैं सिर्फ उसका रिविजन करा रही हूँ आपको। चलिए सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होता है वो देखते हैं। इसमें सबसे पहला स्टेप आता है preliminary screening, then selection test, then personal interview, then background check, then selection decision, then medical examination, job offer, employment contract. मैं एक एक करके सारे स्टेप्स को बताती हूँ आपको। सी, जब आपको Recruitment के थ्रू बहुत सारे ऑप्शंस आते हैं तो आप उनमें से पहले छांटने वाला काम करते हो, राइट? मतलब क्या है, जो नहीं, बिल्कुल नहीं मैच कर रहे हैं उनको रिजेक्ट करने वाला काम करते हो। तो प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग में हम बस यही छांटते हैं कि कौन से ऐसे इंडिविजुअल हैं जिनको अगले स्टेप तक ले जाना है और कौन से ऐसे इंडिविजुअल हैं जिनको यहीं से गुड बाय बोलना है। ये थोड़ा सा नेगेटिव कंसिडर किया जाता है because इसमें मेन फोकस होता है लोगों को हटाना, लोगों को हटाना इन अ वे कि जो अप्रोप्रिएट नहीं है, जो सही नहीं है इस पोस्ट के लिए, उनको तुम हटा रहे हो, और जो तुम्हें लगता है कि हाँ इस पोस्ट के लिए सही है उनको तुम आगे की प्रोसेस के लिए लेके जा रहे हो। सो प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग हिंदी में बोलूँ तो छांटना होता है। जैसे हम क्या करते हैं, हम फ्रूट्स लेने जाते हैं तो बहुत सारे वो पड़े होते हैं फ्रूट्स, हम उनमें से छांटते हैं जो बेस्ट हमें लगते हैं, राइट? तो प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग बिल्कुल वैसा ही होता है।
Then selection test, मतलब यहाँ पे इंसान का टेस्ट लिया जाता है। इसमें बहुत अलग अलग किस्म के टेस्ट होते हैं, हम सबके बारे में बात करेंगे। यहाँ बेसिकली क्या होता है कि टेस्ट लिया जाता है इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड कि इंसान की कित मेंटल स्थिति कैसी है, मतलब कितना बढ़िया है, इंटेलिजेंट है कि नहीं है, स्मार्ट है कि नहीं है, हर एक चीज़ चेक करने के लिए टेस्ट कंसिडर कंडक्ट करवाया जाता है। जो लोग टेस्ट पास कर लेते हैं उनको फिर नेक्स्ट स्टेप के लिए लिया जाता है, जो होता है पर्सनल इंटरव्यू। देखो भैया, टेस्ट में तो हो सकता है नकल वकल कर लियो, कहीं से ना कोई ना कोई जुगाड़ कर लियो, लेकिन पर्सनल इंटरव्यू में सारा कच्चा चिट्ठा खुल जाता है, क्योंकि वहाँ पे आपके सामने वो इंसान बैठा है, आप उससे कंटिन्यूसली क्वेश्चन पूछ रहे हैं, तो आपको पता चल जाएगा वो इंसान लायक है भी कि नहीं है। तो पर्सनल इंटरव्यू होने के बाद अगर आपको इंसान पसंद आ जाता है तो उसके बैकग्राउंड चेक किए जाते हैं, मतलब पहले कहाँ काम करता था, पिछली जॉब से निकाला तो नहीं गया, कोई नेगेटिव रिव्यूज़ तो नहीं है लोगों के इसके बारे में। देन सिलेक्शन डिसीजन लिया जाता है कि हाँ यार इसको अपन पक्का कर रहे हैं, फाइनल कर रहे हैं। मेडिकल एग्जामिनेशन करवा लेते हैं इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड कि सही है ना हालत, क्योंकि आजकल पता नहीं चलता किसका क्या हो जाता है। मान लो कोई इंसान है जिसको आपने हायर किया है और बहुत सारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ तुमने उसके सर पे दे दी और वो बहुत अच्छा भी परफॉर्म कर रहा है, लेकिन एक दिन सडनली पता लगा इसको तो बहुत भारी बीमारी थी और ये तो मरने वाला है। तो ऐसे सिनेरियो में तुम्हारे ऑर्गेनाइजेशन को तो एकदम धक्का पहुँचेगा, क्योंकि तुमने उतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसको दे के रखी, अब तुम्हें दोबारा से वो प्रोसेस पूरी शुरू करनी पड़ेगी। तो मेडिकल एग्जामिनेशन काइंड ऑफ आजकल बहुत ज़रूरी हो गया, ज़्यादातर मतलब ऑफिसेज में होता ही है, तो यहाँ पे भी होगा। फिर जॉब ऑफर, मतलब आप उसे मतलब एक फॉर्मल तरीके से इन्फॉर्म कर रहे हैं कि भैया you got selected, आपको इस इस डेट से ज्वाइन करना है, let us know आप इंटरेस्टेड हैं कि नहीं हैं। उसके बाद आपका जब मतलब सामने वाले की तरफ से जब रिप्लाई आ जाता है, वो अग्री कर देता है कि हाँ मैं इस ऑप्शन मतलब इस पर्टिकुलर डेट को आपको ज्वाइन करने के लिए आ जाऊंगा, फिर एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है। कॉन्ट्रैक्ट में क्या लिखा जाता है, उसमें लिखा जाता है तुम्हें कितनी सैलरी मिलेगी, महीने के कौन से दिन पे तुम्हें सैलरी मिलेगी, तुम्हारी क्या ऑब्लिगेशन बनती है इस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते करते, राइवल से मिल गए तुम तो तुम्हारे ऊपर क्या क्या हो सकता है, और जितनी भी रिलेटेड चीज़ें होंगी वो सारी की सारी इसमें लिखी जाएंगी। क्या क्या you know remuneration में क्या क्या आएगा, एक्स्ट्रा इंसेंटिव्स क्या क्या मिल सकते हैं, कब मिलेंगे, क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, क्या चाहते हैं, वो सारी चीज़ें इसमें लिखी रहते हैं, ठीक है। तो इस तरह से पूरी सिलेक्शन प्रोसेस चलती है कि सबसे पहले छांटने वाला काम होता है, फिर टेस्टिंग की जाती है, उसके बाद उनसे one to one personal interview लिया जाता है, फिर उनके बैकग्राउंड चेक किए जाते हैं। अच्छा, ये सबका नहीं होता कि तुम बोल रहे हो प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग में जितने लोग होंगे उन सबका सिलेक्शन टेस्ट होगा, नहीं। प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग से में तो बहुत सारे लोग होंगे, उनमें से छटके कुछ यहाँ आएंगे, उनमें से छटके कोई यहाँ रहेगा, उसका बैकग्राउंड चेक होगा। फिर बैकग्राउंड चेक अगर मान लो तुमने दो तीन लोग सेलेक्ट किए हैं पर्सनल इंटरव्यू में, बैकग्राउंड चेक किया, उनमें से कोई पसंद नहीं आया, कोई आ गया, तो यहाँ पे तुम फाइनल डिसीजन ले रहे हो काइंड ऑफ, और उसके बाद उनका मेडिकल एग्जामिनेशन करवा के जॉब ऑफर दे रहे हो, और जॉब ऑफर वो सेलेक्ट मतलब अब वो कर लेते हैं, एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो फिर तुम उन्हें एम्प्लॉयमेंट वाला कॉन्ट्रैक्ट दे देते हो, पकड़ा देते हो, ठीक है।
सो, यहाँ पे पूरी प्रोसेस लिखी हुई है। प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग में they say it helps in eliminating candidates who do not fill the basic criteria and qualifications required. यहाँ पे जो फोकस में लाने वाला वर्ड है वो ये है, एलिमिनेटिंग, मतलब ऐसे, अ, लोगों को निकालना, साइड करना जो बिल्कुल फिट नहीं बैठ रहे हैं। Candidates whose application are selected are called for the preliminary interview. Okay, मतलब, अ, सॉरी, प्रिलिमिनरी टेस्ट होगा। जिनके भी कैंडिडेट्स की एप्लीकेशन सेलेक्ट की जाती है प्रिलिमिनरी स्क्रीनिंग के बाद, उनको फिर आगे के टेस्ट के लिए बिठाया जाता है। A written test is conducted. Sometimes written test नहीं होता और कोई तरीका होता है, कोई एक्टिविटी कंडक्ट करा लेते हैं। आजकल ना बहुत अलग-अलग तरीके निकल गए। पहले तो क्या होता था, कुछ क्वेश्चंस होते थे उसके आंसर करो, हम देख लेंगे तुम इंटेलिजेंट हो कि नहीं हो। लेकिन आजकल बहुत अलग-अलग तरीके आ गए हैं प्रैक्टिकल नॉलेज चेक करने के, आपका एप्टीट्यूड चेक करने का, बहुत सारी चीज़ें। तो एक्टिविटीज़ के बेसिस पे वो जज करते हैं कोई इंसान कितना फुर्तीला है, कोई इंसान कितना सही है इस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए। तो सिलेक्शन टेस्ट में यूजुअली टेस्ट रहता है और इसमें कौन-कौन से टेस्ट आते हैं वो मैं आपको बता देती हूँ। Uh, it says intelligence test, मतलब दिमागी तौर पे कितने इंटेलिजेंट हो तुम, वो टेस्ट करने का ये टेस्ट रहता है। इसके बाद एप्टीट्यूड, मतलब कितना अच्छा बढ़िया एप्टीट्यूड तुम्हारा है, कितना कैलिबर, कितना स्किलफुल तुम हो सकते हो और नई स्किल सीखने की कितनी उम्मीद है। पर्सनालिटी टेस्ट, तुम्हारी ओवरऑल पर्सनालिटी कैसी है, एक इंडिविजुअल की ओवरऑल पर्सनालिटी किस तरह की है। तुम डल ऐसे हताश यूँ हो के हो गए तो पर्सनालिटी टेस्ट में तुम्हें साइड कर देंगे कि भैया ये ऑफिस में आ गया ना, फालतू में लेजीपन फैला देगा। वो होता है ना, एक उबासी ले रहा हो तो दूसरे को भी उबासी आ जाती है, यॉन करता है तो दूसरा भी यॉन करने लग जाता है, राइट, ऐसा ही होता है ना। तो वही है कि अगर एक इतना डल इंसान ऑर्गेनाइजेशन में आ गया, बाकी सबको भी डल बना देगा, तो वो चीज़ हम नहीं चाहते। तो पर्सनालिटी टेस्ट में हम देखते हैं ओवरऑल पर्सनालिटी कैसी है। अगर कोई बहुत बड़ी पोस्ट है, इसको प्रेजेंट करना है, प्रेजेंटेशंस दे के आनी है, तो ऐसे में we want ना कोई ऐसा बढ़िया मतलब फॉर्मली ड्रेस्ड और अच्छा एटीट्यूड रखने वाला इंसान हो। ये थोड़ी ना किसी ऐसे कैजुअल बंदे को जो hi what's up how are you ऐसे करके बात कर रहा हो, ऐसा इंसान नहीं हम वो करेंगे। तो ओवरऑल पर्सनालिटीज यहाँ पे चेक की जाती हैं। ट्रेड टेस्ट में हम देखते हैं कि ऑलरेडी कितनी स्किल्स हैं इंसान में। Now you might be confuse between aptitude test और ट्रेड टेस्ट, क्योंकि दोनों में ही स्किल्स के बारे में बात हो रही है। बट मैं आपको बता दूं, ट्रेड टेस्ट में आपके पास ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कितनी स्किल्स है वो चेक किया जाता है, वेयर एज एप्टीट्यूड टेस्ट में आप कितनी एक्वायर करने के इच्छुक हैं, कितनी कर सकते हैं, उसके बारे में फोकस किया जाता है। तो एक ऑलरेडी एग्जिस्टिंग स्किल्स है और दूसरा कौन सा है, कितनी हो सकती हैं। फिर है इंटरेस्ट टेस्ट। भैया देखो, जिस इंसान को जो काम पसंद होता है ना, वो काम बहुत बढ़िया तरीके से करता है। जैसे मुझे पढ़ाना बड़ा पसंद है तो मैं मानती हूँ कि मैं अच्छा पढ़ा लेती हूँ, ठीक है। अब किसी इंसान को पढ़ाना पसंद नहीं है, तुम जबरदस्ती उसे पढ़ाने के लिए बोल रहे हो, तो ऐसे सिनेरियो में वो क्या अच्छा पढ़ा पाएगा? नहीं पढ़ा पाएगा। तो इंटरेस्ट चेक में हम एक इंसान का, इंडिविजुअल का इंटरेस्ट चेक करते हैं कि भैया ये इंसान इंटरेस्टेड है इस काम में कि नहीं है, तो वो चीज़ यहाँ पे होती है।
Then personal interview in depth conversation होती है इंटरव्यूअर की, मतलब इंटरव्यूअर को हम, मतलब बेसिकली जो इंटरव्यू लेता है ना उसको हम इंटरव्यूअर बोलते हैं। वो इंसान ऐसा बिठाते हैं जिसके पास खुद के पास नॉलेज होती है। ऐसा मानो एक इंजीनियर का इंटरव्यू लेना है और वो मुझे बिठा दे, भाई मेरे को खुद ही नहीं पता इंजीनियरिंग में क्या क्या होता है, तो मैं इंटरव्यू कैसे लूँगी। तो इंटरव्यूअर वो इंसान होता है जो उसको अच्छे से नॉलेज है उस पर्टिकुलर चीज़ की, वो बैठता है और वो सामने वाले को एनालाइज करता है कि क्या इसको भी नॉलेज है, इसको रखा जा सकता है कि नहीं रखा जा सकता। Candidates get a chance to have clarity regarding their salary, working condition. यहाँ पे आप पूछ सकते हैं कि सर कितनी सैलरी दोगे, बट मैं जनरली प्रेफर नहीं करती ये लाइन बोलना या लिखना, क्योंकि अगर आप फर्स्ट मुलाकात में ही सामने वाले को बोलते हो कि सर मेरी सैलरी कितनी रहेगी, तो वो बहुत ऑड साउंड करता है और ऐसा लगता है कि भैया सामने वाला इंसान इज़ वेरी लालची। दो आजकल प्रैक्टिकल ज़माना है तो कई लोग पूछ लेते हैं कि भैया व्हाट, मतलब how much we can expect from you, but there is a way of asking. You नहीं पूछ सकते सर सैलरी कितनी रहेगी, वो बहुत ऑड लगता है। ये बात अगर आपको पूछनी हो पर्सनल इंटरव्यू में तो आपको थोड़ा सा सोफेस्टिकेटेड और है ना थोड़ा बना बना के बोलना पड़ता है, मतलब सीधा नहीं बोल सकते आप। Background check, information given by the candidate is verified. अच्छा क्या होता है रेज्यूमे में ना लास्ट एक हम लिखते हैं बैकग्राउंड, तो उसमें ना हम यूजुअली ऐसे लोगों का नाम लिखते हैं जिनके पास हम पहले काम कर चुके हैं, जो हमारे बारे में पॉजिटिव बोलेंगे, हमें रेकमेंड करेंगे। तो यहाँ पे फिर उन्हें कॉल किया जाता है कि भैया तुम्हारे यहाँ पे ये बंदा काम करता था, कैसी थी इसकी परफॉर्मेंस बताना ज़रा। तो फिर सामने वाला बताता है कि ऐसी ऐसी थी, और उसके बेसिस पे you decide किया इसको रखना है कि नहीं रखना है। Teachers, previous employers and university professors are suitable references. Okay, आपके टीचर्स, आपके पुराने एम्प्लॉयर्स, यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स यूजुअली अच्छे रेफरेंसेस होते हैं, बट इसे दिल पे मत लेना। अगर तुम स्कूल में अच्छे थे, तुम्हारे टीचर्स तारीफ करते थे, तुम्हारे यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स तुम्हारी तारीफ करते थे, तभी तुम इनका रिकमेंडेशन लिखना। सोचो तुमने किसी यूनिवर्सिटी से किसी मतलब अपना पूरा वो करवाया है ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन, और उस यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर को तुम्हारा नाम ही नहीं पता था, तुमने उनका रेफरेंस दे दिया यहाँ पे। वो सामने से कॉल कर रहे हैं कि प्रोफेसर बताइए बच्चा कैसा था, और वो सामने से बोल रहे हैं अरे मैं तो जानता भी नहीं हूँ कौन है ये, बहुत ही नेगेटिव हो जाएगा। तो यूजुअली रिकमेंडेशन उन लोगों की दी जाती है जो आ, मतलब बैकग्राउंड चेक में उन लोगों का नाम लिखा जाता है जो आपको पर्सनली जानते हैं और आपके बारे में अच्छा ही बोलेंगे। कभी भी नेगेटिव इंसान वाले नाम वहाँ पर लिख के नहीं आना चाहिए, क्योंकि वो तुम्हारे लिए आगे के लिए चीज़ें मुश्किल कर सकता है। चलो सिलेक्शन डिसीजन, फाइनल सिलेक्शन यहाँ पे लिया जाता है कि किसको आगे लेके जाना है। मेडिकल एग्जामिनेशन होता है उसका फिटनेस चेक करने के लिए। जॉब ऑफर, उसे एक लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट दिया जाता है जिसमें मेंशन किया जाता है job profile, rules and regulation, blah blah सब। कॉन्ट्रैक्ट दिया जाता है जिसमें हम मेंशन करते हैं उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस क्या क्या रहेंगी एम्प्लॉयमेंट की, ठीक है। वैसे जॉब ऑफर में यूजुअली अमाउंट मेंशन कर देते हैं और सेम चीज़ कॉन्ट्रैक्ट में भी लिखते हैं। रीजन बीइंग कॉन्ट्रैक्ट में लिखा होगा तो वो एक रिटर्न वो हो गया ना प्रूफ कि भैया आपको उतना मिलना चाहिए। तो आप इन दोनों को ही एज एन एविडेंस यूज कर सकते हैं अगर कभी भी कोई दिक्कत होती है तो, but that's not the case here, अभी आप इनके बारे में पढ़ने की जरूरत नहीं है। Let's now jump to the next part, that is differences between recruitment and selection. ये बोलते हैं कि भैया सुनने में ना Recruitment और सिलेक्शन बहुत सारे लोग सेम बोलते हैं, मतलब वही उसी को Recruitment बताता है उसी को सिलेक्शन बताते हैं, तो how come these two are different from each other. तो यहाँ हम उनके डिफरेंसेस के बारे में बात करेंगे, वहाँ बेसिस लिखे हुए हैं, पहले Recruitment है फिर सिलेक्शन है। Let's cover the first basis, that is meaning. ये बोलते हैं searching right candidate and convincing him to come to attend the interview. मतलब मैंने आपको Recruitment में बताया था दो चीजें, सर्च करना सही कैंडिडेट और उसे कन्विंस करना कि आके हमारे यहाँ पे अप्लाई करो, that is Recruitment का पार्ट। अब बहुत सारे लोग जो आए हैं उनमें से एक बंदा सेलेक्ट करना फाइनल पोस्ट पे बिठाने के लिए, वो आता है सिलेक्शन में। तो this says screening and selecting a suitable candidate. यहाँ आप बुला रहे हैं, आइडेंटिफाई कर रहे हैं और फिर बुला रहे हैं, यहाँ पे बुलाए हुए लोगों में से आप चुन रहे हैं, ठीक है। अब ऐसे मानो तुमने फॉर से अपनी शादी का इनविटेशन बांट दिया, ठीक है, नॉन कोविड वाले टाइम की बात है, मतलब तब कोविड का स्तर उतना तेज नहीं था, तो तुमने शादी का इनविटेशन बांटा 500 लोगों को, फिर दोबारा से कोविड का प्रेशर आने लग गया, तो चेंज हो गया कि सिर्फ 50 लोगों को ही तुम शादी में ले सकते हो। 300 लोगों को तुमने इन्फॉर्म कर दिया कि ऐसे ऐसे आप लोग नहीं आओगे, लेकिन 200 लोगों में से you were not able to select कि कौन से वाला रखना है कि कौन से वाला नहीं रखना। तो इन 200 लोगों को बुलाना will be Recruitment, और इन 200 में से गेट के अंदर किसको लेना है, कौन से 50 ऐसे होंगे जिनको अंदर लेना है, वो तुम्हारा सिलेक्शन होगा। सोचो ना किसी की शादी में ऐसा हो गया तो कितना मजा आएगा ना, इमेजिन ही करो बस। एनीवेज, सीक्वेंस, ये सेकंड स्टेप होता है, ये थर्ड स्टेप होता है। एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट में बोलते हैं no employment contract is given to candidates who are gathered under Recruitment. यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट नहीं दिया जाता। क्यों नहीं दिया जाता? क्योंकि यहाँ पे आप सिर्फ बुला रहे हो, आपने अभी सेलेक्ट नहीं किया उनमें से। सेलेक्ट करोगे तभी तो उनको कुछ दोगे। सिर्फ बुलाने से क्या तुम उसको एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट पढ़ा दोगे कि मतलब पकड़ा दोगे, सॉरी, कि तुम हमारे यहाँ पे आए हो इंटरव्यू देने के लिए, लो तुम्हारे लिए कॉन्ट्रैक्ट बनाया। डजेंट मेक सेंस, राइट? तो यहाँ पे तुम सिलेक्शन के बाद उसे एम्प्लॉयमेंट कॉन्ट्रैक्ट देते हो। Then it says a large number of persons are attracted to job और only the appropriate suitable person. यहाँ पे बहुत सारे लोग आ सकते हैं, आपने एडवर्टीजमेंट दी थी, भर भर के लोग आ गए, लेकिन सेलेक्ट तो कौन होगा, एक या दो, जितनी भी वैकेंसी होंगी उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ भर भर के लोग आ सकते हैं, लेकिन यहाँ पे सिलेक्शन सिर्फ उन्हीं लोगों का होता है जो सही माने जाते हैं उस पर्टिकुलर पोस्ट के लिए।
सो, इस तरह से हमारे differences between selection and recruitment भी खत्म होता है। Now we are at the last part of this chapter, ये है ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट। मतलब आपने लोगों को हायर कर लिया है, आप लोगों को रख चुके हैं, Recruitment सिलेक्शन सब हो गया है। अब बताइए कि उन लोगों को जिनको आपने हायर किया है उनको ट्रेन भी तो करेंगे एट टाइम्स में, उनको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी से, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन से अवगत कराएंगे कि नहीं कराएंगे? आपने ऑर्गेनाइजेशन खोल लिया, लोग बाग आपके यहाँ पे काम करने लग गए, लेकिन उन्होंने न्यूज़पेपर पढ़ना छोड़ दिया, उन्होंने उनके फील्ड में आए हुए नए चेंजेस को पढ़ना छोड़ दिया, वो तो एक टाइम के बाद आउटडेटेड हो जाएंगे, और वो आउटडेटेड हो गए तो ओवरऑल आपका ऑर्गेनाइजेशन आउटडेटेड हो जाएगा। तो ऐसे में उनको ज़रूरी हो जाता है नई टेक्नोलॉजी एज वेल एज नई इंफॉर्मेशन से रूबरू कराना, और वो काम आप ट्रेनिंग में करते हैं। They say training refers to enhancing the skills and abilities necessary for a specific job. कोई आया था दो काम सीख के, आपके ऑर्गेनाइजेशन में तीन काम की आवश्यकता है, वो तीसरा काम उसको कौन सिखाएगा? आप सिखाएंगे। कहाँ सिखाएंगे? ट्रेनिंग के अंदर सिखाएंगे। In other words, it attempts at improving the aptitude and knowledge of employees according to the requirement of the specific job. जो स्पेसिफिक जॉब आप उससे एक्सपेक्ट कर रहे हो। फिर से मैं बोलती हूँ कि मैंने Recruitment के लिए डाला कि टेलर्स आ जाए, जिनको सिलाई कढ़ाई आती है वो आ जाए, ठीक है। तो भर भर के टेलर्स आ गए, उनमें से मैंने दस टेलर सेलेक्ट कर लिए। Recruitment में सौ टेलर्स आए, उनमें से दस मैंने सेलेक्ट कर लिए। अब इन दस को मैंने बोला कि आपको सूट साड़ी नहीं सिलनी है, आपको सिलने हैं बैग्स। आपको सिलाई आती है, that's good, लेकिन आपने आज तक सिर्फ सूट साड़ी सिले हैं, तो अब आपको सिलने हैं बैग्स। तो ये सिखाना उनको, सूट साड़ी से उनको बैग्स तक का सिलाने, सिखाने का सफर मैं तय करवाऊंगी। कहाँ पे? ट्रेनिंग के अंदर, ठीक है। तो उनको नई चीजें सिखाना, नई स्किल सिखाना, ताकि वो आपकी स्पेसिफिक जॉब के लिए सही बैठ पाए, वो कहलाया जाता है ट्रेनिंग। अब ट्रेनिंग के बेनिफिट्स क्या हैं, तो देखिए पहले हम पढ़ेंगे ट्रेनिंग के बेनिफिट्स एम्प्लॉयज के लिए, मतलब ट्रेनिंग जो हम दे रहे हैं उससे एम्प्लॉयज का क्या भला होगा। फर्स्ट है बेटर करियर ऑप्शन। भैया देखो, वो इंसान जो टेलर बन के मेरे यहाँ पे आया था उसको अभी तक सिर्फ सूट साड़ी सिलने आते थे, मेरे यहाँ काम करेगा, ट्रेनिंग लेगा, उसके बाद वो बैग्स भी सिल पाएगा। तो पहले वो एक चीज़ में प्रो था, वो दो चीज़ों में प्रो हो सकता है। बड़ा ना उसका करियर। अब उसके पास वर्क अपॉर्चुनिटीज भी तो ज़्यादा हो गई। पहले उसको सिर्फ सूट सिलने के ही काम मिल सकता था, अब उसको बैग सिलने का काम भी मिल सकता है। अर्न मोर, ज़्यादा कमा सकते हो। मान लो सूट सिलने में आपको दिन में आप दस सूट सिल सकते हो बस, मैक्स टू मैक्स, ग्यारहवां पूरा नहीं होगा, बट आप इसके साथ दो बैग सिल सकते हो। You will be able to earn more. पहले आप सिर्फ दस सूट का ही पैसा कमा सकते थे, अब आप साथ में दो बैग्स का भी पैसा एक्स्ट्रा कमा सकते हो।
Less accident prone. With proper training employees become more efficient in handling complex machines. जब आप उनको अलग-अलग फील्ड्स की, अलग-अलग मशीन्स की नॉलेज दे देते हैं तो ऐसे में उनकी नॉलेज लेवल भी तो बढ़ गई है अलग-अलग चीज़ों को लेते हुए। तो हो सकता है कल किसी भी मशीन को हैंडल करना उनके लिए ज़्यादा कॉम्प्लेक्स ना साउंड करे और उससे होने वाले खतरे, उससे होने वाले एक्सीडेंट से वो अपने आप को बचा पाए। बहुत वेग पॉइंट है बट स्टिल। सेल्फ कॉन्फिडेंस, भैया जब एक इंसान को एक से ज़्यादा काम आएगा, उसको अलग-अलग फील्ड्स की नॉलेज हो जाएगी, उसको लेटेस्ट नॉलेज हो जाएगी, तो ऐसे में वो क्या करेगा, ऐसे में उसके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी नहीं होगी, वो बूस्ट आ जाएगा कॉन्फिडेंस में उसके। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है बेनिफिट टू ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन को क्या बेनिफिट्स होंगे? फर्स्ट है लेस वेस्टेज। भैया देखो, वो इंसान ट्रेन पहले अनट्रेन्ड था तो वो काम करता था तो ऐसे लगता था वो सीख रहा है, बड़ी सारी वेस्टेज हो जाती थी। मतलब कोई भी नया इंसान आएगा तो वो बैग बनाता है तो बैग में इतना सा कपड़ा लगता है, वो इतना वेस्ट कर रहा है क्योंकि वो प्रो नहीं है, बट आपने उसको प्रॉपर ट्रेनिंग दे दी है, अब उसको पता है बैग इतने से कपड़े में बन सकता है और वो ट्रेनिंग से वो चीज़ सीख भी गया है, तो अब वो इतना वाला कपड़ा वेस्ट नहीं करेगा ना, अब वो समझ गया है कि इतने में बन सकता है, तो वो वेस्टेज रिड्यूस हो रही है ना एक्स्ट्रा कपड़े की। Higher profits, obviously company higher profits वो करेगी क्योंकि वेस्टेज कम होएगी, कॉस्ट कम लगेगी, कॉस्ट कम लगेगी, रेवेन्यू ज़्यादा जनरेट होंगे, रेवेन्यू ज़्यादा जनरेट होंगे तो पैसा ज़्यादा आएगा, प्रॉफिट ज़्यादा बढ़ेगा। Managerial efficiency, training imparts self confidence among employees to face new challenges, it helps them to better deal with the varied situation and problems. जब वो पूरी इंटरेस्ट लाइन उनकी ऐसी हो जाएगी, नई नई चीज़ें सीख जाएंगे तो सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्ड होगा, जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा। And at the same time उससे ये होगा कि भैया ऑर्गेनाइजेशन में एफिशिएंसी लेवल बढ़ जाएगा, मतलब उनके वेस्टेजेस कम हो रही हैं, एम्प्लॉयज़ अच्छे से परफॉर्म कर रहे हैं, एम्प्लॉयज़ बहुत सारे कॉन्फिडेंस लेके आए हैं, एम्प्लॉयज़ एक काम की जगह दो काम करके दे रहे हैं, तो ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन को तो फर्क पड़ेगा ही ना। Reduce absenteeism. Effective training helps in boosting the morale and self-confidence of employees, which in turn helps in reducing absent. Okay, कई कई एम्प्लॉयज़ क्या होता है, उनको कुछ नहीं बनता ना तो वो छुट्टी मार लेते हैं उस दिन के लिए, उनको मज़ा नहीं आ रहा छुट्टी मार लो। बट यहाँ पे ट्रेनिंग मिलने से वो सेल्फ कॉन्फिडेंट हो जाएंगे, और जो इंसान कॉन्फिडेंस में होता है ना वो छुट्टी मारना नहीं सोचता, वो सोचता है नहीं चलो नेक्स्ट चैलेंज को फेस करते हैं हम, ऐसा होता है उनके साथ। अडेप्टिंग टू चेंजेस, चेंजेस से अडेप्ट कर पाएंगे जो बदलती दुनिया है, क्योंकि वो इतना कुछ सीख चुके हैं क्या वो बदलती दुनिया के साथ अपने अंदर बदलाव लाने के लिए बिल्कुल रेडी हैं, तो ज़्यादा अडेप्टेशन पावर आ जाती है उनके बीच में। ये हो गए benefits to organisation. Now let's talk about training develop education में क्या डिफरेंस होता है। ओके, कई बार क्या होता है लोग कंफ्यूज करते हैं कि training is equal to education, but ऐसा नहीं है, और क्या डिफरेंसेस हैं वही हम बात करेंगे यहाँ पे।
सी ट्रेनिंग और एजुकेशन में फर्स्ट जो बेसिस है डिफरेंस का वो मीनिंग है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया। तो इसमें ये बोलते हैं enhancing skills and abilities necessary for a specific job. आप एक ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन किए हुए हो, उस ऑर्गेनाइजेशन में आपको एक स्पेसिफिक जॉब हैंडल करना है, उसके लिए आपके ऊपर वर्क किया जा रहा है, that is what we call training. लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं होता, ये आपकी ओवरऑल नॉलेज एंड डेवलपमेंट के ऊपर वो कर रहे हैं, ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग आपके बढ़ाने के लिए, विजडम राइज करने करवाने के लिए ये एजुकेशन आपको प्रोवाइड की जाती है। ये स्पेसिफिक जॉब से रिलेटेड हो जाता है, ये ओवरऑल हो जाता है। स्कोप क्या है इसकी, नैरो है, क्यों? क्योंकि ये अगेन स्पेसिफिक जॉब से रिलेटेड है। फॉर से मैं Business Studies की यहाँ पे टीचर हूँ, मुझ पे मुझे थोड़ी सी और ट्रेनिंग प्रोवाइड करेंगे वो, तो मैं रहूंगी तो Business Studies की टीचर ना, मैं वही काम करूंगी ना। वेरएज यहाँ का स्कोप थोड़ा सा वाइडर होता है क्योंकि ये ओवरऑल डेवलपमेंट के बारे में सोचते हैं। Focus, it is provided with the aim of achieving this and that. Okay, यहाँ पे मेन फोकस होता है ऑर्गेनाइजेशन के गोल को अचीव करना। देखो एक ऑर्गेनाइजेशन है, वो अपने लोगों को ट्रेनिंग दे रही है, क्यों दे रही है? क्या कि वो, ताकि वो लोग अच्छा परफॉर्म करें। वो लोग अच्छा परफॉर्म करेंगे तो किसका भला होगा? ऑर्गेनाइजेशन का भला होगा। और वो आपके ऊपर इतना स्पेंड ही क्यों कर रही है? क्योंकि उसको पता है आप सीखेंगे तो आप ऑर्गेनाइजेशन के लिए नए हाइट्स वो करवाओगे। तो इसलिए यहाँ पे मेन फोकस रहता है ऑर्गेनाइजेशन के गोल का, वेयर एज यहाँ पे इंडिविजुअल गोल का मेन फोकस रहता है कि भैया एजुकेशन अगर किसी इंसान को मिल रही है तो उसका पर्सनल नॉलेज लेवल इंक्रीज हो रहा है, वो नई चीज़ें सीख रहा है। यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन से कोई लेना देना नहीं है, यहाँ पे है। यहाँ पे आपको ट्रेनिंग इसीलिए दी जाती है ताकि आप बेटर परफॉर्म कर सके, एफिशिएंसी लेवल अपना बढ़ा सके, और एफिशिएंसी लेवल बढ़ाओगे तो यार ऑब्वियसली ऑर्गेनाइजेशन का भला होगा। चलिए इसके बाद आता है हमारा ट्रेनिंग, डेवलपमेंट एंड एजुकेशन के बहुत अलग अलग मेथड्स होते हैं, ऑन द जॉब मेथड्स और off the job methods. Now what is on the job method? जब आप जॉब परफॉर्म करते करते ट्रेन हो रहे हो उसे हम बोलते हैं ऑन द जॉब मेथड। लेकिन ऑफ द जॉब मेथड बोलता है अभी आपका जॉब से कोई रिश्ता नहीं है, हाँ आप आगे चल के उन्हीं सब चीज़ों में जॉब करोगे, लेकिन अभी आप कहीं और सीख रहे हो, एक्चुअल रियलिटी वाली जॉब में खड़े होके वो चीज़ें नहीं सीख रहे। एक होता है जो फैक्ट्री पे काम करते करते नई चीज़ें फैक्ट्री मतलब मशीन के बारे में सीखता है, तो ये क्या है ऑन द जॉब, मतलब आप ऑलरेडी फैक्ट्री में हो, मशीन पे काम कर रहे हो, नई चीज़ें साथ में सीख रहे हो, तो ये आपका जॉब का पार्ट भी हो जाएगा, ट्रेनिंग भी चल रही है। यहाँ पे वही सारी चीज़ें, वही सारी मशीनरी आपको क्लासरूम में बिठा के दिखाई जा रही है कि ये बटन दबाओगे तो ऐसा होगा, ये बटन दबाओगे तो ऐसा होगा, पर क्लासरूम में है, आप एक्चुअली जॉब वाली सिचुएशन में नहीं हो, फैक्ट्री में नहीं खड़े हो, तो ये होगा off the job. On the job मतलब जॉब करते करते सीखना, ऑफ द जॉब मतलब जॉब वाली जगह से दूर हटके कहीं पे सीखना।
इसमें अप्रेंटिसशिप आ जाती है, कोचिंग आ जाती है, इंटर्नशिप आ जाती है, जॉब रोटेशन आ जाती है। इसमें आता है classroom lectures, conferences, films, case study, computer modelling, vestibule, training and programmed instructions. अब ये सारी चीजें क्या हैं जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं क्योंकि ये हमारे चैप्टर का है लास्ट टॉपिक। सो यहाँ पे अप्रेंटिसशिप में बोलते हैं workers are made to work under a master worker who provides them the required skills for the job. अच्छा देखो, ये मशीन है, ठीक है, ये है तुम्हारा कौन, मास्टर, और ये कौन खड़े हो, तुम ट्रेनीज खड़े हो, तुम अप्रेंटिस खड़े हो। वो तुम्हें बता रहा है कि ऐसे होता है, ऐसे होता है, ऐसे होता है, तुम सारी चीजें देख रहे हो और साथ साथ में हल्का फुल्का अगर वो करवा रहा है तो वो भी कर रहे हो। तो तुम मतलब जॉब पे खड़े हो के एक्चुअल रियलिटी, रियल सिचुएशन में खड़े होके अपने मास्टर से वो सारी चीजें सीख रहे हो। After a predefined amount of time, workers are then gradually shifted to work themselves. जब लगता है इस मास्टर को कि हाँ ये बच्चा सीख गया, ये बच्चा सीख गया, ये बच्चा सीख गया, तो इनको इंडिविजुअल काम देना शुरू करते थे कि जाओ बैठो शुरू करो अपना काम, जाओ बैठो शुरू करो अपना काम। तो एक सर्टेन टाइम ड्यूरेशन के बाद उस बच्चे को खुद ही काम मिल जाता है। जैसे मैं बताऊं, हमारे घर के बगल में ना एक वो है, वो नहीं होता टायर वायर ठीक करने वाला, वो एक खुंटी सी लगा के बैठा हुआ है। तो उसने खुद ने बिजनेस स्टार्ट किया, वो खुद भी बच्चा था उस टाइम पे। फिर उसके बाद एक उसके छोटा सा बच्चा आया, मतलब उसके यहाँ पे काम करने के लिए बिल्कुल छोटा सा बच्चा। तो आहिस्ता आहिस्ता पहले वो उसको देखता था करते हुए, फिर उसने थोड़ा थोड़ा उसको देना शुरू किया कि तू ये लगा दे, ये लगा दे, हवा डाल दे, ये डाल दे। और अभी मैं कल परसों गई थी अपनी गाड़ी का पंचर ठीक कराने के लिए, तो वो पंचर उसी ने लगाया, मतलब ठीक किया। तो मतलब क्या है कि आपने पहले देखा, हल्का फुल्का ट्राई किया, उसके बाद you became trend और आपने अब काम संभाल लिया है, वो वाली चीज़ होती है। तो अप्रेंटिसशिप में वही रहता है। फिर है कोचिंग। यहाँ पे मास्टर की जगह आपका हो जाता है कोच, जो आपको इंस्ट्रक्शंस दे दे के सिखाता है सारी चीजें। Both work towards achieving the common goal on site of the basis of mutual understanding. Typically, the aim of coaching is to train employees towards reaching a higher position at work. ये सारी तो बकवास लाइनें तो ऐसी चिपकाने वाली काम करते हैं, बट बेसिकली क्या है, यहाँ पे एक कोच होता है जो आपको बताता है right strategy, right way to do any particular thing, और आप उसी की इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते करते काम करते हैं। Then है इंटर्नशिप ट्रेनिंग। अब क्या होता है, बड़े बड़े कॉर्पोरेट हाउसेस क्या करते हैं, स्टूडेंट्स को पकड़ते हैं, सस्ते मजदूर मिल जाते हैं ना उनको, तो स्टूडेंट्स को पकड़ते हैं कि आओ तुम्हारी ऑर्गेनाइजेशन में आओ, हम तुम्हें सिखाएँगे। और स्टूडेंट्स भी भागते भागते जाते हैं कि कुछ सीखने को मिलेगा, बदले में सिर्फ स्टाइपेंड मिलता है। जैसे सीएस में हम लोग गए, हम लोगों को ऑर्गेनाइजेशंस ने हायर किया इंटर्न्स के रूप में, हमें चीज़ें सिखाई, स्टाइपेंड दिया, हमें खुश किया, हमारा नॉलेज लेवल बढ़ाया और उनका भी काम हो गया सस्ते में। वरना उनको एम्प्लॉयज़ हायर करने पड़ते हैं महँगे महँगे, लेकिन उन्होंने तो सस्ते में वो काम चला लिया।
जॉब रोटेशन में क्या होता है, एक जॉब से आपको दूसरी जॉब पे शिफ्ट करते जाते हैं ताकि आप अलग-अलग जॉब्स का एक्सपीरियंस ले सकें। A trainee is shifted from one department to another, from one to another, done in order to provide the trainee an overview and understanding of all the departments of the organization. ये क्यों किया जाता है? ताकि एक ट्रेनी को पूरी ऑर्गेनाइजेशन का ओवरव्यू मिल जाए, अलग-अलग डिपार्टमेंट्स का ओवरव्यू मिल जाए, ताकि वो हर एक डिपार्टमेंट की चीज़ें सीख जाए और उसके बाद वो, अ, you know कभी भी उसको मौका मिले किसी भी डिपार्टमेंट में काम करने का तो he should be pro in that. Helps in promotion, replacement and transfer of employees, इसको अभी छोड़ दो। नेक्स्ट है हमारा off the job methods. First है क्लासरूम लेक्चर्स और कॉन्फ्रेंसेस। ऐसे मानिए एक टीचर है, क्लास है, बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं, वो पढ़ा रहा है, बस वो अपना ज्ञान बांटे जा रहे हैं, आप सुनते जा रहे हैं, वो बांटे जा रहे हैं, आप सुनते जा रहे हैं, वो बांटे जा रहे हैं, आप सुनते जा रहे हो। ये होता है क्लासरूम टीचिंग। फिल्म्स, यहाँ पे आपको एक ऑडियो विजुअल वो दिखाया जाता है कि भैया देखो ऐसे होता है। फॉर से किसी मशीन को आपको चलाना सीखना है तो एक वीडियो बना हुआ है कि देखो ये वाले से ये मतलब ये करके दिखाएगा, तो वो फिल्म में वो करते हुए दिखाता है कि इसने ये पाइप हटाया, ये किया, वो किया, वो किया। तो ऐसे एक ऑडियो विजुअल उससे वो सिखा देते हैं, शॉर्ट फिल्म डॉक्यूमेंट्री से वो सिखा देते हैं। क्लासरूम लेक्चर्स में भी समटाइम्स ऑडियो विजुअल डेमोन्स्ट्रेशंस होती हैं by the way. Case study में हम रियल लाइफ से एग्जाम्पल्स लेते हैं, रियल लाइफ के केसेस लेते हैं, जिससे हम और चीज़ें अच्छे से समझने में, अ, सक्षम होते हैं। Taken from actual experiences of organisation, organisation presented to trainees to analyse the cause of problems. Okay, जैसे आप लोगों के साथ होता है Business Studies में केस स्टडीज आती हैं, उसमें क्या होता है आपको एक प्रॉब्लम दी होती है जिसका सोल्यूशन आपको ढूंढना होता है on the basis of what you have learned in class, right. तो बिल्कुल ऐसा ही यहाँ पे केस स्टडी में होता है कि एक प्रॉब्लम दे देते हैं, सबको बोलते हैं चलो सर्च करो। आजकल ना एक वो आ रहा है शो सोनी चैनल पे धड़कन करके, दैट्स बेसिकली संजीवनी का ही भाई बंधु टाइप ऐसे कुछ शो बना है। तब उसमें क्या है, तो उसमें ना चार वो हैं junior doctors, junior resident doctors जिनको बोला जाता है, जो एमबीबीएस करके आते हैं। तो उनको क्या किया गया है, उनको मतलब अलग-अलग पेशेंट्स आते हैं अलग-अलग प्रॉब्लम्स के साथ, वो बताते हैं हमें ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है। तो इन सारी प्रॉब्लम्स को उन ट्रेनिंग्स को बताया जाता है, मतलब उन डॉक्टर्स को बताया जाता है, जूनियर रेजिडेंट डॉक्टर्स को, कि देखो इनको ये, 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 ये प्रॉब्लम है। फिर वो डायग्नोस मतलब अपनी तरफ से डायग्नोस करते हैं कि भैया क्या लगता है उनको कि इसको क्या बीमारी है। फिर से कोई इंसान बोलता है मेरे को बोल, मतलब कोई इंसान आता है वो बोलता है कि मुझे बुखार है, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरी बॉडी एक हो रही है, तो आप बताओ कि मुझे एग्जैक्टली हुआ क्या है, और उसके बेसिस पे दे रेकमेंड कि कौन-कौन से टेस्ट कराने हैं ब्ला ब्ला स्टफ। तो बेसिकली क्या हुआ कि एक प्रॉब्लम मिल गई आपको, अब आपको उसका सोल्यूशन पता करना है, और वो सोल्यूशन कैसे पता करना होगा, आपको पहले पता होना चाहिए ये प्रॉब्लम किससे एसोसिएटेड हो सकते हैं, तो सारी कॉन्सेप्ट्स आपके दिमाग में पहले क्लियर होनी चाहिए। तभी मैं बोलती हूँ केस स्टडी वाले क्वेश्चन अभी भी आते हैं, हमेशा फोकस किया करो कि तुम्हारी कॉन्सेप्ट क्लैरिटी है, तभी ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए बैठा करो। Computer modeling. Real life situations are imitated through computer programs, help training learn various situations in a risk-free environment at a minimum cost. जो भी नॉर्मल एनवायरनमेंट में, रियल लाइफ एनवायरनमेंट में जो जो प्रॉब्लम आ सकते हैं वो कंप्यूटर मॉडल्स पे बना दिया जाता है। बहुत ही लेस कॉस्टली वे में इंसान को एक्सपेरिमेंट करने के लिए दिया जाता है कि देख लो क्या होता है क्या नहीं होता। और इससे क्या होता है, अगर यही चीज़ तुम रियल मशीन्स पे करोगे, तुमने कुछ गड़बड़ कर दी, रियल मशीन खराब हो जाएगी, बहुत ज़्यादा खर्चा हो जाएगा। बट यहाँ पे ऑल्टरनेटिवली ऐसा नहीं होता क्योंकि कंप्यूटर प्रोग्राम्स के अकॉर्डिंग सारी चीज़ें चल रही हैं। वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग, ये कैसे होते हैं? आप लोगों ने आजकल वो देखा होगा जो ये गाड़ियाँ सिखाते हैं। आजकल गाड़ियाँ सिखाने वाले क्या करते हैं, जैसे भोपाल में एक मारुति ड्राइविंग स्कूल है, वो क्या करते हैं, उन्होंने ना एक मशीन बनाई हुई है, ठीक है। वो मशीन कैसी है, आपको ऐसा फील आता है, मतलब स्क्रीन लगी हुई है यहाँ पे तीनों तरफ, आपको ऐसा फील आ रहा है आप रोड पे हो, और वो मशीन मूव करती है, उसमें वो भी है, स्टेयरिंग भी है, एबीसी मतलब that clutch और ब्रेकर और एक्सेलरेटर, तीनों चीज़ें हैं। तो आपको बिल्कुल फील लेना है कि आप रोड पे चला रहे हो, सामने स्क्रीन पे वो रोड चला देते हैं, कभी माउंटेन्स चला देते हैं, और आपको पूरा अपनी गाड़ी मूव करनी होती है उसके अकॉर्डिंग। ये क्या है, this is called dummy machine. मतलब एक डमी मशीन बना देते हैं कि भैया देखो इस पे एक्सपेरिमेंट करो जो भी करना है, उसके बाद जब तुम प्रो हो जाओगे तो हम तुम्हें रियल लाइफ वाली मशीन पे शिफ्ट कर देंगे। अगर आपने ये कॉन्सेप्ट नहीं देखी जो मैंने अभी आपको बोली है, गूगल करके एक बार ज़रूर देखना, बहुत प्यारी है। और इससे मतलब क्या होता है, रियल लाइफ की मशीन्स हार्म भी नहीं होती हैं, उनको कोई दिक्कत भी नहीं पहुंचती, और आप एक बार सीख लेते हो तो आप प्रो के बारे मतलब अच्छा सीखने के बाद उस पर्टिकुलर मशीन पे जा भी सकते हो, ठीक है। तो ये हो गए आपकी off the job methods of training. And finally, नहीं, प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शन लास्ट वाला पोर्शन रह गया। Information is divided into smaller meaningful units and arranged in a sequence such that the trainee can answer questions one by one. It helps the trainee to acquire specific skills or general knowledge. ये क्या होता है, पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन को आप क्या करते हैं, बांट देते हैं टुकड़ों में, सीक्वेंस में लगा देते हैं, ताकि ट्रेनी एक एक करके हर एक चीज़ के क्वेश्चंस ढूंढ सके, एक एक चीज़ करके हर एक चीज़ के आंसर्स ढूंढ सके। और ये ट्रेनिंग का हेल्प करती है स्पेसिफिक स्किल्स और जनरल नॉलेज गेन करने में। And that's it. Finally हमारा Staffing चैप्टर का One Shot Revision कंप्लीट होता है। I hope आपको ये बहुत अच्छी तरीके से समझ में आओ। बस मुझे ये बता देना कि मेरा पेस कैसा था, क्या अगर मतलब मैं ज़्यादा तेज़ बोल रही थी क्या नहीं, या नॉर्मल लगा तो मैं जो भी था उसी के अकॉर्डिंग बाकी के चैप्टर्स बनेंगे। तो I wait for your replies. जिस भी बच्चे को लग रहा है मैं बहुत फास्ट बोल रही हूँ, please let me know in the comment section. मैं इसके बाद डायरेक्टिंग चैप्टर का वन शॉट तभी बनाना शुरू करूँगी जब मुझे तुम लोगों का रिस्पॉन्स मिल गया होगा। इसके बाद वैसे मैं लाऊँगी Staffing चैप्टर के एनसीईआरटी सॉल्यूशन में हर चैप्टर के One Shot Revision और उसके बाद उसके उसी चैप्टर के NCERT solution line by line ला रही हूँ। किसी भी चैप्टर के अगर आपके स्किप हो गए हैं प्लीज़ देख लीजिएगा।
कोई भी डाउट है कमेंट सेक्शन में लिखना है, बिल्कुल भी हिचकिचाना नहीं है, बिल्कुल भी शर्माना नहीं है, हमें सीखना है जितना हो सके, राइट। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि Magnet Brains अब गूगल पे भी अवेलेबल है। आपको बस magnet brains dot com type करना है, एक वेब पेज खुलेगा, उसमें class 12th पे जाना है। class 12th पे जाते ही तुम्हें मेरी फोटो दिख जाएंगी, मेरी फोटो दिखेंगी और तुम्हें सेलेक्ट करना है इनमें से कौन से वाला पार्ट तुम्हें देखना है। जैसे ही तुम सेलेक्ट करोगे उसके बाद चैप्टर खुल जाएंगे, चैप्टर्स में कितने लेक्चर्स है वो पता लग जाएगा, कौन सा लेक्चर देखना है उसको डायरेक्टली क्लिक करना है तो वीडियो खुल जाएगी, वीडियो में मैं तुम्हें पढ़ा लूँगी। और उसके बाद तुम्हें ये बता दूं कि Magnet Brains से अब सब मिलता है, तो इस इस चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you so much for watching this video.